एवरीबॉडी, Environment का PT 365 is out, right? इसको we will try to cover in the most simplest way possible. इसको हम लोग बहुत ही स्मार्ट तरीके से करेंगे, ठीक है। और हम लोग कोशिश करेंगे कि इसको इसमें फालतू टाइम ना लगाएं, क्योंकि ये 150 प्लस पेजेस का डॉक्यूमेंट है। कॉमनली एक कॉमन सेंस लगाओ कि इतना पढ़ना is not possible. UPSC is not expecting you कि आप इतना एक एक लाइन बाय लाइन पढ़ना है। तो पहली चीज़ इसको वर्ड टू वर्ड नहीं पढ़ना है। इतने सारे रिपोर्ट्स, इतने सारे कन्वेंशन है, ऑर्गेनाइजेशन है, मीटिंग्स है, सब कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। ओवर द ईयर्स मैंने जो कि गलतियाँ करी है, what ever mistakes I did, now 2023 वाला टाइम में मैंने सबको रेक्टिफाई किया एंड मैंने इसको इतने अच्छे से पढ़ा, इतने, अ, फिल्टर करके पढ़ा कि मैं बार बार उस चीज़ को रिवाइज कर पाया कि अभी तक चीज़ें मुझे याद है। And I use to, I could use them in my prelims और मुझे काफ़ी उससे हेल्प हुआ and I could clear the prelims 2023, ठीक है। जिस तरीके से मैंने किया है, ओवर द ईयर सीखा है, I try to give it to you. Trust me, 2 घंटे का लेक्चर होने वाला है and if you are with me till the end, इस विजन के पीटी से आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके अलावा मैं, अ, Environment का I am also covering the course. हर एक चीज़ जो मुझे आती है, हर एक चीज़ जो कॉन्सेप्ट मुझे पता है, जो ओवर द ईयर्स मैंने फिल्टर किया हुआ है, मेरी ये अश्योरिटी है, ठीक है, ये अश्योरेंस मेरा आप ले लो कि ये चीज़ आपको कहीं पर भी you will not find. So stay with me till the end and I assure you, I promise you कि आपको कोई भी प्रॉब्लम इस पूरे Environment में नहीं आएगी। इससे रिलेटेड जो भी स्टेटिक पार्ट होगा मैं भी वीडियो बना के सारा कुछ कवर कर दूंगा। Everything I provide you on the YouTube only, ठीक है। इस Prelims में Environment को लेकर आपको टेंशन करने की जरूरत नहीं है। Okay, so without wasting any time start करते हैं। सी, पहली चीज़, कुछ चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या इसमें स्किप करना है, ठीक है। तो यहाँ से देखो आप, रैंडम ऑर्गेनाइजेशन दिया हुआ है, इसको स्किप करना है। कन्वेंशंस बहुत सारा दिया होता है, मीटिंग्स होती है, इनको स्किप करना है क्योंकि ह्यूमनली पॉसिबल नहीं जो मैंने बताया आपको। खाना उतना ही खाना है जितना हम डाइजेस्ट कर पाए। Alright, now if you talk about the random species, तो रैंडम स्पीशीज कम से कम 50 प्लस स्पीशीज गिवन है इसमें, ठीक है। सब कुछ नहीं करना है, जिनका कॉन्टेक्स्ट इज इंपॉर्टेंट सिर्फ उनको ही करेंगे। रैंडम रिपोर्ट्स गिवन है, कम से कम 50 प्लस रिपोर्ट अगेन गिवन है जो इंपॉर्टेंट है, जैसे डब्ल्यू एम ओ की रिपोर्ट है, ठीक है। आपका यू एन ई पी की रिपोर्ट बड़े, मतलब UPSC फेवरेट टॉपिक है यू एन ई पी UPSC का। इसके अलावा फिर और भी चीज़ें हैं जो भी आपको मतलब मिलेगा, एफ ए ओ का रिपोर्ट होता है, ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की रिपोर्ट है। तो ये जो इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स हैं जो हमें सबको पता होनी चाहिए, सिर्फ उनको पढ़ेंगे, बाकी चीज़ों को स्किप करेंगे, क्योंकि रिपोर्ट्स में यार इनपुट ज़्यादा लगता है, आउटपुट कम मिलता है, ठीक है। तो रिपोर्ट्स देख लिया हमने, स्पीशी देख लिया, सिलेक्टिवली कवर करेंगे, कैलकुलेटेड रिस्क लेंगे इसमें। आईयूसीएन का देखो, ये बड़ा फर्जी मार्केट में चला हुआ है कि हर एक स्पीशी का ना आप आईयूसीएन स्टेटस याद कर लो, यार पॉसिबल नहीं है। कौन सा रेड लिस्ट में है, कौन सा इंडेंजर्ड है, कौन सा आपका वल्नरेबल है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड, एग्जाम में कंफ्यूजन होगा, you will never be able to answer them, ठीक है। इसीलिए इसको आपको स्किप करके चलना है। UPSC एक्सपेक्ट नहीं करती आपसे कि आप इसको इतनी माइन्यूट चीज़ों को आप रटो, ठीक है। अब बोलोगे क्वेश्चन आया हुआ है, यार क्वेश्चन आया हुआ है तो उसके और भी ऑप्शन थे, दूसरे ऑप्शन को UPSC ने हिंट दिया हुआ है, उसको यूज करके आप आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। कुछ फ्लैगशिप स्पीशीज है, उनका अगर आईयूसीएन देखना होगा तो हम लोग देख लेंगे, बाकी सारी स्पीशी का याद करना पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। कंफ्यूज हो जाओगे, मेरी बात याद कर लो। तो don't worry much about current affairs, क्योंकि Environment में ना आपका जो 80% है ना वो दैट इज योर स्टेटिक, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाओ, इसमें मेरा कॉन्ट्रीब्यूशन क्या होने वाला है? देखो, मेरा कॉन्ट सबसे पहला होगा कि PT-365 मैं क्या करूँगा कि इसमें वीडियो लेक्चर बनाऊंगा जो आपको यूट्यूब में मैं अभी लेक्चर जो बना रहा हूँ इसके थ्रू आपको सारा का सारा PT end to end cover कर दूंगा, ठीक है। दो घंटे का लेक्चर होगा, इसमें आपका सारा कुछ कवर हो जाएगा। उसके अलावा जो भी जो पीडीएफ मैं आपको यूज़ करके पढ़ाऊंगा, राइट, लेट से ये पीडीएफ आपको मैंने दिया, तो इस पीडीएफ का, ये जो पीडीएफ है, ये पीडीएफ मैं अपने Telegram channel पे प्रोवाइड करा दूंगा आपको, ठीक है। इसमें सब कुछ, ये सारा कुछ गिवन रहेगा, ओके। तो पीटी से क्या दे दिया मैंने आपको, वीडियो लेक्चर दे दिया लाइन बाय लाइन का, इसी का पीडीएफ जो यूज़ किया पीडीएफ में प्रोवाइड करा दूंगा आपको। उसके अलावा मैं बोनस क्या दे रहा हूँ आपको, स्टेटिक जो है ना, जो nine to ten lectures I will post, it will be of very high quality and it will be very very crisp कि थर्टी फोर्टी मिनट का एक लेक्चर होगा, टोटल आपके नौ से दस लेक्चर्स होंगे, ठीक है। मतलब कि मोटा मोटा आपका तीन घंटे में, तीन से चार घंटे में I try to cover the entire environment, ठीक है। ये ओवर स्टेटमेंट नहीं है, मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि I give you only that thing which is important, ठीक है। अब देखो, ट्रस्ट मी, मैं सब कुछ पढ़ाऊंगा, कुछ भी छोड़ूंगा नहीं, बट ह्यूमन एरर अगर हो जाए, कुछ छूट जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, सबसे छूटता है, कोई भी इंसान सब कुछ कभी भी पूरा नहीं कर सकता, ठीक है। क्योंकि 200 मार्क्स अगर क्वेश्चन आता है तो हमें 200 में 200 नहीं लाने यार, 80 मार्क्स कट ऑफ गया था, ठीक है, इस साल 2023 में। तो we have to be very selective. Now which topics I will cover in the course, देखो will start with the ecosystem, biodiversity करेंगे, 40 मिनट में इसको करेंगे, 20 मिनट में, पूरा स्ट्रक्चर मैंने दे दिया है कि मैं क्या कवर करूंगा, ठीक है। पॉल्यूशन कवर करेंगे, इससे हर साल दो से तीन क्वेश्चंस आ पूछती है UPSC का, बहुत ज़्यादा फेवरेट है, ठीक है। इससे मैं आपको ऐसे ऐसे ट्रिक्स बताऊंगा ना, not trick I will say, common sense logic बताऊंगा, जिससे आपके ENVIRONMENT, ये पॉल्यूशन का एक भी क्वेश्चन अगर फंस गया तो आप मुझे बताना। कन्वेंशन का मैं पूरा टाइमलाइन बताऊंगा आपको। लोग, लोग कंफ्यूजन क्या क्रिएट करते हैं कि इनको टाइमलाइन नहीं पता होता कि, कि किस तरीके से स्टॉकहोम हुआ था, स्टॉकहोम के बाद 92 में रियो सबमिट हुआ, इससे निकल के फिर आपका आता है U N C C D, U N C B D and फिर आपका आता है U N F triple C, ठीक है। फिर इसके, इसके कॉप कन्वेंशन होते हैं, इसके कॉप कन्वेंशन होता है, ये आपका डेजर्टिफिकेशन में काम करता है, इस तरीके से फिर आया। फिर U N F triple C का फिर आपका आता है यहाँ पे क्योटो प्रोटोकॉल है, ठीक है, इस तरीके से पेरिस एग्रीमेंट है, फिर ग्लासगो समिट है। इस ये पूरा पूरा टाइमलाइन आपको समझना होगा। फिर सीबीडी में आएंगे तो नागोया प्रोटोकॉल होगा, ठीक है, आईची बायोडाइवर्सिटी टारगेट होगा, ये पूरा आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। ये पूरा का पूरा आपको बाई हार्ट होना चाहिए कि दो बजे रात को भी कोई पूछे तो आपको पता होना चाहिए। ये इतनी फ्लुएंसी मेरे पास नहीं थी 2022 वाले अटेम्प्ट में, इसलिए मैं क्लियर नहीं कर पाया था उसको। 2023 में मैंने इसको पूरा का पूरा मैं ना I will say कि जूस बना के पी लिया, ठीक है, and I will give you everything that I have, ठीक है। कंप्लीट एक्ट जो भी है इसमें कंफ्यूजन होता है, सब एक्ट दे दूंगा मैं, जो भी एक्ट में इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ज़्यादा डिटेल में कवर नहीं करना है, ठीक है। गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट देखोगे, पीटी में देखोगे तो बहुत ज़्यादा डिटेल होता है। I give you the brief चीज़ें जो इंपॉर्टेंट है, जिससे एक एमसीक्यू बनता है। स्पीशीज़ जितनी भी इंपॉर्टेंट जो हमें जाननी चाहिए वो कर लेंगे। उल्टा सीधा इस, इस पर Prelims में आपके पूछा था कि कौन सा ऐसा स्पीशी है जो वुड में, वुड में होल करके, खाता है, ऐसा कुछ करता है। तो ऐसे रैंडम स्पीशीज तो हम बता नहीं सकते ना यार, ठीक है। लेकिन जो कुछ चीज़ें मान लिया आपने टॉर्टोइज से पूछ लिया, टर्टल पे पूछ लिया, घड़ियाल पे पूछ लिया, ठीक है, टाइगर पे पूछ लिया, चीता पे पूछ लिया, तो कुछ स्पीशीज जो हमें पता होनी चाहिए। डॉल्फिन इंडिया में कितनी तरह की मिलती है डॉल्फिन, ठीक है, फिर आपका घड़ियाल कहाँ होता है, मगर क्या होता है, सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल क्या होता है, ठीक है, एशियाटिक और अफ्रीकन एलिफेंट में क्या डिफरेंस है, एशियाटिक अफ्रीकन लायन में क्या डिफरेंस है, ये सब बेसिक चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। सारे रामसर कन्वेंशन देख लेंगे हम लोग, बायोस्फीयर रिजर्व जितने भी हैं उसके बारे में बात करेंगे, नेशनल पार्क के बारे में बात करेंगे, टाइगर्स के बारे में बात करेंगे। देखो ये सब हम लोग सब कर लेंगे। अब हम लोग पीटी पे आते हैं, इस पर मैं अलग से वीडियो बना दूंगा आपके लिए। देखो सबसे पहले पीटी में आते हैं, यहाँ पे देखो क्या देखेंगे हम लोग कि क्लाइमेट चेंज आपका जो है, पहला टॉपिक उन्होंने दिया क्लाइमेट चेंज के बारे में दिया। देखो अब ओजोन जो होता है ना, क्लाइमेट चेंज में पहला, पहला क्या है आपका, ओजोन होल है, ठीक है। तो ओजोन क्या होता है, ओजोन आपके ट्रोपोस्फेयर में भी होता है, स्ट्रेटोस्फेयर में भी होता है। ट्रोपोस्फेयर में जो होता है उसको बैड ओजोन कहते हैं, दैट इज योर पोल्यूटेंट, ठीक है। कैसे होता है, क्या होता है, ये मैं, ये मेरा NOTES है, मैं जब पोल्यूशन चैप्टर आपको यहाँ से पढ़ाऊंगा तो आई कवर इट। ये मेरा NOTES है, आप एक बार पीडीएफ में देख लेना, ठीक है। सब कुछ मैंने यहाँ पहले से कवर कर रखा है, ऐसा नहीं मैंने अभी बनाया, ये मेरे 2022 का NOTES बना हुआ है, उसको मैंने फिर 23 में ये सारे पार्ट्स ऐड करिए। ये मैंने इतना वाला 2022 में बनाया, इतना वाला 2023 में बनाया, तो ओवर द टाइम मैंने क्या करा, NOTES को एडिशन करा, ऐसे ही करते हैं, ठीक है। देखो अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, ओजोन लेयर होता है, सबको पता है, ठीक है। अब हम ओजोन डिप्लीटिंग केमिकल्स रिलीज करते हैं जिससे कि इस ओजोन में होल हो रहा है। होल होने से नुकसान क्या है हमारा कि सन की जो अल्ट्रावायलेट रेज है वो हम तक पहुंच रही है, हम तक रेज पहुंचती है तो हमें क्या होता है, स्किन डिजीज, कैंसर वगैरह होने का चांस हो जाता है, ठीक है। तो स्ट्रेटोस्फेयर में जो ओजोन था वो गुड ओजोन था जो हमें यूवी से प्रोटेक्ट कर रहा था, हम इसी में छेद करने लग रहे हैं, ठीक है, हमारी ये एक्टिविटीज से। ये जो सी एफ सी, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, हेलॉन, ये सारे जो है ना, इनको ओजोन डिप्लीटिंग केमिकल कहते हैं, इनको ओ डी एस भी कहते हैं। अब इसको समझने की एक ट्रिक बताता हूँ मैं, जिसमें जिसमें हेलोजन्स हैं, क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सब के सब मोस्टली आपके क्या होते हैं, आपके ओजोन डिप्लीटिंग होते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका। अब ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस है, देखो मेजर ओडीएस कौन कौन सा है, chlorine, bromine, C F C, carbon tetrachloride, देखो इसमें क्लोराइड है, हेलोन्स मतलब आपके हेलोजन्स है, एस एफ सिक्स में भी देखो फ्लोरीन है, ये भी एक तरह का हेलोजन है, ठीक है। जिसमें इसमें हेलोजन होगा वो ओडीसी आपका ओजोन डिप्लीटिंग केमिकल होगा, ठीक है। अब देखो डॉबसन यूनिट देखना एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है, मतलब क्या है कि ओजोन होल को, ओजोन जो है ना, ओजोन लेवल कितना है, ठीक है, मतलब कि स्ट्रेटोस्फेयर में देखो ओजोन बहुत ज़्यादा है तो ओजोन लेयर बन गया, ओजोन कम हो रहा है तो इसको मेजर करने की यूनिट को डॉब्सन यूनिट कहते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि डॉब्सन यूनिट क्या है, तो ओजोन मेजर करने की का यूनिट है, ठीक है। ये क्लियर हो गया आपका। बाकी ये फाइनल डिटेल्स, पोलर वर्टेक्स वगैरह पीएचडी नहीं करनी, रिपोर्ट थोड़ी रिलीज करना है हमें, ठीक है, तो वो सब छोड़ देंगे। ये देखो अब मैंने देखा कि ये देखो ओजोन डिप्लीशन हो रहा है स्ट्रेटोस्फेयर में, और जो लोअर एटमॉस्फेयर में जो फॉर्म ओजोन बनता है तो स्ट्रेटोस्फेयर में ओजोन डिप्लीट हो रहा है हमारी एक्टिविटीज है, और, और हमारी एक्टिविटीज से लोअर एटमॉस्फेयर में ओजोन बन रहा है, और जो ओजोन हम बना रहे हैं इट इज़ अ पोल्यूटेंट, जो कि acid rain, smog, green house gas, ये सब का सब जो है निगेटिव इंपैक्ट देता है, ठीक है। फोटोकेमिकल स्मॉग, ये सब के सब ओजोन कॉन्ट्रीब्यूट करता है, ये सब हम लोग पोल्यूशन में पढ़ेंगे, ठीक है। अभी आगे बढ़ते हैं, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा।
ठीक है। अब क्योंकि ये सब स्टैटिक टॉपिक है यार, सिर्फ कहने को यहाँ पर दिया हुआ, अगर यहाँ पे नहीं भी दिया होता तो स्टैटिक में आपको इसको क्या करना पड़ता, कवर करना ही पड़ता। ओके, अब देखो यहाँ पे देख लो, कॉमन सेंस कह रहा है एग्जाम में अगर क्वेश्चन पूछ दिया आपसे कि सिर्फ और सिर्फ क्या, क्या ओजोन डिप्लीटिंग केमिकल से ही ओजोन में होल होता है, नेचुरल चीज़ों से नहीं होता है क्या? तो नेचुरल चीज़ों से भी होता है। वोल्केनिक इरप्शन है यार, अगर वोल्केनिक इरप्शन होगा तो ऑब्वियसली बहुत सारे केमिकल्स निकलेंगे, कोई ना कोई केमिकल तो ऐसा होगा ना जो उसमें होल कर दे, हमें क्या पता है, हो सकता है कि हो। ठीक है, अब देखो यहाँ तक देख लिया हमने। अब यहाँ पे आते हैं मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या है। तो ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस से क्या हो रहा था, ओजोन में होल हो रहा था। इस होल को रोकने के लिए हमने बहुत सारे कन्वेंशन लाए। ठीक है, सबसे पहले कन्वेंशन था क्या, वियना कन्वेंशन था आपका। ठीक है, वियना कन्वेंशन ने क्या करा कि इसने बोला कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन को बैन कर दो। उसके बाद एक और कन्वेंशन है मॉन्ट्रियल कन्वेंशन, उसने कहा कि ठीक है अब हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन को भी बैन कर दो। फिर किगाली आया, उसने कहा कि चलो भाई एच एफ सी को भी बैन कर लो। ये पूरा का पूरा एक क्रोनोलॉजी है। ठीक है, इस क्रोनोलॉजी को समझिए आप। इसके लिए हम लोग किसमें कवर करेंगे, अगेन जब मैं पॉल्यूशन पढ़ाऊंगा आपको कवर कराऊंगा। ठीक है, बट अभी ये मोटा मोटा देख लो क्या कहते हैं कि इसमें कहा कि एच सी एफ सी को ना फेज आउट करना था। अब एग्जाम में आपके एमसीक्यू क्या बनेगा कि आपसे पूछेंगे क्या इंडिया ने एच सी एफ सी को फेज आउट कर दिया है, ठीक है, तो एच सी एफ सी को फेज आउट नहीं किया। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा मॉन्ट्रियल में क्या सी एफ सी देता है क्या, सी एफ सी को एलिमिनेट करना है मॉन्ट्रियल में, नहीं, मॉन्ट्रियल में एच सी एफ सी को हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन को फेज आउट करना है। आपसे पूछेगा किगाली में क्या सी एफ सी को फेज आउट करना था, नहीं, किगाली में एच, एच एफ सी को फेज आउट करना है। वियना में क्या एच एफ सी को फेज आउट करना है, नहीं, वियना में सी एफ सी को फेज आउट करना है। यहाँ से एक एम सी क्यू बन गया आपका। दूसरा एमसीक्यू बनेगा, बोलेगा कि इंडिया ने कंप्लीटली फेज आउट कर दिया, राइट स्टेटमेंट या रॉन्ग स्टेटमेंट? रॉन्ग स्टेटमेंट, क्योंकि इंडिया ने H C F C fourteen B को एलिमिनेट इसको तो कर दिया है, बट एच सी एफ सी को कंप्लीटली नहीं किया। ठीक है, कंप्लीटली कर भी नहीं सकता है अभी एक बार में, फेज आउट करना है ग्रेजुअली। अब देखो वियना कन्वेंशन सबसे पहला था नंबर वन, उसके बाद मॉन्ट्रियल आया, मॉन्ट्रियल ने बात करी एच सी एफ सी की, किगाली आया, किगाली ने बात करी एच एफ सी की। ठीक है, अब एग्जाम में आया क्या मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल यूनिवर्सली रेटिफिकेशन है इसको, यस, इससे यूनिवर्सल रेटिफिकेशन है। आपको बड़ा एक्सट्रीम स्टेटमेंट लगेगा, वो जो आजकल मार्केट में ट्रिक घूम रहा है कि एक्सट्रीम स्टेटमेंट हो तो उसको काट दो, ऐसा नहीं है, इसका यूनिवर्सल रेटिफिकेशन है। Environment में एक्सट्रीम स्टेटमेंट वर्क नहीं करता है। ठीक है, किगाली का बताया मैंने, किगाली में एच एफ सी को हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को करते हैं। अब हाइड्रोफ्लोरोकार्बन क्या है, इसका ग्रीन हाउस गैस है नहीं है, ग्रीन हाउस गैस कैसे बताते हैं, वो सब हम लोग पॉल्यूशन चैप्टर में पढ़ेंगे। ठीक है, वियना देख लिया, मॉन्ट्रियल देख लिया, किगाली देख लिया। ठीक है, इंडिया तीनों का पार्ट है, क्लियर है। इंडिया में कौन सी मिनिस्ट्री देखती है, obviously ministry of environment and climate change देखेगी ना यार। ठीक है, अब नेक्स्ट टॉपिक में आते हैं, इसको कहते हैं क्रायोस्फीयर। इसमें ज़्यादा दिमाग बिल्कुल नहीं लगाना, जो बता रहा हूँ उतना सुनो। क्रायोस्फीयर का मतलब क्या होता है, कुछ भी जो अर्थ में फ्रोजन है ना, आइस शीट हो गया, ग्लेशियर हो गया, ये सबको क्रायोस्फीयर का पार्ट है। ठीक है, फ्रोजन चीज़ों को क्रायोस्फीयर कहते हैं। रैंडम रिपोर्ट के ऊपर ना भेजो, ये स्टेट ऑफ क्रायोस्फीयर रिपोर्ट इस साल इस तरह की, क्योंकि साइंटिस्ट रिसर्च तो कर ही रहे हैं, कोई भी रिपोर्ट रिलीज होगी हर साल में, साल में पचास साठ रिपोर्ट रिलीज होगी, सब थोड़ी ना पढ़ सकते हैं यार। ठीक है, Alright, I am going really fast because I don't want to waste your time, ठीक है। It takes a lot of energy to speak and teach fast, lot of it exhaust you, right. But फिर भी I don't want to waste your time, धीरे धीरे कर रहे हैं। अब देखो इसका इशू क्या है कि ग्लोबल वार्मिंग कर रहे हैं हम लोग, उससे सब कुछ हीटिंग हो रहा है, हीटिंग होगा तो ऑब्वियसली बर्फ पिघलेगी ना यार, तो क्रायोस्फीयर क्या हो रहा है, मेल्ट हो रहा है। अब ग्लोबल वार्मिंग से क्रायोस्फीयर मेल्ट हुआ तो मेल्टिंग होने से क्या हो रहा है, मेल्ट होकर पानी समुद्र में जाएगा तो सी लेवल का क्या हो रहा है, राइज हो रहा है। सी लेवल के राइज होने से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगी, फ्लडिंग होगा वगैरह वगैरह, ठीक है। ये सब सब स्किप है, काट के इसको आगे बढ़ो, कुछ नहीं पढ़ने की जरूरत है, ठीक है। देखो पढ़ना है तो पूरा का पूरा पढ़ो, ठीक है, पढ़ने से मना ही नहीं है, बट वो चीज़ पढ़ो जो एग्जाम तक लेकर ही ना जा पाओ। Our idea is not to be an expert, ठीक है, पीएचडी नहीं करनी, we have to clear the exam. तो पढ़ लो, बेसिक आइडिया होना चाहिए, बट मेंस के लिए सब इंपॉर्टेंट है। एक सीरियस एस्पिरेंट जो भी पढ़ता है उन चीज़ों को, उन लोगों को ना इन चीज़ों का नॉलेज होता है बेसिक, ठीक है, तो बेसिक तो पता होना चाहिए, बट इसमें एग्जाम में क्वेश्चन Prelims में आपके नहीं बनेगा इससे, इसलिए मैं बता नहीं रहा हूँ आपको, ठीक है। ऊपर ऊपर से एक बार रीडिंग मार लेना, देख लेना बस, रटने की कोई जरूरत नहीं उसमें। अब देखो आइस मेल्ट इन अंटार्कटिका, जिस तरीके से आपके आर्कटिक है अंटार्कटिक है, दोनों में आइस है, दोनों में आइस है, ग्लोबल वार्मिंग होगी, दोनों मेल्ट होगा, मेल्ट होकर सी लेवल का राइज होगा, सिंपल है। अब कुछ खास नहीं है ये सब, बस मैपिंग के लिए देख लेना कि वेडल सी, एमंडन सी मैपिंग का है, पूछ लेंगे एग्जाम में अगर कहाँ है तो देखना अंटार्कटिका में। ये सब करने की जरूरत नहीं है। देखो कॉमन सेंस है, melting causes retreat of grounding line, ये सब फाइनर डिटेल्स हैं, these are important but for your mains exam, not for your Prelims exam, ठीक है। अब देखो मैत्री भारती अंटार्कटिक एक्ट, ये ये सब बेसिक मतलब ना जो पढ़ रहा होता है उनको नॉलेज होता है कि देखो मैत्री भारती क्या है, हमारे रिसर्च स्टेशंस हैं, बस इतना देख लेना है, बाकी चीज़ों को पढ़ने की जरूरत, एक कन्वेंशन ट्रीटी वगैरह इतना पचास तरह की चीज़ें थोड़ी पढ़ सकते हैं हम लोग, पॉसिबल नहीं है। अब देखो आर्कटिक एम्पलीफिकेशन क्या है, मैंने बताया ना आपको कि आर्कटिक में आइस है, अंटार्कटिक में आइस है, तो यहाँ पे भी आइस जो है पिघल रहा है, यहाँ पे जो आइस है ये पिघल रहा है, बट जो आर्कटिक में आइस पिघल रहा है ना वो फास्टर मेल्टिंग हो रही है इसकी, ये नियरली फोर टाइम ज़्यादा फास्टर मेल्ट हो रहा है, ठीक है। ये एक कंटेम्प्रेरी टॉपिक है, बहुत पहले से न्यूज़ में रहता है, हमेशा न्यूज़ में रहता है, ठीक है। अब एग्जाम के लिए क्या ध्यान रखना है आपको कि जो आर्कटिक में जो मेल्टिंग हो रही है ना, that is more than your Antarctica, Arctic is melting faster than the Antarctica, ठीक है। इसको कहते हैं पोलर एम्पलीफिकेशन। एम्पलीफाई का मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को फास्टर हो जाना, एम्पलीफाई हो जाना, तो ये पोलर एम्पलीफिकेशन इसी को कहते हैं। ये पोलर एम्पलीफिकेशन जो है ये आर्कटिक में ज़्यादा है as compare to Antarctica. Exam में क्वेश्चन है, देख लेना, दो हज़ार बाईस में आया था शायद, थर्ड पोल ऐसा करके कोई क्वेश्चन आया था, ठीक है। तो देखो एम्पलीफिकेशन क्या है, बेसिक देख लो, कुछ नहीं है, चेन रिएक्शन है। जैसे मान लो कि बर्फ, बर्फ पिघली, बर्फ का एल्बिडो हाई होता है, एल्बिडो मतलब कि वो सूरज की रोशनी को रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। बर्फ पिघलेगी तो रिफ्लेक्ट कर नहीं पाएगा, एब्जॉर्ब करेगा, एब्जॉर्ब करेगा तो ज़्यादा मेल्ट होगा, ज़्यादा मेल्ट होगा तो फिर अगेन आपका ये सी लेवल राइज होगा, ठीक है। इस तरह की तो पूरा साइकिल चलेगा, ऊपर ऊपर से देख लो, चेन रिएक्शन है। मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, प्री के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। पहले मेंस पहुंचने के लिए प्री को पहले क्लियर करते हैं, फिर आगे बात करते हैं। ब्लू ओशन इवेंट पूछ सकता है आपसे Prelims में, एमसीक्यू यहाँ से बन सकता है कि ब्लू ओशन इवेंट जो आजकल चल रहा है वो कंटेम्प्रेरी टाइम से वो क्या है। ब्लू ओशन इवेंट की ओशन ब्लू हो जाना, ओशन कभी व्हाइट कब होता है, जब उसमें बर्फ जमी होती है, अगर बर्फ पिघलेगी तो ब्लू हो जाएगा। तो वही चीज़ अगर आर्कटिक का अगर टेम्परेचर ये होगा, आइस एरिया ड्रॉप होगा तो क्या होगा, बर्फ पिघलेगी तो व्हाइट से ब्लू हो जाएगा। सिंपल है, कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं, ठीक है। अब यहाँ जाओ, international conferences, convention and initiatives. आपका कॉप ट्वेंटी एट हुआ, कॉप ट्वेंटी सिक्स हुआ था, बड़ा फेमस हुआ था, ठीक है, मोदी जी ने किया था वहाँ पे, ग्लासगो में किया था, ये बहुत सिग्निफिकेंट था। तो पेरिस एग्रीमेंट जो के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट रहा है वो ग्लासगो रहा है। Twenty seven, COP twenty seven Sharm el Sheikh Sheikh Egypt में हुआ था लास्ट ईयर, वो भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं था। And this is also not that important. कुछ सिग्निफिकेंट ज़्यादा आउटकम निकला नहीं, दुबई में हुआ था। जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो हम लोग देख लेते हैं, ये सब कुछ इंपॉर्टेंट नहीं, काट के आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, सब कुछ पढ़ नहीं सकते, ठीक है, रिपोर्ट बहुत ज़्यादा है। U N F triple C, it's a static topic, ये ना सोचना कि यहाँ पे दिया हुआ है, बट यहाँ देख लेते हैं हम लोग। स्टेटिक जब मैं पढ़ाऊंगा आपको कन्वेंशंस, जब मैं आपको कन्वेंशंस पढ़ाऊंगा, कहाँ गया, मैं दिखाता हूँ आपको एक मिनट। हाँ देखो, ये मैंने मेरा कोर्स का स्ट्रक्चर जो मैं बनाऊंगा ना, उस कोर्स का ये स्ट्रक्चर है, उसमें जब कन्वेंशन में आपको पढ़ाऊंगा तो पूरा का पूरा मैं बताऊंगा आपको टाइमलाइन के किस तरीके से क्या हुआ था, ठीक है। तो उसको वहाँ आप देख लेंगे। अभी बेसिक देख लो, समझना है कोई दिक्कत नहीं कि सबको दिक्कत होती है, मुझे भी हुई थी, बट मैं आपको एक बार टाइमलाइन मैंने पढ़ा दिया तो कोई दिक्कत नहीं होगी, गारंटी है मेरी, ठीक है। अब यहाँ देखो, U N F triple C हो गया, नाइन्टी टू में आया था, ठीक है। इसमें तीन चीज़ें बनी थी, मैं बताया आपको, U N F triple C, U N C B D and U N C C D. ये आपका बायोडाइवर्सिटी के लिए, ये क्लाइमेट चेंज के लिए और ये आपके डेजर्टिफिकेशन के लिए है, ठीक है। ये मैं लेक्चर में कवर करूंगा मैं, ठीक है। पेरिस एग्रीमेंट सिग्निफिकेंट था, क्योटो प्रोटोकॉल। अब देखो क्योटो, क्योटो प्रोटोकॉल में क्या हुआ था कि इसमें आया था आपका कार्बन ट्रेडिंग करने का, पूरा नहीं पढ़ना है प्रोटोकॉल में क्या हुआ, जो सबसे मेजर उसका आउटकम है वो देखना है। तो कार्बन ट्रेडिंग का आउटकम यहाँ से निकल के हमारा आया था, ठीक है, कि कार्बन में आप ट्रेड कर सकते हो, बाकी आगे डिटेल पढ़ेंगे। पेरिस एग्रीमेंट में कहा गया कि एनडीसी आया था इसमें, नेशनल डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशंस, कि हर कंट्री को अपना एक कॉन्ट्रीब्यूशन डिटरमाइन करना है कि आप क्लाइमेट चेंज को, ग्लोबल वार्मिंग को किस तरीके से कंट्रोल करोगे। ये हो गया। अब इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के लिए क्या बनेगा यहाँ से कि अगर एग्जाम में पूछता है आपसे कि मोमेंटम फॉर क्लाइमेट चेंज किसका इनिशिएटिव है, so it's an initiative of who, U N F triple C, U N F double C, ठीक है, क्लियर है, ओके। ये सब स्किप करना है, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, स्किप स्किप स्किप। अब यहाँ आ जाओ, कॉप ट्वेंटी एट में इंडिया ने क्या लॉन्च किया है, हमारे लिए सिर्फ यही इंपॉर्टेंट है, बाकी ये सब चाहो तो स्किप कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, बट इसको एक पढ़ लेना, मेरा रिकमेंडेशन होगा। अगर मैं एग्जाम देने जाऊंगा, जो, जो दूंगा, तो मैं तो इसको, इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दूंगा, बस देख लूंगा एक ऊपर ऊपर से, मैं ध्यान ज़्यादा इस पर नहीं दूंगा। बट या ये मैं एग्जाम में देख के जाऊंगा कि यह इंडिया का इनिशिएटिव है, ग्लोबल ग्रीन क्रेडिट इनिशिएटिव। अब देखो नाम से लग रहा है कि ग्रीन क्रेडिट मतलब कि ग्रीन एक्टिविटीज़ को, ठीक है, को लोन देगा कहीं ना कहीं, ठीक है। तो ग्रीन क्रेडिट का सिस्टम बनाया, बाकी डिटेल पढ़ने पर गो थ्रू कर लेना, रटने की जरूरत नहीं है। इतना बस ध्यान रखना एग्जाम के लिए क्या कि इंडिया का इनिशिएटिव है, कॉप ट्वेंटी एट में लॉन्च हुआ, ठीक है, और इसमें ग्रीन क्रेडिट देने की बात हो रही है, मतलब कि ऐसे लोन को देने की बात हो रही है जो ग्रीन, ग्रीन एक्टिविटीज़ को, ग्रीन इनिशिएटिव्स को प्रमोट करें, ठीक है। ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, skip skip. G seven climate club, ये आपका यहाँ तक इंपॉर्टेंट हो जाएगा, यहाँ से हम लोग देख के आगे बात करेंगे, ठीक है। इंडिया मेंबर नहीं है इसका, ठीक है, बाकी ये सारा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। अल्टेरा फंड नाम दिख रहा है, नाम से इंपॉर्टेंट हो जाता है, बस दैट्स इट, ओके। नाउ अब कमिंग बैक मैं आपको एक चीज़ समझा दूं यहाँ पे कि क्योटो प्रोटोकॉल और ये आपका जो है, देखो सबसे पहले क्या हुआ कि U N F triple C हुआ, ये रियो सबमिट होता है 1992 में। इसके आउटकम में तीन, तीन आपके यहाँ पे तीन आपके इनिशिएटिव, तीन कन्वेंशन बनाए जाते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका, एक क्लाइमेट चेंज के लिए बनाया गया, एक बायोडाइवर्सिटी के लिए बनाया गया, एक आपके डेजर्टिफिकेशन को कॉम्बैट करने के लिए बनाया गया। अब ये लोगों ने कहा कि हर साल हम लोग आके मिलेंगे। इस U N F triple C का ही कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज की जितनी पार्टीज हैं, ठीक है, उनका कॉन्फ्रेंस होगा। एंड इसमें 26 हुआ था ग्लासगो में, फिर आपका पेरिस अग्रीमेंट हुआ 2015 में, उसके पहले हुआ था आपका क्योटो प्रोटोकॉल। क्योटो से निकला आपका कार्बन क्रेडिट की आप कार्बन में ट्रेड करो, ठीक है, आगे बढ़ेंगे वो कार्बन ट्रेडिंग क्या होता है, ठीक है, ये हो गया आपका। सो मैंने यहाँ से ये सारी चीज़ों को कवर किया, ठीक है, देख लिया हमने, आइस मेल्ट देख लिया, और क्या देखा, क्रायोस्फीयर देख लिया हमने, हर मेल्टिंग ज़्यादा कुछ देखना नहीं था इसमें, ठीक है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। अभी मैं समझ, समझ सकता हूँ कि आपको इसमें डाउट हो रहा होगा, बहुत चीज़ें समझ में नहीं आई होंगी, बट आई श्योर यू अगर आप वीडियो देखेंगे पोल्यूशन वाला मेरा, ठीक है, कन्वेंशन वाला वीडियो में कवर करूँगा मैं, मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, it's my promise to you, ठीक है। अभी दिक्कत आ रही है मैं समझ सकता हूँ, मुझे भी आती थी, ठीक है, इट्स वेरी अंडरस्टैंडेबल, ठीक है। ओजोन वाला भी मैं कवर करूँगा, पोल्यूशन में दिक्कत सोचने की ज़रूरत नहीं है आपको, okay. So this is about it, okay. अब इसके बाद हम लोग यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, we will talk about G seven यहाँ देख लिया, अल्टेरा फंड देख लिया, अब इंडिया एट कॉप 28 यहाँ से देखते हैं। जी सेवन का पार्ट इंडिया वैसे है नहीं, तो ये इसको हम लोग यहाँ से क्या करेंगे, काट के अलग कर देंगे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बिल्कुल नहीं है। प्राइवेट बॉडी है तो प्राइवेट उतना इंपॉर्टेंट होता नहीं है UPSC के लिए। देखो अल्टेरा फंड नाम थोड़ा सा इसका पिकुलियर सा है, यूएई ने लॉन्च किया था इसमें, तो इसको देख लेना एक बार, ध्यान रख लेना, पूछ सकते हैं आपसे, बट उतना इंपॉर्टेंट मेरे ख्याल से तो नहीं है, बट इसको देख सकते हैं, ठीक है। अब इंडिया का क्या स्टैंड रहा है ये सब एकदम बिल्कुल स्किप करना। अब देखो मैंग्रोव अलायंस जो है ना, ये एक एवरग्रीन टॉपिक है, स्टेटिक में ही आता है, हमने कवर करना होता है, मेरे NOTES में कवर्ड है ऑलरेडी, ठीक है, मैंने अपने प्री के लिए कवर किया था। इंडिया मेंबर जो है इसका बिल्कुल है, ठीक है, तो इसका India mangrove, mangrove alliance for the climate change इसमें इंडिया मेंबर है, क्लियर है। ये this is not important at all. अब नेशनली डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशंस क्या होते हैं देख लो। मैंने बताया था कि पेरिस एग्रीमेंट में सबसे पहले इसको दिया गया था, सारी कंट्री आके कहेंगी कि हम ये कंट्रीब्यूशन देना चाहते हैं क्लाइमेट चेंज को फाइट करने के लिए, ग्लोबल, ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए, ठीक है। इंडिया ने सारी कंट्री ने डिक्लेयर किया था 2015 ऑनवर्ड्स, इंडिया ने डिक्लेयर नहीं किया था, इंडिया ने विथहोल्ड कर रखा था। फाइनली कॉप 26 में आके इंडिया ने इसको डिक्लेयर करा, ठीक है, कि किस तरीके से इंडिया क्या-क्या स्टेप्स लेगा to control the global warming, ठीक है, कार्बन इमिशन को कम करेगा, ठीक है। ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए क्या होना चाहिए, जो ग्रीन हाउस गैस है उसको कम कर दो, ठीक है, इस गैस का इमिशन को कम कर दो। बेसिकली हमें क्या करना पड़ेगा, अपने इमिशंस को कम करना पड़ेगा। अब इस इमिशन को कम करने के लिए आपको स्टेप तो लेना पड़ेगा, तो इस स्टेप को लेना मतलब क्या है कि आपको कुछ कॉन्ट्रीब्यूशन देना पड़ेगा। तो ये कॉन्ट्रीब्यूशन आप ऐसे तो नहीं दोगे, कुछ डिटर्मिनेशन के साथ दोगे, डिटरमाइन करके दोगे, कुछ प्री डिटर्मिनेशन आपका होगा, कुछ स्ट्रैटेजी होगी, ठीक है, और ये एक नेशन करेगा, that is a nationally determined contribution. Contribution to what? Contribution to reduce the emission. Why reduce the emission? To To reduce the greenhouse gas. Why reduce greenhouse gas? To control the global warming, right? Clear है यहाँ तक? ओके, हर पाँच साल में सबमिट करते हैं, एक चीज़ ध्यान रख लेना। ये इंडिया और एनडीसी क्या है, देखो एक चीज़ आपको रटना पड़ेगा, ये पंच अमृत जो है इसको रट्टा लगाना पड़ेगा। ये क्या क्या है, पाँच सौ गीगावाट आपको नॉन फॉसिल कैपेसिटी रखनी है, फिफ्टी परसेंट एनर्जी रिक्वायरमेंट जो है आपका रिन्यूएबल सोर्सेज से हो, ठीक है। फिर आपका जो कार्बन इमिशन जो हम लोग करते हैं उसको एक बिलियन टन से क्या करें, रिड्यूस कर दें। कार्बन इंटेंसिटी जो हमारी है, जितना कार्बन हम रिलीज करते हैं उसको 45% से हम कम करते हैं। अभी हमने शायद इसको मेरे ख्याल से, अ, 43% शायद या 33% अचीव किया है। कितना, कितना किया है यहाँ पे अचीव, अ, 33% अचीव किया है, ठीक है। तो अच्छा, अच्छा हमारा क्या कहते हैं यहाँ परफॉर्मेंस है, तो इसको एक बार रट लेना आप, ठीक है। पूछ सकते हैं, शायद पूछा है, ध्यान नहीं आ रहा मुझे, ठीक है, अ, बड़े इंपॉर्टेंट है। देखो ये सब इतना डिटेल इंपॉर्टेंट नहीं है, वेरी जनरल कॉन्सेप्ट देख लेना बस क्या क्या कर सकते हैं, ठीक है, अ, रटने की जरूरत नहीं है। यहाँ देख लो forty five, अ, 45% आपका टारगेट है, 33 हमने अचीव कर लिया। यहाँ आपको एग्जाम में क्वेश्चन देकर ट्विक कर सकते हैं, बोल देगा कि यहाँ पे कि हमने भी 20% अचीव करा है, या फिर हमने 50% अचीव कर लिया है, या पूरा अचीव कर लिया है, पूरा नहीं किया, 33% ही किया, still some part to go, ठीक है। 50% आपका क्या करना था, इन्हें नॉन फॉसिल मतलब रिन्यूएबल सोर्सेज से एनर्जी लानी थी, अभी हमने 43% किया, सिग्निफिकेंट हमने अचीवमेंट करा है यहाँ पे, ठीक है, ऑलमोस्ट पहुंच गए हम लोग, क्लियर है यहाँ तक। Guidance on children rights environment बिल्कुल ही इंपॉर्टेंट नहीं है, स्किप करो, आगे बढ़ो, ठीक है, skip skip skip. Global greenhouse gas watch, ठीक है, नाम थोड़ा सा सेक्सी सा है इसका, मतलब सॉरी अच्छा नाम है, so you can just W M O करता है इसको, डब्ल्यू एम सी करता है, देख लेना इसको एक बार, ठीक है। फर्स्ट मूवर्स कोएलिशन, ठीक है, इसका मतलब क्या था, इसमें, इसमें क्वेश्चन आ चुका है आपका डी, अ, 2022 के प्रीलिम्स में शायद क्वेश्चन आया था इससे, ठीक है, अ, दिया था मैंने, तो आई थिंक ये आया था, देखना पड़ेगा। डीकार्बोनाइज करना होता है आपने, डीकार्बोनाइज मतलब कि कार्बन को कम करोगे, खत्म, एलिमिनेट करोगे। कहाँ से एलिमिनेट करोगे भैया, तो इंडस्ट्री से करोगे, ठीक है। डीकार्बोनाइजेशन ऑफ ट्रांसपोर्ट, ठीक है, basically first movers coalition is decarbonisation of transport, India is a member. और लॉन्च कहाँ पे हुआ था, कॉप ट्वेंटी सिक्स में लॉन्च हुआ था, ठीक है, ये ध्यान रख लेंगे। ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, स्किप करो, इंपॉर्टेंट नहीं है, स्किप करो। इनएक्ट पार्टनरशिप, नाम थोड़ा सा इसका अच्छा सा है, इंडिया पार्ट नहीं है, ठीक है, ओके, बाकी ये सब कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट नहीं है मैंने काटा है उसको एकदम बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। कूल कोएलिशन, देखो यार ट्रस्ट कर सकते हो तो आई वुड रियली अप्रिशिएट अगर आप ट्रस्ट करोगे तो, and it will be really really beneficial for you, trust me, okay. अब देखो कूल कोएलिशन यूएनईपी ने किया है इसलिए इंपॉर्टेंट। यूएनईपी देखो UPSC का फेवरेट है यूएनईपी, यूएनईपी हो गया आपका, फिर यहाँ पे I P, I P C C हो गया, डब्ल्यू एम ओ हो गया, ठीक है, ये सब UPSC के फेवरेट्स हैं। तो ये जो भी रिपोर्ट्स रिलीज करते हैं ये इंपॉर्टेंट होगा, बाकी कोई रैंडम करता है वो हमसे मतलब नहीं है। एफ ए ओ भी भाई आपका यूएन का है तो थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, बट ये कुछ खास इसने किया नहीं है तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स, ठीक है, ये जर्मन वॉच करके आपसे एग्जाम में पूछ देगा कि यूएनईपी करता है क्या, तो आपको लगेगा कि यूएनईपी तो करता होगा इसको, बट यूएनईपी नहीं करता, जर्मन वॉच करता है, ये एक इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ओके, बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, काट दो इसको। सी फोर्टी नाम है तो आपसे ये पूछ लेते हैं अक्सर, तो ये सी फोर्टी ध्यान रखना। अब देखो सी फोर्टी आपसे ये सिर्फ इतना ध्यान रखना कि सी फोर्टी बेसिकली किस चीज़ का पूछ लेंगे आप, सी फोर्टी जो न्यूज़ में देखा गया वो क्या है आखिर, किस चीज़ से रिलेटेड है ये इनिशिएटिव, तो सिर्फ इतना देखना कि ये क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड कोई चीज़ है, ठीक है, क्लाइमेट एक्शन प्लान के बारे में यह बात करता है, ठीक है। और इतना ध्यान रखना कि इंडिया पार्ट है या नहीं, so yes Indian cities are part of it, yes yes Indian cities are part of it, ठीक है। अब global green house gas monitoring infrastructure, ये एक बार ध्यान रख सकते हो तो रख लेना, ना भी रखो तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब देखो क्लाइमेट मिटिगेशन एंड अडेप्टेशन, पहले अपन बात कर रहे थे कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ठीक है। अब क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो उसको मिटिगेट कैसे करें, कम कैसे करें, या तो कम ना कर पा रहे हैं तो उसमें हम अडेप्ट कर जाएं, ठीक है, हम खुद में ही ऐसे चेंजेस ले आए, अडेप्ट कर जाएं, ठीक है। उसको करने के लिए हमारे पास मैकेनिज्म्स इन प्लेस है, वो मैकेनिज्म देखते हैं। पहला मैकेनिज्म है कार्बन ट्रेडिंग, कि जैसे क्या होता है कि कार्बन क्रेडिट्स जनरेट होते हैं, ठीक है। जैसे मान लो कि एक डेवलप्ड कंट्री है, एक डेवलपिंग कंट्री है, या फिर एक अंडर डेवलप्ड कंट्री है, ठीक है। अब इसके पास पैसे कम है, मान लो इसके पास पैसे कम है, इसके पास पैसे ज़्यादा है, पैसा मतलब इंडस्ट्री भी ज़्यादा है इसके पास, तो ये अपने डेवलपमेंट को कम नहीं कर सकती। डेवलपमेंट कम नहीं किया तो इंडस्ट्री कम नहीं किया, इंडस्ट्री कम नहीं किया तो फिर कार्बन, जिसका कार्बन इंटेंसिटी को कम नहीं कर पा रही है। पर दीज कंट्रीज नीड मनी, अब ये अपने कार्बन को कम कर सकती है क्योंकि यहाँ पे डेवलपमेंट भी तो ज़्यादा नहीं है, ठीक है, डेवलपमेंट यहाँ उतना ज़्यादा नहीं है। सो व्हाट कैन हैपन कि अगर ये कंट्री अपने कार्बन को कम कर देती है, कार्बन इमिशन को क्या करती है, कम कर देती है, इसको कम करती है तो इसके पास क्या हो जाएगा, क्रेडिट डेवल्यूशन रेट हो जाएगा। अब ये क्रेडिट क्या करे, ये कंट्री क्या करे कि खुद तो कम नहीं कर पा रहा, तो इससे इसने जो कम किया उसको खरीद ले, तो पैसा तो उसने पैसा दिया और इसने जो कम किया था उसका क्रेडिट जो है ये खरीद ले। तो ओवरऑल जो नेट कार्बन रिलीज हुआ है एटमॉस्फेयर में, ये खुद तो कम नहीं कर पाया, बट उसने जो कम किया उसे खरीद लिया। तो जो गरीब कंट्री है वो कम करेगी और ये लोग उसे खरीद लेंगे, तो ओवरऑल जो carbon emission in the atmosphere वो तो कम हो गया पूरे वर्ल्ड में, नेट कार्बन इमिशन तो कम हो गया, राइट। तो this is how this it is working and it was introduced in the Kyoto protocol, ध्यान रखना, ठीक है। कार्बन ट्रेडिंग जो है ये क्योटो प्रोटोकॉल में इंट्रोड्यूस की गई थी। इंडिया भी कर रहा है इसको, कार्बन ट्रेडिंग सिस्टम लेकर आ रहा है, और ये ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी जो है इसको इंप्लीमेंट कर रही है। बस इतना ध्यान रखना है और बाकी कुछ भी इसमें जैबरिश है याद नहीं रखना है। अब कार्बन ट्रेड काम कैसे करता है, जैसे मान लो कि वो तो मैंने कंट्री कंट्री का बताया। अब विद इन वन कंट्री मान लीजिए कि दो इंडस्ट्रीज हैं, एक इंडस्ट्री क्या कर रहा है, एक इंडस्ट्री कम नहीं कर पा रहा है, ये इंडस्ट्री कम कर, कर पा रहा है, तो ये जब कम करेगा ना उसके बदले इसको क्या जनरेट कर लेगा, क्रेडिट जनरेट कर लेगा। अब ये क्रेडिट इसको बेच देगा और ये इसको पैसे दे देगा। So that's how this trading is working, ठीक है। अब देखो वन क्वेश्चन एमसीक्यू क्या बन सकता है आपका यहाँ पे कि one tradable carbon credit is equal to what, कि कितना कार्बन इमिशन को हम कम करें तो मेरे को एक क्रेडिट मिले। सो आई हैव टू एक टन कार्बन डाइऑक्साइड अगर मैंने इमिशन करने से रोक लिया then I will have one carbon credit generated, ठीक है। अब इस कार्बन क्रेडिट को मैं क्या करूंगा, दूसरे इंडस्ट्री को बेच दूंगा एट सर्टेन मनी। मैंने बताया था किससे इंट्रोड्यूस किया गया था इसको, क्योटो प्रोटोकॉल में कार्बन ट्रेडिंग का मैकेनिज्म आया था 1997 में, ठीक है। क्योटो प्रोटोकॉल क्या है, U N F triple C का ही कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज है, ठीक है, 97 में जो हुआ था, बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, काट दो आगे बढ़ो, not important, not important. Mission life COP 26 में हमने इसको इंट्रोड्यूस किया था, कॉप 26 इंट्रोड्यूस किया था, पीएम मोदी जी ने किया था इसको, ठीक है। लाइफस्टाइल फॉर Environment, कि हम अपने जो क्लाइमेट चेंज को फाइट करने के लिए what we will do is that कि अपने लाइफस्टाइल को हम चेंज कर देंगे, ठीक है। तो वही सारी चीज़ है यार कि पोल्यूशन नहीं करेंगे, ठीक है, ये सब बिल्कुल याद नहीं रखना ये सब, ठीक है। थीम क्या है कि एनर्जी बचाएंगे, पानी बचाएंगे, सिंगल यूज प्लास्टिक नहीं करेंगे, सस्टेनेबल लाइफ जिएंगे, इन शॉर्ट बात इतना है, ठीक है। ये सब हमें पता होता है, ठीक है। जो सीरियस एस्पिरेंट है पढ़ रहा है उसको पता होता है ये सब, पता नहीं होता क्या पानी कम करना है, सिंगल यूज प्लास्टिक यूज नहीं करना है, तो ऑलरेडी बैन कर दिया हमने, 120 माइक्रोन के ऊपर का तो यूज ही नहीं करते, राइट। 2022 में बैन कर दिया हमने। ये सब लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं, सब काटा है मैंने, नॉट इंपॉर्टेंट, बिल्कुल ही not important. Carbon border adjustment mechanism, this is one such thing important, last year के पीटी में भी था ये, ठीक है। क्या होता है कि कार्बन बॉर्डर, आप क्या कर रहे हो, जैसे मान लो कि यूरोप है, यहाँ पे इंडिया है, ठीक है, ये इसका बॉर्डर है। India wants to trade something to the Europe. अब यूरोप इसे बैरियर नहीं लगा सकता, तो यूरोप क्या बोलता है कि अगर आपका प्रोडक्ट जो है वो कार्बन इमिशन करता है तो इस पर हम क्या करेंगे, इस पर what we will do is that कि या तो उसको हम रखेंगे नहीं, या फिर उसको हम, या फिर उस पर कुछ हम टैरिफ वगैरह कुछ लगाएंगे, ठीक है। So that's what they are doing is that कि they are putting restrictions on the trade of the goods which are having carbon emission, ठीक है। ये क्यों कह रहे हैं, कह रहे हैं कि हम अपने एनर्जी को ग्रीन एनर्जी कर रहे हैं, ठीक है। This is what they are trying to do. So this is, don't you think it's aggressive for Indian exports? It is not supportive for us. एक तरीके से नॉन टैरिफ बैरियर है, डायरेक्टली तो नहीं लगाया बट इनडायरेक्टली लगा दिया यहाँ पे बैरियर, ठीक है, ट्रेड करने से। ओके, अब यहाँ पे आ जाओ कि यूरोप का फिट फॉर 55 पैकेज क्या है, ठीक है जी, जस्ट अ सेकेंड, हाँ, या जस्ट अ सेकेंड।
या यूरोप का fit for 55 पैकेज क्या है, this is important for your Prelims exam, ठीक है, इसको ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बेसिकली क्या है कि 55% पूछ लेगा आपसे कि यूरोप फिट फॉर 55 जो पैकेज है it is seen in news, या फिर ये किस चीज़ से रिलेटेड है, या फिर इसका मैकेनिज्म क्या है, या फिर it is, it is of UNEP का इनिशिएटिव है। बट आपको ध्यान रखना है कि नहीं, ये यूरोपियन यूनियन का है और ये किस चीज़ के बारे में बात करता है, this talks about the carbon border adjustment mechanism. और ये क्यों करना है इसको, इसका मेन मकसद क्या है, to to decrease the carbon emission, green house gas emission को कम करना है, ठीक है। कार्बन बॉर्डर रिफॉर्म्स इंपॉर्टेंट नहीं, ग्रीन डील नेशनल प्लान इंपॉर्टेंट नहीं, बिल्कुल नहीं, ठीक है। ये वही करना चाह रहा है, सप्लायर है, बायर है, ये इसको भेज रहा है, यहाँ रिस्ट्रिक्शन लगा के इसको रोक देगा, ठीक है। सर्टिफिकेट लेकर आओ तभी इंपोर्ट करने देंगे, तो ये आपको टेरिफ नहीं लगा रहा है, बोला है करने ही नहीं देंगे, तो आप, आपका गुड तो वहाँ तक पहुँचा नहीं, ठीक है, कि आपको कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म का सर्टिफिकेट लेकर आना पड़ेगा, ठीक है। ये सब हो गया आपका। डेट फॉर क्लाइमेट स्वैप बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, बट देख लो, कुछ कहने की बात नहीं, नॉर्मल सी चीज़ है यार कि, कि आप जिस मान लो कि कंट्री है, एक क्रेडिटर है, ये डेटर है, ठीक है, नेशन टू कंट्री है, इसने इसको लोन दिया हुआ है, ये लोन दे नहीं पा रहा है, तो ये क्या करेगा, ये क्या बोलेगा, ठीक है भैया मान लो कि 5 लाख करोड़ का लोन लिया हुआ है आपने, ठीक है, तो बड़ा अमाउंट है बट ठीक है, इसमें से हम आपको 1 लाख करोड़ रुपये रिबेट कर देते हैं, बट उस 1 लाख करोड़ रुपये से आपको क्या करना पड़ेगा, you have to finance some climate related activities, कोई ऐसा प्रोजेक्ट लेके आना पड़ेगा, इंफ्रा, इंफ्रा लगाना पड़ेगा जिससे कि आपको क्लाइमेट चेंज कंट्रोल हो जाए, ठीक है, ये हो गया, okay. Reduction of green house gas emission from ships बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है यार। अब आईएमओ ने स्ट्रैटेजी बनाई है, ऐसी हर साल 50 स्ट्रैटेजी बनेगी, मैं सब थोड़ी पढ़ता रहूँगा एग्जाम के लिए, इट्स नॉट इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब बोलोगे कि how do you know that it's important और नॉट, यार विद टाइम पता लग जाता है आपको, ठीक है। आपको भी एक दो time if you are not a beginner then you will know, right, आपको पता लग जाएगा यार, इट्स वेरी नॉर्मल। 2 साल पहले तक मेरे को पता नहीं था कि क्या होता है क्या नहीं होता, कैसे इसको करना है एलिमिनेट, मैं अभी वीडियोस देखा करता था, but you know it's a process, you will know, okay, don't worry, ठीक है ना। रिस्क लेना पड़ेगा थोड़ा बहुत, वो आ जाएगा, बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं, काट के आगे बढ़ो, not important. Short lived halogen मतलब क्या है कि ऐसे हैलोजन जो कि कम जीते हैं, एंड दीज आर व्हाट, मतलब कि बेसिकली क्या करते हैं ना कि आपके ग्रीन हाउस, uh, जो आपका मीथेन है उसके लाइफ बढ़ा देता है, मीथेन का लाइफ स्टाइल ये बढ़ा देते हैं ये हैलोजन्स, ठीक है। तो मीथेन का लाइफ स्टाइल बढ़ जाएगा तो methane is a green house gas. अब मीथेन अगर ज़्यादा टाइम तक रहेगा तो ज़्यादा टाइम तक एक एटमॉस्फेयर को वार्म करेगा, नॉट इंपॉर्टेंट, ऐसी बता दिया मैंने, मेरे को अच्छा लगा। डीकार्बोनाइजेशन, कार्बोनाइजेशन का मतलब कार्बन को डीकार्बोनाइज मतलब उसको कम करना है, राइट। अब देखो इंडिया में डीकार्बोनाइजेशन कौन कर रहा है, इनिशिएटिव कौन ले रहा है, नीति आयोग ने एक, एक ना ये एक रिपोर्ट रिलीज करी है, तो अगर आपसे पूछते हैं तो फिर यू नो कि नीति आयोग, डीकार्बोनाइजेशन इन इंडिया मतलब नीति आयोग, ठीक है, ये ध्यान रख लेना है आपको, ठीक है, नीति आयोग हो गया। अगेन आपके ये सारी चीज़ें, ओ just second, shit, what is it, where is it यार, या काम यार, ये अटैच अगर आपसे एग्जाम में पूछा, ठीक है, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि डब्ल्यू एच ओ का इनिशिएटिव है क्या, ठीक है, बट ये डब्ल्यू एच ओ का ही इनिशिएटिव है, ध्यान रखना एग्जाम के लिए, ठीक है। तो ये एक ध्यान रख लेना एग्जाम के लिए, ठीक है। मैं ऐसे बहुत कम चीज़ें आपको बोलूँगा, बट ध्यान रख लेना। फाइव जी वन सी आएगा तो नहीं एग्जाम में, बट फिर भी देख लेना यार, नहीं देखो वो तो लगेगा क्या छुड़वा दिया, सब कुछ छोड़ने को बोल रहा है। देख लेना, मीथेन ईटिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, ऐसा ऑर्गेनिज्म मीथेन को क्या करता है, कम कर देता है। So it can use, it can be used as a potential solution to remove methane, ठीक है। वहाँ बैक्टीरिया को डालेगा तो मीथेन को क्या कर लेगा, ईट कर लेगा, ठीक है। Not that important, potential solution है फ्यूचर का, अभी इस पर ज़्यादा हम काम हमारा हुआ नहीं है, ठीक है। सब नहीं करना है, काट के आगे बढ़ो, नॉट इंपॉर्टेंट। यूएनईपी मैंने बताया था ना कि आपका स्टेटिक है ये, ठीक है। यूएनईपी पढ़े बिना आपका ENVIRONMENT का सिलेबस ही ओवर नहीं होगा, ठीक है, बट फिर भी देख लो। देखो मैं जो वीडियोस बनाऊंगा ना उसमें मैं will cover the institutions, organisations. Institution मैं दो लेवल पे कवर करूंगा, एक तो इंटरनेशनल कवर करूंगा and I will cover the Indian, ठीक है। नेशनल हमारे लेवल पे कौन कौन से इंस्टीट्यूशन हैं, सीपीसीबी क्या है, सीपीसीबी कवर कर दूंगा मैं, ठीक है। फिर आपके जितने भी एक्ट्स हैं, सारे एक्ट्स, उन एक्ट्स को कवर कर दूंगा। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो हो गया आपका, बायोडाइवर्सिटी एक्ट हो गया, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट हो गया, ठीक है। ये सब air, air water control pollution act हो गया, ये सारा का सारा मैं वहाँ पे आपको क्या करूँगा, I try to cover in videos, ठीक है ना। चलो अब आगे बढ़ते हैं, क्लियर है। यूएनईपी को बनाया गया था स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस में 1972 में, इसके बाद बनाया गया था यूएनईपी को, ठीक है। स्टेटिक में पढ़ेंगे तो क्लियर हो जाएगा सब, ठीक है। अभी इतना पता लग गया ना एग्जाम के लिए इतना ही इंपॉर्टेंट है, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, सबसे इंपॉर्टेंट नहीं है, सब ज-, अ, सब जैबरिश फालतू चीज़ें हैं, ठीक है। यूएनईपी, ठीक है, पता है क्या स्टॉकहोम के बाद आया था। फिर आपका आता है आईपीसीसी, ये भी आपका, ये भी हम लोग पढ़ेंगे, मेरे, मेरे NOTES में भी है, सबके NOTES में आपको मिल जाएगा। आईपीसीसी जॉइंटली डब्ल्यूएमओ और यूएनईपी का जॉइंटली इसको मतलब ये लोग ओन करते हैं, ठीक है। कॉमन कार्बन मेट्रिक, इसको रट लेना, पूछ लेंगे एग्जाम में आपसे कॉमन कार्बन मेट्रिक किसका है, इनिशिएटिव क्या है क्या नहीं है। So it is by UNEP, ठीक है। उसके अलावा देख लो ये सारा का सारा Bonn convention, Basel convention, Rotterdam convention, Minamata, Minamata देख लिया हमने, रॉटरडैम भी देख, देख लिया हमने, ठीक है। वियना देखा ही है, ठीक है, स्टॉकहोम देख लिया अभी, ठीक है। सीबीडी, ये सारे के सारे ना हम लोग पढ़ते ही पढ़ते हैं स्टेटिक में, this is a part of static, इसके पढ़े बिना सिलेबस फिनिश नहीं होगा आपका, ठीक है। ये सारा कुछ कवर करेंगे, मैं कवर खुद कराऊंगा, ठीक है, डोंट वरी, वीडियो बनाऊंगा, NOTES दूंगा, कवर कराऊंगा, डोंट वरी, ठीक है। अभी इसको स्ट्रेच करने का कोई मतलब नहीं क्योंकि आपको कनेक्शन नहीं बनेगा, ठीक है। अब देखो रिपोर्ट कौन कौन सा यूनिप रिलीज करता है, ये सारा रिपोर्ट देखना नहीं, जो फेमस रिपोर्ट है बताता हूँ। जहाँ जहाँ गैप आता है, adaptation gap report, emission gap report, वो यूएनईपी करता है। ट्रिक क्या है, जहाँ गैप होगा वो यूएनईपी रिलीज करेगा, एक ट्रिक हो गया।
ग्लोबल Environment आउटलुक, ये एक यूएनईपी, ये तीन रिपोर्ट इसका याद कर लेना आप, adaptation gap report, emission gap report and global Environment outlook. UNEP ने इन तीन रिपोर्ट को रिलीज करता है, बस इसके अलावा और कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये रिपोर्ट क्या है क्या नहीं है, इसका क्या रिपोर्ट है, क्या फाइंडिंग्स है, जरूरी नहीं है। कौन रिलीज करता है? UNEP adaptation gap report, emission gap report and global Environment outlook. Clear है? Now come here, world meteorological organisation W M O, W M O United Nation की स्पेशलाइज एजेंसी है, एजेंसी है, ठीक है। ये क्लियर हो जाएगा, ध्यान रहेगा एग्जाम के लिए, ओके। अब देखो इसको ट्रिक क्या है कि ये कौन कौन से रिपोर्ट्स रिलीज करता है, इसे तो बहुत सारे करेगा, बट ये हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, ये नहीं याद रखना इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो state of the global climate report, ठीक है, देखो अगर इसको याद रख सकते हो तो कर लेना, बट मैंने इसको नहीं बताया क्योंकि उतना इंपॉर्टेंट नहीं लगा मुझे। State of the global climate report, state जहाँ पे आ जाएगा वो आपका कौन करेगा, डब्ल्यू एम ओ करेगा। ये ट्रिक मैं बता रहा हूँ। State of the global water resource, state of the climate service report, तो ये सब आपका कौन सा करेगा, डब्ल्यू एम ओ करेगा, ठीक है। मैं तो देखो मैं क्या करता हूँ एग्जाम के लिए, मैं खुद क्या करता हूँ कि I am a very big risk taker, ठीक है। So I like to take risk, so I like to take risk smartly, मैं कैलकुलेटर रिस्क लेता हूँ। सो कैलकुलेशन के द्वारा मैंने क्या फाइंड आउट किया है कि रिपोर्ट से ज़्यादा से ज़्यादा कितने क्वेश्चन आएंगे, एक आएगा, बहुत ज़्यादा अगर दुनिया तबाह हो रही है द वर्स्ट केस दो क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। दो क्वेश्चन मेरे सिलेक्शन मेरे को सौ में सौ तो नहीं करना है ना, अस्सी से लेके हंड्रेड मार्क्स ही जाता है कट ऑफ, सौ में सौ तो करना भी नहीं है, ठीक है। तो ज़्यादातर rather than doing this factual question जहाँ पे अनसर्टेन है, मैं अपने स्टेटिक को स्ट्रॉन्ग कर लूँगा, वहाँ कंपनसेट ना हो, ठीक है, वहाँ पे मेरे को कॉम्प्रोमाइज़ ना करना पड़े, ठीक है। यहाँ तक हमने कवर कर लिया। Now coming to the pollution part, it's very important. मैं इसका दो तीन क्वेश्चन हर साल आता है, इसका मैं आपको NOTES प्रोवाइड कराऊंगा अपना खुद का जो मैंने यूज़ किया है Prelims को लास्ट ईयर, उसके लास्ट ईयर क्लियर करने के लिए, ठीक है। सारे क्वेश्चन इसमें से बन जाएंगे आपके। मैं कुछ ट्रिक्स बताऊंगा आपको, वीडियोस, वीडियो बना दूंगा एक, उसमें आपको थर्टी ट्वेंटी मिनट्स का सारा पोल्यूशन कवर हो जाएगा। ट्रस्ट में। उसके बाद वो पोल्यूशन के लिए कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है। आ, आज तक UPSC में जितने क्वेश्चन आए पोल्यूशन के सारे बन जाएंगे उससे, ठीक है, ओके। अब आते हैं पोल्यूशन। देखो एयर पोल्यूशन हो सकता है, वाटर हो सकता है, प्लास्टिक हो सकता है, ई वेस्ट हो सकता है, पोल्यूशन बहुत तरीके का हो सकता है, ठीक है, ओके। तो एयर पोल्यूशन देखते हैं सबसे पहले क्या है। Coal based thermal power plant. देखो मैं बताऊंगा जब पोल्यूशन आपको पढ़ाऊंगा तो कोल से हर तरह के केमिकल निकल जाते हैं, सल्फर, नाइट्रोजन, जो केमिकल आपको एग्जाम में आए बोले कोल प्लांट से निकलेगा, हाँ निकलेगा, नहीं निकलेगा तो भी हमें पता है कि निकलता है, ठीक है। कुछ भी निकल सकता है, आपको क्या पता क्या निकलता है नहीं निकलता, ठीक है। तो कोल बेस्ड प्लांट से सारे के सारे निकलते हैं। सबसे मेजर क्या होता है इसका, मेजर होता है सल्फर, नाइट्रोजन, ठीक है, ये दोनों सबसे मेजर होता है, और पर्टिकुलेट मैटर होता है। तो सल्फर जो निकलता है ना, इसको डीसल्फराइजेशन करने के लिए एक प्रोसेस होता है जिसको कहते हैं फ्लू गैस डीसल्फराइजेशन, ठीक है। जो फ्लू गैस मतलब कि जो चिमनी से जो गैसेस निकलते हैं ना, उसको फ्लू गैस बोलते हैं, उसमें सल्फर होता है। सो डीसल्फराइज करना चाहते हैं हम, तो इसका एक प्रोसेस होता है, इसको flue gas F H D, flue gas desulphurisation कहते हैं, ठीक है। फिर नाइट्रोजन निकलता है, फ्लाई ऐश निकलता है। फ्लाई ऐश क्या होता है? वही जो छोटे छोटे पार्टिकल निकले ना, वो फ्लाई होके निकले एशेज, तो उसको फ्लाई ऐश कहते हैं, ठीक है। अब देखो, अब टेक्नोलॉजीज हमारे पास क्या है, जैसे मान लो कि एस ओ एक्स इमिशन हुआ है, सल्फर ऑक्साइड का इमिशन हुआ है, ठीक है, फ्लू गैस में, तो इसको डीसल्फराइज कैसे करेंगे, ठीक है, इस, इस प्रोसेस से इसको डीसल्फराइज कर देंगे। जब एन ओ एक्स का इमिशन होगा तो इसको क्या कहते हैं, सेलेक्टिव कैटालिटिक रिडक्शन या नॉन कैटालिटिक रिडक्शन, ये प्रोसेस होता है। इससे क्या करते हैं, इसको हम लोग इसको कॉम्पेंसेट करते हैं, इसको मिनिमाइज करते हैं। देन द पार्टिकुलेट मैटर जो रिलीज होता है उसको इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर, प्रेसिपिटेटर होता है। प्रेसिपिटेशन मतलब क्या होता है, पानी, तो मॉइस्चर होगा तो उसको क्या करेगा, कैप्चर कर लेगा पार्टिकुलेट मैटर को, ठीक है। तो बेसिकली कोल बेस्ड प्लांट से ये सारी चीज़ें निकलती है, एस ओ एक्स निकलता है आपका, एन ओ एक्स निकलता है, मैं बताऊंगा आपको अपने पोल्यूशन वाले लेक्चर में, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, graded response action plan, don't worry about pollution, ठीक है, मैं फिर भी आपको कवर कर रहा हूँ ताकि आप पैनिक ना कर जाओ, ठीक है। जी आर ए पी, देखो अगेन मैं जब पढ़ाऊंगा तो आई गिव यू एवरीथिंग कि जी आर ए पी क्या है, सी ए सी पी क्या है, ठीक है, फिर भी यहाँ बता देता हूँ आपको मैं, ठीक है। देखो एन सी आर दिल्ली के रीजन में ये ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान है कि अगर वहाँ पे अगर एयर क्वालिटी बहुत ज़्यादा डिग्रेड हो जाएगी तो हर एरिया वाइज हम क्या करेंगे, ये ग्रेडेड प्लान लेंगे, एक प्लान सबके लिए नहीं लगाएंगे, कहीं ज़्यादा अगर ज़रूरत है तो वहाँ ज़्यादा सिविरिटी करके वहाँ ज़्यादा एक्शंस को, एक्टिविटीज़ को हम ब्लॉक करेंगे, ठीक है। अब इसमें क्या-क्या एक्शंस लिए जाते हैं हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर याद रख सको तो याद रख लेना है कि इस पुअर एयर क्वालिटी का क्या एक्यूआई होता है, वेरी पुअर का क्या होता है, सीवियर का क्या होता है, ठीक है। ये अगर मीट्रिक याद रख सको तो रख लेना, क्योंकि UPSC ने फैक्चुअल क्वेश्चन पूछा है 2022 में, ठीक है, तो ये याद रख सको तो रख लेना, मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। अब देखो इंपॉर्टेंट क्या है, ये जो जी आर ए पी है ना, ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान, ये आपके एग्जाम में पूछेगा कि किस एक्ट के अंतर्गत बनाया गया, ठीक है, किस एक्ट के नोटिफाई किया गया, ये इस एक्ट के अंतर्गत नोटिफाई किया गया, ठीक है। अब ये जो इसको, इसको जो, अ, इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी है वो कौन है, सी ए क्यू एम, ठीक है, ठीक है, commission for air quality management, इसके बारे में पढ़ेंगे आगे, ठीक है। Alright, G R A P has been enforced based on, अब जैसे मान लो कि मेरे को पता कैसे पड़ेगा कि किस एरिया में क्या सिचुएशन है, that we will find using the A Q I air quality index. ये that is your national air quality index, ठीक है, और ये इट इज डन बाय, ये आपका जो इंडेक्स है it is given by C P C B, central pollution control board, ठीक है। और ये आठ पोल्यूटेंट को करता है, ये सब के सब स्टेटिक में कवर करूंगा मैं, मेरे NOTES में कवर्ड है, ठीक है, ऑलरेडी कवर्ड है। तो ये आठ पोल्यूटेंट को कवर करता है, पर्टिकुलेट मैटर 2.5, 10, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, ओजोन, सल्फर के oxide, carbon monoxide, ammonia and lead. इसको रटना पड़ेगा, रट्टा लगाना पड़ेगा, कोई दूसरा रास्ता नहीं है, ठीक है। ये यहाँ रट्टा लगाओगे ना तो आपको रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बहुत हाई मिलेगा।
ठीक है, सिक्स कैटेगरीज में हम करते हैं। एग्जाम पूछेगा आपसे कितने के फाइव कैटेगरीज होते हैं क्या, नहीं सिक्स कैटेगरीज होते हैं। एक एमसीक्यू यहाँ से बन जाएगा। फिर एक पूछ देगा आपसे कौन कौन सा कवर्ड है, एक यहाँ से बन जाएगा। एक बन जाएगा कि बोल देगा आपसे छः कवर्ड है या चार कवर्ड है, आठ कवर्ड है, आठ कवर्ड है, ठीक है। कौन सी बॉडी रिलीज करती है इस इंडेक्स को, तो सीपीसीबी रिलीज करती है। अब सीपीसीबी क्या है वो इस पेज में देखो। सीपीसीबी का मतलब है, अब पूछेगा सीपीसीबी को किस एक्ट के अंदर बनाया गया था, इस एक्ट के अंदर बनाया गया था, ठीक है। सीपीसीबी का और इनिशिएटिव क्या है, नेशनल एयर मॉनिटरिंग प्रोग्राम, ठीक है, एनएएमपी। अब एनएएमपी कितने पोल्यूटेंट को मेजर करता है, ये चार को करता है, लेकिन आपका ये जो एनएक्यूआई था ये आठ को करता है, but NAMP does for the four air pollutant, S O two, N O two, इसको भी रट्टा लगाना पड़ेगा। मेरे NOTES में मैं दे दूंगा आपको, डोंट वरी, ठीक है। अब प्राणा पोर्टल लास्ट ईयर भी पीटी में भी था, इस साल के पीटी में भी, देखो ये पूरा एग्जैक्ट लास्ट ईयर के पीटी में भी था, ठीक है। National clean air programme, Prana portal, Prana portal पूछेगा किस चीज़ से रिलेटेड है, तो आपका ये जो है, आ, आपका जो national air quality, ये नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम है ना, उसको मेजर करता है, ठीक है, उसको मॉनिटर करता है। क्लियर है यहाँ तक? तो यहाँ से एक बार देख लेते हैं, इसको एक माइंड में बना के देखते हैं क्या हो रहा है कि दिल्ली में ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान लाया गया है, ठीक है, मतलब कि वहाँ के पोल्यूशन को कम करने के लिए। ये किस चीज़ से बेस्ड है, ये it is based on the air quality index, alright. This air quality index it is based, ये एयर क्वालिटी इंडेक्स रिलीज कौन करता है, रिलीज बाई सीपीसीबी, ठीक है। अब सीपीसीबी के और रिपोर्ट्स क्या है, national, national clean air programme and Prana portal. Prana portal looks after the national clean air programme also, right. So this is about it. Now regulation on fire crackers, not important, ठीक है, बट सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दिया है तो थोड़ा सा देख लो एक बार कि green crackers are permissible. Exam में देखें ट्वीक यू क्वेश्चन देखें कि every kind of fire crackers are banned, no green crackers are permissible, ठीक है, बस ये सब नहीं करना है। P H, we don't want to do P H D, right. ये इतना, who will do this, इतना chemical, we not doing P H D in chemistry, right. कुछ नहीं, वन थर्टी फाइव बिलियन लोग रहते हैं, हर दिन कुछ ना कुछ डेवलपमेंट होता है, सब कुछ तो याद नहीं रख सकते ना यार, ठीक है। Revise crop residue management guidelines, क्या है, कुछ नहीं है। क्रॉप का रेसिड्यू बचता है उसी को स्टबल कहते हैं, स्टबल को फार्मर जला देते हैं, जलाते हैं तो क्या होता है, दिल्ली एनसीआर में आपके फॉग वॉग स्मॉग स्मॉग बन जाता है, ठीक है। This is the thing, particulate matter बनता है, ये सारे पोल्यूटेंट निकलते हैं। स्टबल बर्निंग से एग्जाम में क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि क्या क्या केमिकल निकल सकता है, क्या मीथेन निकलेगा, कार्बन मोनोऑक्साइड निकलेगा, डाइऑक्साइड निकलेगा, अच्छा सब कुछ निकलेगा, जो दे दे सब मार देना है उसमें, ठीक है, क्योंकि आपको तो पता नहीं ना क्या निकलेगा नहीं निकलेगा, ठीक है। हाँ, अगर आपसे कुछ एकदम एक्सट्रीम बोल दे, बोल दे रेडियो एक्टिव निकल रहा है या फिर यूरेनियम निकल रहा है या कुछ ऐसा रेडियो एक्टिव निकल रहा है, तो वो उतना एक्सट्रीम तो समझ सकते हैं हम लोग, वो नहीं निकलेगा, ठीक है।
अब देखो क्लाउड सीडिंग क्या होता है? क्लाउड सीडिंग मतलब क्या होता है? आर्टिफिशियल रेन करवाते हैं। रेन जिस एरिया में नहीं है वहाँ पे क्या करते हैं? अब एग्जाम के लिए याद रखना है आपको, डेटा वेटा नहीं याद रखना, ध्यान रखना कि सिल्वर आयोडाइड पूछेंगे क्या केमिकल यूज होता है, तो सिल्वर आयोडाइड यूज होता है क्लाउड सीडिंग में। कुछ नहीं होता, ये, ये सिल्वर आयोडाइड को है ना ये लोग स्प्रे करते हैं या फिर एरोप्लेन से यहाँ से रिलीज कर देंगे। ये सिल्वर क्या करेगा, क्लाउड में जाएगा, क्लाउड में जाके आइस क्रिस्टल बनाएगा। आइस क्रिस्टल क्या होता है, ये आइस क्रिस्टल हैवी हो जाएगा, क्लाउड उसको होल्ड नहीं कर पाएगा, नीचे आएगा, नीचे आएगा तो पानी में कन्वर्ट हो जाएगा, तो हमारे को रेन मिल जाएगा। बस इतना याद रखना है। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण मतलब कि क्लीन, क्लीन एयर सर्वे कौन करता है? NCAP, national clean air programme करता है, ये ध्यान रख लेना है बस, ठीक है। अब देखो ऑब्जेक्टिव अवेयरनेस बढ़ाएंगे, इन्फॉर्म करेंगे, तो कॉमन सेंस है ना यार कि हम किसी चीज़ का सर्वे क्यों करते हैं, क्यों रिलीज करते हैं, ताकि लोगों में अवेयरनेस पैदा हो, ठीक है। एक चीज़ ध्यान रखना कि 131 सिटीज़ है, this cities are called as a non attainable cities, non attainable cities, जिस सिटीज़ में बहुत ज़्यादा पुअर है एयर क्वालिटी, उसको मॉनिटर करके ये लोग अपने इंडेक्स में दिखाते हैं, ठीक है। ये सब इंपॉर्टेंट नहीं, बिल्कुल नहीं। वाटर पोल्यूशन मेंस के लिए टॉपिक है, इसके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। Central Ground Water Board बहुत बार Prelims में आ चुका है, तो प्रोबेबिलिटी तो नहीं आने की, बट देख लेना, ठीक है। एक बार स्टैटिक में मैं कवर करवा दूंगा, नो वरी, ठीक है। इसमें देखने लायक कोई चीज़ है भी नहीं, सिर्फ इतना पूछना कि एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर में ये बनाया गया है, बस इससे ज़्यादा देखने की जरूरत नहीं है इसमें, ठीक है। ये सब स्किप करो, कोई दिक्कत नहीं है, मेंस के लिए, मेंस में, मेंस में देखेंगे, मेंस के साइड में आ जाएगा ये सब, ठीक है। Central Ground Water Board environmental protection act में बनाया गया था एंड मिनिस्ट्री ऑफ Jal Shakti में है, ठीक है। वाटर में ट्रेडिंग करना चाहता है, नीति आयोग ने एक डॉक्यूमेंट रिलीज किया है, देख लो। वाटर मतलब क्या है कि रीयूज करो वाटर को, प्रमोट करो, वाटर वेस्टेज कम करो, तो इसलिए रीयूज करके सर्टिफिकेट जनरेट हो जाएगा, ठीक है। उसको भी ट्रेड कर लो आप। These are done to promote sustainable practices, ठीक है। ओके, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेंगे आपसे कि वाटर यूजर से जो वाटर रीयूज सर्टिफिकेट बना है, क्या उसको ओपन मार्केट में सेल कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि प्रोग्रेसिव मूव है, अगर करने को बोलेगा तभी तो लोग, people, people will do it and more and more people will do it. Sustainable practice को प्रमोट करेंगे एंड वाटर में क्या होगा, वाटर सेव होगा। नॉट इंपॉर्टेंट, नॉट इंपॉर्टेंट। अब see, this is a classic static topic of ecology. Ecology का स्टैटिक, uh, टॉपिक है, many of you would know this, I cover this पहले, उसके पहले ये सब देख लो। Central water commission ministry of Jal Shakti में अटैच्ड ऑफिस है, बस इतना, बस इतना याद रखना है, बाकी कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। सेंट्रल वाटर कमीशन क्या CWC किस मिनिस्ट्री में? मिनिस्ट्री ऑफ Jal Shakti में। उसके अलावा नॉट इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब यहाँ पे कम, what is it? It is saying biological oxygen demand and chemical oxygen demand. Basically what happens is that कि किसी भी वाटर बॉडी में, ठीक है, ऑक्सीजन का डिमांड होता है ओडी, ठीक है, सॉरी, एक होता है डीओ, डिजॉल्व ऑक्सीजन, मतलब कि पानी में कुछ ना कुछ ऑक्सीजन होगा, ठीक है। अब व्हाट हैपेंस कि इसमें पोल्यूशन होता है तो मछली वछली मरेगी तो क्या होता है कि उसको डिग्रेड करने के लिए, ठीक है, उस जो भी मतलब पोल्यूशन हुआ उसको डिग्रेड करने के लिए उसको मतलब कि डिकम्पोज करने के लिए, ठीक है, ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट है, more and more oxygen are required, ठीक है। तो अगर अब वो डिग्रेडेशन जो होता है ना, जो मतलब मान लो कि डिकम्पोजिशन है, it is done by two things. या तो उसको ना जो ऑर्गेनिज्म है, जो उस पानी वाटर बॉडी में जो ऑर्गेनिज्म है वो उसको डिकम्पोज करे, या फिर जो केमिकल रिएक्शन जैसे कि ऑक्सीडेशन है, केमिकल ऑक्सीडेशन, इससे डिसॉल्व हो जाए। जब ऑर्गेनिज्म डिसॉल्व करेगा तो ये एक बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म है, दैट्स वाई इसको क्या बोलते हैं, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, कि बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म उसको डिसॉल्व करने के लिए ऑक्सीजन को डिमांड करेगा तो इसको बीओडी बोलेंगे, ठीक है। एंड जब केमिकल प्रोसेस से डिसॉल्व होने के लिए उसको ऑक्सीजन की डिमांड होगी तो उसको क्या बोलेंगे, सीओडी, केमिकल ऑक्सीजन डिमांड, ठीक है। अब ये ऑक्सीजन का डिमांड जितना ज़्यादा होगा उसका मतलब क्या है कि उतना ज़्यादा डिकम्पोजिशन करना है। अब उतना ज़्यादा डिकम्पोजिशन कब होना है, when there is more pollution then there is more decomposition required. More decomposition required मतलब मोर ऑक्सीजन इज रिक्वायर्ड। तो अगर बीओडी ज़्यादा है या फिर सीओडी ज़्यादा है, ये क्या इंडिकेट करता है कि वाटर में पोल्यूशन ज़्यादा है, तभी तो डिकम्पोज करना है, ठीक है। एक और चीज़ ध्यान रखना है कि सीओडी हमेशा बीओडी से ज़्यादा होता है, केमिकल ऑक्सीजन डिमांड हमेशा ज़्यादा होगा, क्योंकि biological organism have more decomposing capacity than chemical oxidation, ठीक है। क्लियर, ये हो गया आपका, देख लिया यहाँ तक, बाकी बढ़ते हैं। प्लास्टिक पोल्यूशन आपके मेंस का टॉपिक है, इसमें ध्यान रखने की जरूरत नहीं है। हाँ, ये सब कुछ नहीं, हटाओ इसको। ध्यान रखना कि सिंगल यूज प्लास्टिक एसयूपी जो है बैन हो चुका है, ठीक है। 120 माइक्रोन से ज़्यादा का ही अभी फंक्शनिंग है, ठीक है, ये बस ध्यान रखना है और कुछ नहीं, हटा दो। सर्कुलर इकोनॉमी बेसिक कॉन्सेप्ट पता होता है कि यार आप इसको रीयूज़ करो, फिर उसको रिड्यूस करो, फिर रीयूज़ करो, ठीक है, फिर रिसाइकल करो, and this is how you circular economy promote करते हैं हम, ठीक है, ताकि प्लास्टिक पोल्यूशन कम से कम हो। बाकी कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं, बेसिक चीज़ है, देख लिया, not important, not important at all. Land degradation क्या मतलब होता है, देखो था रियो समिट में तीन आया था, यूएन एफ ट्रिपल सी आया था, यूएन सी बी डी आया था और यूएन सी सी डी आया था। लैंड डिग्रेडेशन मतलब क्या कि डेजर्टिफिकेशन हो गया, लैंड में मॉइस्चर कम हो गया, लैंड का फर्टिलिटी कम हो गया, these things are done in the land degradation, ठीक है, right, okay. Data is not important. ये लीगली बाइंडिंग फ्रेमवर्क है, दुनिया में एक ही फ्रेमवर्क है जो डेजर्टिफिकेशन को कॉम्बैट करता है, कौन है, यूएनसीसीडी, ठीक है। इंडिया में कौन मेजर इसको मॉनिटर करता है, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट, ऑब्वियसली वही करेगा ना, ठीक है। Sand storm not important. Aravalli green wall है, मतलब कि ये लोग अरावली में ना, अरावली में डेजर्टिफिकेशन हो रहा है तो यहाँ पे ये लोग पेड़ वेड़ लगाएंगे, पेड़ लगा के, पेड़ लगा के ये लोग यहाँ पे ग्रीन वॉल बनाएंगे ताकि यहाँ पे डेजर्टिफिकेशन क्या होता है कम हो जाए। It is done on the great green wall of Africa, यहाँ पर भी ये लोग वही कर, सूडान के पास ये लोग वही काम कर रहे हैं, ओके। ग्राउंड लेवल ओजोन, मैंने बताया था ना आपको, ट्रोपोस्फेयर में ओजोन होता है, ठीक है। It is a pollutant, secondary pollutant. Secondary का मतलब क्या है कि जो दो प्राइमरी पोल्यूटेंट मिलकर इसको बनाएंगे, that is also secondary pollutant. दो प्राइमरी पोल्यूटेंट कौन कौन से होंगे, नाइट्रोजन ऑक्साइड, मतलब नाइट्रोजन ऑक्साइड मिलेगा और वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड मिलेगा, और ये लोग मिलकर क्या बनाएंगे, will make ozone, ठीक है, बात करेंगे लेक्चर में अपने, ठीक है, आराम से। अभी इतना देख लो, इतना काम के लिए कि ये ट्रोपोस्फेयर में होता है, it's a bad ozone, right. अब देखो champions of the earth award UNEP देता है, ये ध्यान रख लेना, इंडिया को अवार्ड नहीं मिला है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख लेना इसको। ओके, इंडिया को अवार्ड नहीं मिला है, नॉट इंपॉर्टेंट। एंडोसल्फान क्या है, it's a kind of pesticide है, ठीक है। रोटरडैम के अंदर में ये मेंशनड है, लिस्टेड है, ठीक है। पीआईसी होता है प्रायर इन्फॉर्म्ड कंसेंट की, जैसे क्या होता है रोटरडैम में क्या होता है कि अगर कोई ऐसे केमिकल को आप डील कर रहे हो, ठीक है, एक कंट्री से दूसरे कंट्री में लेकर जा रहे हो, ठीक है, और वो इस लिस्ट में रोटरडैम कन्वेंशन के लिस्ट में दिया हुआ है, तो आपको प्रायर इन्फॉर्म कंसेंट देना पड़ेगा। जिस कंट्री में आप इंपोर्ट कर रहे हो ना उसको, उसको आपको पहले इन्फॉर्म करना पड़ेगा, देखो भैया हमारे केमिकल है and this is listed under Rotterdam convention, तो अगर आप कंसेंट दोगे तभी हम आपके यहाँ शिप कर पाएंगे उसको, ठीक है। Stockholm is talking about the POP, persistent organic pollutant, इसके बारे में will talk about in the video, pollution वाले वीडियो में सब कुछ कवर हो जाएगा। Do you think, do you see कि इसका फोर्टी परसेंट तो वही, थर्टी टू फोर्टी परसेंट तो पोल्यूशन सही है, ठीक है। स्टॉकहोम क्या कहता है कि परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पोल्यूटेंट मतलब कि ऐसे पोल्यूटेंट जो कि परसिस्टेंटली ENVIRONMENT में एग्जिस्ट करते हैं, they are forever chemicals, इसको फॉर एवर केमिकल्स भी हम लोग कहते हैं क्योंकि हमेशा एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है, ये डिकम्पोज नहीं होते। Okay, endosulfan is one of them. Petroleum और पेटकोक एग्जाम में पूछेगा कि इसमें कार्बन सब ज़्यादा होता है, कार्बन रिच होता है ये, ठीक है, उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इसके लिए, ये सब उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ग्रेट पैसिफिक गार्बेज पैच मतलब कि गार्बेज पैच दिख रहा है कि पैच बना हुआ है, इट्स अ गायर। गायर का मतलब है कि जैसे ओशन करंट इस तरीके से है ना, ये एक सर्कुलर मोशन में आते हैं, सो दे मेक इस टाइप ऑफ गायर, ठीक है, this is what it is, important. E waste management rule, extended producer responsibility है, पूछा एग्जाम में कि इसमें एप्लीकेबल है कि नहीं, बिल्कुल एप्लीकेबल है, सारे पर, सारे वेस्ट मैनेजमेंट रूल में एप्लीकेबल होता है। ईपीआर का मतलब बेसिकली क्या होता है ना कि देखो इट इज़ नॉट, जैसे आप प्रोड्यूसर हो, ठीक है, आपने प्रोड्यूस करके दे दिया, तो ऐसा नहीं कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे खत्म हो गई, योर रिस्पॉन्सिबिलिटी इज ओनली एक्सटेंडेड कि आपने प्रोड्यूस किया, फिर आपके आगे की सप्लाई चेन में भी जैसे आप डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो, फिर उसको कलेक्शन का रिस्पॉन्सिबिलिटी भी प्रोड्यूसर के पास ही आएगा, ठीक है, वेस्ट का। ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, बिल्कुल नहीं है। मीनामाटा कन्वेंशन अगेन आपके स्टैटिक का पार्ट है। मीनामाटा मतलब कि मरकरी पोल्यूशन से मीनामाटा डिजीज हुआ था जापान में, उसके लिए कन्वेंशन बनाया गया Minamata convention, right. Okay, global binding treaty है, ओके, इंडिया ने रेटिफाई किया हुआ है इसको, बस इसमें इतना डिजीज याद नहीं रखना, डॉक्टर नहीं है हम लोग, राइट, ये सब not important. Basel convention, Rotterdam convention, ये सब हमने देख लिया है, ऑलरेडी कवर किया हुआ है। पीआईसी देख लिया, प्रायर इन्फॉर्म कंसेंट पहले ही देखा था हमने, ठीक है, नॉट इंपॉर्टेंट। सो यहाँ तक हमने पोल्यूशन कवर कर लिया है। बायोडाइवर्सिटी हम लोग नेक्स्ट सेक्शन में कवर करेंगे, ओके। टिल देन इसको रिवाइज करो, जितना बताया उसको करो। Trust me, this will be sufficient for you. Do not overdo it, do not overdo it, I am repeating it. The key is to read less and revise it more and more. जितना किया उसको बार बार रिवाइज कर लो, एंड ट्रस्ट मी, बनना होगा तो सबसे बन जाएगा, नहीं बनना होगा तो किसी से नहीं बनेगा। Okay, so I wish you all luck and see you in the next video. Bye.
All right, so we are talking about the biodiversity now. देखो बायोडाइवर्सिटी का मतलब क्या है? बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, कि बायोलॉजी मतलब बायोलॉजिकल मतलब कि आपके फ्लोरा हो जाएगा मतलब इसका प्लांट, और फ्लोना हो जाएगा आपका एनिमल, ठीक है। तो इनमें जो डाइवर्सिटी है उसको बायोडाइवर्सिटी बोलेंगे, ठीक है। अब इसमें पहला न्यूज़ जो आपका यहाँ पे क्या है कि ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क फंड, ठीक है। ये फंड जो है, अब आपसे एग्जाम में क्या एमसीक्यू बनेगा, आपसे ये पूछ सकता है कि ये जो फंड है ना, ये इसका किसके बारे में पूछ लेगा, कहाँ है, किसका इनिशिएटिव है, बोल देगा आपसे कि, कि ग्लोबल सॉरी आपसे बोल देगा कि ग्लोबल Environment फैसिलिटी का इनिशिएटिव है क्या, या यूएनईपी का इनिशिएटिव है क्या, या आपसे बोल देगा कि, अ, वर्ल्ड बैंक का इनिशिएटिव है क्या। नहीं, आपको याद रखना है कि no, it's an initiative of, initiative of what, it's an initiative of UN, it's an initiative of UNCBD, United Nation Convention for Biodiversity. इसका जो कॉप हुआ था, इसका जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हुआ था last year, that was your Kunming Montreal global biodiversity framework, ये स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। इसमें कहा गया फिर कि एक फंड भी हम दे देते हैं, इसी फ्रेमवर्क का फंड दे देते हैं जो कि इन सारे एक्टिविटीज़ को फंड करेगा। अब इसको फंड करता कौन है? वर्ल्ड बैंक करता है, ठीक है, याद रहेगा, वर्ल्ड बैंक करता है, ठीक है। अब Kunming Montreal global biodiversity framework के बारे में देखो, 2022 में बताया था मैंने, हुआ था मॉन्ट्रियल में हुआ था, मॉन्ट्रियल में हुआ था, ठीक है। आईची बायोडाइवर्सिटी टारगेट्स को इन्होंने रिप्लेस कर दिया था, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। अब ये सब देखो आपको थोड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, मेरे बायोडाइवर्सिटी के लेक्चर है, मैंने इसको पूरा पूरा टाइमलाइन वे में कवर किया हुआ है, तो उसके लिए टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अभी सिर्फ इतना देख लो, अभी क्या देखना है इसके लिए, पीटी से क्या देखना है कि ग्लोबल डाइवर्सिटी फ्रेमवर्क है, ठीक है, ये कनमिंग मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में है और वर्ल्ड बैंक इसको स्पॉन्सर करता है, ठीक है। और कहाँ आया था, तो कनमिंग मॉन्ट्रियल फ्रेमवर्क जो कि मॉन्ट्रियल में कॉप 15 हुआ था 2022 में, उसमें आया था, ठीक है। इसने किसको रिप्लेस किया, आईची बायोडाइवर्सिटी टारगेट को किया है। देखो क्या है कि बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए ये लोग कुछ ना कुछ टारगेट बनाते हैं, हर साल आते हैं, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज से मिलते हैं। सिमिलरली जैसे कि ये conference of parties U N F triple C की होती है क्लाइमेट चेंज को रोकने के लिए, उसी तरीके से ये लोग कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, ये सारी पार्टी जो है ये कॉन्फ्रेंस से मिलती है आपके बायोडाइवर्सिटी के लिए, ठीक है। तो ये दो, दो चीज़ों के लिए मिलती है, एक तो आपके बायोडाइवर्सिटी के लिए मिलेंगी, एक आपके क्लाइमेट चेंज के लिए मिलेंगी। इसमें जो मिलेंगी इसको बोलेंगे यूएन, यूएनसीबीडी, इसमें जो मिलेगा उसको बोलेंगे यूएन एफ ट्रिपल सी, इसके अंदर मिलती है, ठीक है, इसकी एजी से मिलती है। दोनों के अंदर में फिर क्या होगा, ये लोग मिलेंगे तो उसको बोलेंगे कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, ठीक है। अब सिमिलरली बायोडाइवर्सिटी वाले के लिए जो मिलती थी तो कॉप 15 इसका हुआ था मॉन्ट्रियल में, जिस तरीके से हमारा कॉप 28 अभी हुआ है आपके दुबई में, समझ रहे हो, इसके पहले वाला आर्टिकल मैंने पढ़ा था, ठीक है। तो वो क्लाइमेट चेंज के लिए था और ये किसके लिए है, बायोडाइवर्सिटी के लिए। तीनों के तीनों किसमें आए थे, रियो 1992 में बना, बना था तीनों का तीनों, कि अगर क्लाइमेट चेंज के लिए यूएन एफ ट्रिपल सी बन गया क्लाइमेट चेंज को देखने के लिए, और बायोडाइवर्सिटी के लिए यूएनसीबीडी बन गया, United Nation Convention for the Biodiversity, ठीक है। और फिर डेजर्टिफिकेशन के लिए यूएनसीसीडी बन गया। यहाँ तक क्लियर है, ओके। लीगली बाइंडिंग नहीं है, सिर्फ टारगेट दिया है इन्होंने कि क्या क्या करना है। देखो थर्टी इंटू थर्टी डील आपसे पूछ सकता है एग्जाम में कि क्या है, मतलब क्या है कि 30% लैंड और वाटर सबका ना क्या करना है आपको, 30% को 2030 तक में आपको उसको क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है, प्रोटेक्शन में लेकर आना है। बस इतना जनरल सा है। बाकी ये सारे के सारे these are very general and positive, तो इसको एक बार फिर गो थ्रू कर लो, पढ़ने रटने की कोई समझने की ये सब कुछ करने की जरूरत नहीं है। ओके, अब यहाँ जाओ, G E F, it's an evergreen perennial topic, ठीक है। अगेन ये स्टेटिक में आपके कवर होता है, ये स्टेटिक में आपके कवर होता है। Okay, G E F global environment facility. अब ये क्या है, मल्टीलेटरल Environment का फंड है, मतलब कि ऐसा फंड है जो कि इन्वायरमेंटल बहुत सारी एक्टिविटीज को क्या करता है, फंड करता है। यहाँ तक क्लियर है? मतलब कि U N C C D, U N C B D को जो पैसा चाहिए होता है वो कौन देता है, ग्लोबल Environment फैसिलिटी देती है। अब इस फैसिलिटी को एस्टैब्लिश किसने किया, क्या है, इसके बारे में कुछ की इन्फॉर्मेशन देख लो। देखो ये NOTES में बता रहा हूँ ना, ये मेरा खुद का NOTES है, ये अभी नहीं बनाया मैंने, लास्ट ईयर बनाया होता है, ठीक है। तो इसी तरीके से मैं अपने NOTES के थ्रू आपको जो है पढ़ाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। अब देखो जी एफ के बारे में ये बेसिक चीज़ें जो बता रहा है ये पहले से मैं NOTES में लिखी हुई है। अब देखो NOTES के थ्रू पढ़ते हैं। जी एफ ग्लोबल Environment फैसिलिटी, ये वही वाली फैसिलिटी है जो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं, ये वाली फैसिलिटी, राइट। अब देखो क्या है कि world bank, UNDP and UNEP. अब इसको स्पॉन्सर कौन करता है, मतलब कौन इसका हेड है, वर्ल्ड बैंक, यूएनडीपी और यूएनईपी, तीन लोग करते हैं इसको। पहली चीज़। सेकंड चीज़ कब बनाया गया, तो 1982 बनाया गया, डेट याद रखने की जरूरत नहीं है, बट एक रफ आइडिया आपको लगे कि कब का है ये, ये तभी का है। डोंट यू थिंक कि ये जब रियो समिट हमने किया था, जब U N C C D C B D लेकर हम लोग आए थे, तो उसको फंड चाहिए होगा, तो उसको फंड देने के लिए हमने जी एफ को लाया, फंड मोबिलाइजेशन के लिए हमने जी एफ को स्टैब्लिश करा। किसने फंड सबसे ज़्यादा कौन देता है, डब्ल्यू वर्ल्ड बैंक देगा, यूएनडीपी देगा, ठीक है, यूएनईपी देगा, क्लियर है। अच्छा, फंड देता किसको है ये, ठीक है, तो फंड टू हुम, ठीक, किसको फंड देता है ये, तो देखो इन सबको फंड देगा, U N C F C C को देगा, U N C C D को देगा, U N C B D को देगा। देखो नाइनटीन नाइन्टी टू में बनाया गया था तो फंड देना होगा, इसी को फंड देने के लिए तो बनाया था, बट इसके अलावा लिमिटेड नहीं है, और लोगों को भी फंड देता है, स्टॉकहोम और मिनामाटा को भी फंड देता है, ये पांच लोगों को फंड देता है, ये ध्यान रखना है। उसके अलावा अनक्लॉज और मार्पोल को भी ये फंड देता है। अनक्लॉज क्या है, United Nation Convention on the Law of the Sea, ठीक है, पता है आपको, पता है सबको क्या होता है ये, राइट, कि जो सी पे, ओपन सी पे जो लॉ बनते हैं, टेरिटोरियल वाटर्स क्या है, ओपन वाटर्स क्या है, वो सब इस पर बनता है, ठीक है, अनक्लॉज। तो इस पर भी जो फंड चाहिए होता है कौन देता है, आपका जी एफ देता है। मार्पोल क्या है, मार्पोल मतलब कि पोल्यूशन फ्रॉम द शिप, ठीक है, मरीन पोल्यूशन, मार्पोल मतलब मरीन, मरीन पोल्यूशन, कि जो शिप से ऑयल निकलता है, ऑयल स्पिल हो जाता है, जो भी चीज़ें होती हैं, उससे जो ओशन है पोल्यूशन होता है सी में, उसको देखने वाली बॉडी कौन है, मार्पोल है। तो इसको भी जो फंड चाहिए होगा कौन देगा, जी एफ देगा, ठीक है। Multilateral only fund operating on all aspects of environment, India इसका मेंबर है, ऑब्वियसली इतनी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन का इंडिया, अगर मान लो मैंने पढ़ाया भी नहीं होता आपको, ठीक है। कॉमन सेंस क्या कहता है कि इतना इंपॉर्टेंट है, 92 से है, वर्ल्ड बैंक, यूएनडीपी सब है, इतने सारे इंपॉर्टेंट चीज़ों को जब यूएनएफसीसी का इंडिया पार्ट है, इसका पार्ट है, इसका पार्ट है, इसका पार्ट है, इसका पार्ट है, इन सबको फंड यही दे रहा है, तो क्या इंडिया इसका पार्ट नहीं होगा? कॉमन सेंस जाके will go with the option कि हाँ इंडिया पार्ट होगा, ठीक है, क्लियर है।
उसके अलावा small climate, special climate change fund, climate change के लिए एक फंड ध्यान रखना, ये भी कौन देता है, इसमें आता है। लीस्ट डेवलपमेंट कंट्री फंड, आपका एमसीक्यू यहाँ से बन सकता है कि आपसे बोलेगा ये जो स्पेशल अकाउंट ये फंड है इसको कौन मैनेज करता है या किसका फंड है, या फिर LD least development countries fund है इसको कौन मैनेज करता है, तो इसको ये मैनेज कौन करता है, वर्ल्ड बैंक और आपका कौन करता है, ग्लोबल ENVIRONMENT फैसिलिटी, ये मोबिलाइज करता है, इन लोगों को ये फंड देता है। क्लियर है यहाँ तक? आगे बढ़ते हैं। हाँ, डॉल्फिन का न्यूज़ यहाँ पे आया हुआ था। डॉल्फिन देखो ये न्यूज़ कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, इतने सारी कुछ फालतू चीज़ें, ठीक है, बट डॉल्फिन हमारा क्या है, स्टेटिक टॉपिक है। जब हम स्पीशीज़ में आपको पढ़ाऊंगा, जब यहाँ पे मैं आपको स्पीशीज़ पढ़ाऊंगा, एक मिनट, हाँ, जब मैं आपको यहाँ पे स्पीशीज़ पढ़ाऊंगा तो इसमें मैं डॉल्फिन आपको कवर कराऊंगा। ऐसे कुछ स्पीशीज़ है, फ्लैगशिप स्पीशीज़ है, जिसमें से डॉल्फिन आपका एक है, तो डॉल्फिन मैं कवर कराऊंगा। अभी देखो इंडिया में तीन जगह में आपको डॉल्फिन मिलेगी आपको, ठीक है। एक बिहार वाले रीजन में मिलता है आपको, ठीक है, ये इंडस वाले रीजन में एक डॉल्फिन मिलेगा, और एक आपकी इरावाडी इस बे ऑफ बंगाल वाले रीजन में डॉल्फिन मिलेगी, ठीक है। इसमें आपको फ्रेश वाटर डॉल्फिन है, ठीक है, इरावाडी डॉल्फिन है और गैंजेटिक डॉल्फिन है। तो गैंजेटिक डॉल्फिन आपकी इस गैंजेटिक वैली में मिलेगी, यहाँ मिलेगी गैंजेटिक डॉल्फिन आपको यहाँ मिलेगी। फ्रेश वाटर जो डॉल्फिन है आपकी इंडस वाली डॉल्फिन यहाँ मिलेगी, और इरावाडी डॉल्फिन जो ब्रैकिश वाटर की जो डॉल्फिन है वो आपको इरावाडी वाला यहाँ पे बे ऑफ बंगाल वाले रीजन में मिलेगी, ठीक है। ये इरावाडी रिवर आपके यहाँ से आती है, साउथ ईस्ट एशिया से आती है। क्लियर हो गया यहाँ तक, डॉल्फिन के बारे में देख लिया। अब देखो प्रोटेक्शन ऑन, अगेन ये आपका एक kind of I can say कि स्टेटिक टॉपिक है कि plant varieties and farmers right को प्रोटेक्ट करने के लिए आपका ये एक क्या है कि राइट्स एक्ट है इंडिया में है, ठीक है। अब देखो आईपीआर ट्रिप्स के बारे में सबको पता है, ठीक है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट आईपीआर के बारे में बात करता है ट्रिप्स एग्रीमेंट। इसके अंतर्गत हमने एक लॉ बना दिया कि अब प्लांट वैरायटीज है, फार्मर का वैरायटीज मान लिया कि कोई नया प्लांट जेनेटिक रिसोर्स आया। अब प्लांट जेनेटिक रिसोर्स का मतलब क्या मान लिया कि सीड। जेनेटिक रिसोर्स क्या होता है आपका, प्लांट के लिए सीड होता है जिसमें जेनेटिक इन्फॉर्मेशन फीड है, मतलब न्यूक्लियस कहाँ है, तो न्यूक्लियस प्लांट का कहाँ होता है, सीड में होता है। तो बेसिकली जब भी आपको प्लांट जेनेटिक रिसोर्स के बारे में बोल रहा है मतलब आपको सीड समझना है, ठीक है। तो अब यहाँ पे दो लोग होते हैं, सीड से रिलेटेड दो चीज़ें होती हैं, एक होते हैं ब्रीडर, ब्रीडर्स, एक होते हैं फार्मर्स। अब जेनेटिक रिसोर्स मतलब क्या है, सीड हो गया आपका, ठीक है। मैं इसको अच्छे से बनाता हूँ, एक मिनट, हाँ, ठीक है। आपका यहाँ पे एक, आपको यहाँ पे सीड हो गया, ठीक है। अब जेनेटिक रिसोर्स का मतलब क्या हुआ, सीड। अब सीड के से दो लोग यहाँ पे आएंगे, दो स्टेक होल्डर्स हैं, एक आपके ब्रीडर्स हैं जो सीड को ब्रीड करते हैं, जैसे मान लिया कि कंपनी हुई या फिर कोई इंडिविजुअल ब्रीड कर रहा है उसको वो हुआ। दूसरा फार्मर जो सीड को लेके क्या कर रहा है, फार्मिंग करता है। तो इन दोनों के कुछ ना कुछ राइट्स होते हैं, तो इनके राइट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए, जैसे मान लिया कि इनको हम पेटेंट वगैरह टाइप का कोई राइट दें, इसको प्रोटेक्ट करने के लिए जो हमने लॉ लाया हुआ है वो ये लॉ लाया है। इस लॉ को हमने इंस्पिरेशन कहाँ से लिया, ट्रिप्स एग्रीमेंट से इसका इंस्पिरेशन लिया हुआ है, ठीक है। इतनी बात यहाँ तक क्लियर हुई आपको।
इसको एग्जाम के लिए इतना याद रखना है आपको, ठीक है। ओके, उसके अलावा अब यहाँ पे ध्यान रखो, एक चीज़ बताता हूँ मैं आपको। हम्म, ये सब देखो, ये सब फालतू है, ध्यान नहीं रखो, ये सब इतना, इतना माइनर डिटेल्स इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम के लिए, ठीक है। अब देखो ये पीरियड दिया हुआ है तो कुछ लोग आपको याद करने के लिए बोलेंगे, टेम्पटेशन मुझे भी होती है, डर लगता है तो डर से लोग याद करने लगते हैं। तो अगर मैं होता तो मैं थोड़ा रिस्क लेने वाला आदमी हूँ, तो I would take risk and I would just skip it, क्योंकि इतना डिटेल में एग्जाम तक मुझे पता है कि आई कैन नॉट कैरी इट, ठीक है। ओके, नाउ कम हियर, क्योंकि आपको अल्टीमेटली सिलेक्शन करना पड़ेगा, आपको you have to take some calculated risk, आपको ये कैलकुलेशन करके ultimately do what you have to take risk, because in the end this exam he risk है आपका ये। यू अज्यूम कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा फर्स्ट में, सेकंड में, थर्ड में, फोर्थ में, बट ज़रूरी नहीं कि हो जाए। Statistically it's very unlikely, right. तो पूरा का पूरा एग्जाम रिस्क है, रिस्क हर जगह है, इसलिए आपको रिस्क लेना पड़ेगा। अब देखो इसमें राइट कौन कौन से आते हैं, टॉपिक पे आता है, ब्रीडर्स के राइट है, रिसर्चर के राइट है, फार्मर के राइट है। यहाँ से आपका एमसीक्यू बनेगा, पूछेंगे कौन कौन से राइट्स कवर्ड हैं इस वाले एक्ट में, ये जो आपका, अ, पीवीएफआर एक्ट है इसमें कौन कौन से राइट्स कवर्ड है, बोलेगा breeders and farmers rights only, researchers rights are not covered. तो ये दोनों आएगा तो नहीं, आपको देखना है कि तीनों rights, three rights are covered, ठीक है। यहाँ से आपका एक पोटेंशियल एमसीक्यू बन सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाओ, अगेन सेम टॉपिक रिलेटेड है कि प्लांट जेनेटिक रिसोर्स। अब मैंने बताया था आपको कि प्लांट जेनेटिक रिसोर्स जब भी बोलेंगे इसका मतलब क्या समझना है अपने को, इस सीड के बारे में बात हो रही है, सीड में प्लांट का जेनेटिक मटेरियल सेव होता है, ठीक है। अब I T P G F R A मतलब क्या है कि इंटरनेशनल ट्रीटी है, समझ में आ गया, on what, on plant genetic resources for food and agriculture, ठीक है। तो मतलब कि कहीं ना कहीं एग्रीकल्चर और आपके प्लांट के जेनेटिक रिसोर्स से बात कर रहा है, ये इंटरनेशनल ट्रीटी है। और ये वाला क्या था, ये मतलब कि आपके नेशनल में आपका एक्ट जो बना हुआ है राइट्स का, मतलब दोनों बात एक ही चीज़ पे कर रहे हैं, both of them are talking about the same thing कि ये लोग they are talking about what, plant के जेनेटिक रिसोर्स मतलब सीड के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। बट ये इंटरनेशनल है और वो आपका नेशनल लॉ है, ठीक है। अब यहाँ एग्जाम के लिए क्या याद रखना है कि इसको देता कौन है, कौन इसका ये है एफ ए ओ। तो पहली चीज़ कि हु डज दैट, कौन इसका, अ, पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है, एफ ए ओ है, ठीक है। पहली चीज़ ये क्लियर हो गई आपको। सेकेंड चीज़ इज, uh, एंड एफ ए ओ क्या है, एफ ए ओ हो गया आपका, एफ ए ओ आगे पढ़ लेंगे हम लोग, इसमें दिया हुआ है। अब इस चीज़ को आपको सीड ट्रीटी भी बोलते हैं। Now this is very important, ध्यान रखना है आपको। सीड ट्रीटी पूछेगा एग्जाम में क्या होता है। देखो अब ये लोग ना, ये दो टॉपिक्स जो है आपके, इससे पहले वाला और ये दोनों, ये आपके स्टेटिक में कवर होता है। मैंने एग्रीकल्चर का क्रैश कोर्स ना मैं बना रहा हूँ, उसमें मैंने इसको कवर किया हुआ है, ठीक है। तो आप इसको देख लेना, अभी तो यहाँ समझ लो, कुछ खास चीज़ नहीं है, बस इतना देखना कि लीगली बाइंडिंग है पहली चीज़, ठीक है। और इसको सीड ट्रीटी भी बोलते हैं। सीड ट्रीटी अब बोलेगा एग्जाम में आपसे I T P G R बोल देगा और बोलेगा इसको सीड ट्रीटी बोलते हैं, नहीं बोलते, ध्यान रखना सीड ट्रीटी बोले ये बोले, बात सेम है। लीगली बाइंडिंग है, बिल्कुल है।
किस चीज़ में डील करता है? सीड ट्रीटी बोले डील किस चीज़ में करता है? तो प्लांट के जेनेटिक रिसोर्स में अक्रॉस बॉर्डर डील करता है कि एक कंट्री से दूसरे कंट्री में शिफ्ट किया सीड को तो क्या राइट का इशू होगा, किसको राइट मिलेगा, किसको पेटेंट मिलेगा, ब्ला ब्ला एंड ब्ला, ठीक है। दूसरा कि, कि ग्लोबल सीड वॉल्ट एग्जाम में पूछ सकता है आपसे कि ग्लोबल सीड वॉल्ट क्या है। So it is in स्वाल Svalbard, this is Svalbard, this is in I think Norway, ठीक है, नॉर्वे में, या नॉर्वे में, ठीक है। तो ये सीड वॉल्ट है मतलब कि जितने भी दुनिया के सीड है ना, ये आपके यहाँ पे लाके उनका सैंपल रखा हुआ है, ठीक है। ये चीज़ों की जेनेटिक मटेरियल बेसिकली सेव किया हुआ है, ठीक है। प्रिजर्वेशन ही तो करना था इसको, जेनेटिक मटेरियल को। जेनेटिक मटेरियल है क्या? सीड है, तो सीड का वॉल्ट बनाया हुआ है, जैसे हम पैसों का वॉल्ट होता है, सीड का वॉल्ट है। अब ना यहाँ पे अंडरस्टैंड वन थिंग कि इंडिया में भी ये सीड वॉल्ट है, तो आपको फाइंड करना है कि इंडिया का सीड वॉल्ट कहाँ है। मैं आपको हिंट दे देता हूँ कि it is in Jammu Kashmir and Ladakh area, तो आप इसको फाइंड आउट कर लेना। Okay, this is my question to you. Okay, अब यहाँ देखो वर्ल्ड हेरिटेज कन्वेंशन के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। इंडिया में कितने वर्ल्ड हेरिटेज कन्वेंशन है, UPSC में एमसीक्यू आपसे पूछ सकते हैं, this is an important topic, तो ये आपको एक ध्यान रखना है एग्जाम के लिए, ठीक है। ऑल राइट, केवलादेव नेशनल पार्क है, ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, कंजर्वेशन एरिया, ये कहाँ है आपके? ये उत्तराखंड में है, ये आपके राजस्थान में है। एंड फिर आपको नंदा देवी वाला आपका ये अगेन आपके आ, क्या बोलते हैं ये, सॉरी ये ग्रेट हिमालयन आपके हिमाचल में है, एंड ये आपका उत्तर, उत्तराखंड में हो गया, ठीक है। फिर काजीरंगा आपका हो गया, मानस हो गया, सुंदरबन हो गया, सुंदरबन आपके वेस्ट बंगाल में है, एंड काजीरंगा मानस आपके असम में हो गया, ठीक है। तो ये आपके कितने हो गए टोटल, और एक और वेस्टर्न घाट है, ठीक है। एक मिनट है, मेरे को मूव करना था इसको, ये सो एक वेस्टर्न घाट भी है आपका, राइट, या वेस्टर्न घाट भी है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। देखो अब मैंने अपने Prelims के लिए दो हज़ार, 2022 में इसको NOTES बनाया था, ठीक है। तो मैंने इसको लिखा हुआ है नेशनल पार्क कौन कौन से हैं, काजीरंगा है, केवलादेव है, नंदा देवी है, सुंदरबन है, ठीक है। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन कौन से हैं, मानस है, and other areas Western Ghat, Great Himalayan National Park, conservation area. तो ये मैंने पहले से बना के रखा था। अब मान लो मैंने कोई टेस्ट सीरीज लिखी, मेरे को नई इन्फॉर्मेशन मिली, तो मैं इसको एक्स्ट्रा पॉइंटर नाम का मैंने एक पेज बनाया था, कुछ पाँच सात, पाँच दस पेजेस ले लो आप ए फोर के, उसको स्टेपल कर लो और उसमें बीच में लाइन खींच दो। अब आपको टेस्ट सीरीज हो गई या कहीं से इन्फॉर्मेशन मिलेगी तो कोशिश करो कि अपने NOTES में ऐड कर लो, बट अपने NOTES में अगर ऐड ना कर पाओ आप, अगर आप नए हो तो you go what, आप इसमें लाइन खींच के यहाँ पे सारी चीज़ों को कर लो। ये मैंने 2022 वाले में किया था, ठीक है। इट इज़ रियली हेल्पफुल। देख लिया यहाँ तक हमने। अब देखो तो इसको ना इसको रटना है अपने को, ये वाला पार्ट, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है ये, ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे बढ़ते हैं। वाइल्ड लाइफ एंड कंजर्वेशन, देखो this is something which I tell you कि पीटी में सबसे इंपॉर्टेंट अगर कुछ है तो ये है आपके, क्योंकि बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी अमेंडमेंट हमने कर दिया है। देखो 2021 में जब मेरा, मैंने NOTES यहाँ लगाया नहीं है ना, नहीं लगाया, मैं दिखा दूंगा अपने NOTES में आपको बाद में, ठीक है। तो ये 2021 से बिल इंट्रोड्यूस हुआ हुआ था। हम लोग क्या चाह रहे थे कि बायोडाइवर्सिटी, बायोडाइवर्सिटी वाला अमेंडमेंट हमने क्या करा कि इसमें हमने एक्ट ले आए हम लोग, ठीक है, 2023 में जो बिल था वो एक्ट बन चुका है, ठीक है। तो ओरिजिनल एक्ट में क्या फीचर्स हैं, जो बिल में अभी हमने अमेंडमेंट करा उसमें क्या फीचर्स हैं, वो हम लोग एक बार यहाँ कंपेयर कर लेते हैं। ओरिजिनल एक्ट में क्या था, ये आपका national biodiversity authority national level पे है, स्टेट लेवल पे है, लोकल बॉडी, तीन लेवल में डिवाइड करा हुआ है कि इस बायोडाइवर्सिटी को किस तरीके से मैनेज करेंगे। देखो इंडिया में तीन सबसे फ्लैगशिप एक्ट हैं आपके, ठीक है। एक आपका है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, ठीक है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आपका हो गया। दूसरा है इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट, तीसरा है बायोडाइवर्सिटी एक्ट। तो वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने जो एक्ट बना सबसे पहले हमने उसको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट बोला। उसके बाद हमने बनाया Environment को प्रोटेक्ट करने के लिए इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट। उसके बाद सबसे लेटेस्ट बनाया 2002 में जाके बायोडाइवर्सिटी एक्ट, ठीक है। इसको लाने के पीछे इंटरनेशनल मोटिवेशन था कि स्टॉकहोम जो कॉन्फ्रेंस हुआ था 1972 में, उससे मोटिवेट हो गया हमने ये डब्ल्यू पी ए और ये अमेंडमेंट हम लोग लेकर आए थे, ठीक है। उसके बाद जो U N C C, ये U N C B D हुआ 1992 में रियो समिट, उससे मोटिवेट होकर हमने 2002 में फाइनली क्या करा, बी डी ए लाया बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए हम लोगों ने इनिशिएटिव ले रखे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हुआ? ऑलराइट, ओके, आगे बढ़ते हैं। देखो अब इसमें हुआ क्या, सिग्निफिकेंट पेपर ऊपर ऊपर से गो थ्रू कर लो इसको, देख लेना एक बार, ठीक है, उसके अलावा कुछ नहीं। अब मैं समझाना क्या चाह रहा हूँ, आप ध्यान समझना इसको। एक्चुअली हो क्या रहा है, we are trying, we are trying what, देखो क्या दो चीज़ें होती हैं बायोडाइवर्सिटी में। जैसे बायोडाइवर्सिटी है मतलब क्या, कोई भी प्लांट है, कोई भी एनिमल रिसोर्सेज है, ठीक है, उसको मान लो जंगल से हमने जो जड़ी बूटी निकाल कर हम लोग लेकर आए, ठीक है। अब किसी फार्मर ने इससे, सॉरी, किसी रिसर्चर ने क्या करा, इससे कोई दवा बना दी, मान लो इससे कुछ मेडिसिन बना दी। अब हमारी ministry of AYUSH don't you think यही काम करती है, आयुर्वेदिक मेडिसिन बनाती है, ठीक है। तो इसको ज़्यादा रिसर्च करने के लिए they need more and more plant varieties. अब they need more plant varieties तो इस पर रिस्ट्रिक्शन कम होना चाहिए ना, तो they will promote that. So that is why to promote the AYUSH ministry government क्या कर रही है, इस अमेंडमेंट बिल के through they are trying to liberalise the biodiversity act. पहले क्या था कि आपको बायोडाइवर्सिटी को कंज्यूम करने के लिए, रिसर्च करने के लिए ज़्यादा परमिशन, ज़्यादा चीज़ों की जरूरत होती थी। Now less restrictions are there, ठीक है। तो this is what we are doing. दूसरी चीज़ कि जब बायोडाइवर्सिटी मैं आपको पढ़ाऊंगा ना, तो उसमें आई विल टेल यू कि इंटरनेशनल कन्वेंशन सबसे पहले क्या हुआ था, नागोया प्रोटोकॉल हुआ था, ठीक है। अब नागोया प्रोटोकॉल का मतलब क्या है कि ये कहता है रिसोर्सेज एंड बेनिफिट शेयरिंग। जैसे मान लिया कि मेरा अगर यहाँ पे मान लो कि रिसोर्स कोई प्लांट वन है, प्लांट टू है, ठीक है, अब कोई, कोई ट्राइब, ट्राइब यहाँ पे एग्जिस्ट करता है, तो इससे, और यहाँ ट्राइब टू एग्जिस्ट करता है, तो इससे ना ये लोग मान लो इसने इसको यूज़ करे, कुछ बना लिया, तो ये इस रिसोर्स को यहाँ पे शेयर करें। सिमिलरली अगर मान लो अफ्रीका में, में कुछ डेवलपमेंट हुआ है तो वो आपके साउथ ईस्ट एशिया में शेयर हो, यूएस में हुआ है तो यहाँ पे शेयर हो, तो मतलब कि जो, जो हमारा बायोडाइवर्सिटी का रिसोर्स है उसमें रिसोर्स की शेयरिंग हो जाए, ठीक है, बायोलॉजिकल रिसोर्स क्या हो जाए, एक्सेसिबल हो जाए। देखो पहले अप्रूवल लगता था, अब अप्रूवल जो है वो अप्रूवल में यहाँ पर रिलैक्सेशन मिल गया। रजिस्टर्ड प्रैक्टिशनर को यहाँ पे ऐसे आप कुछ भी कल्टीवेट करके कर सकते हो, ठीक है। प्रायर इंटीमेशन दे दो, बस बाकी सारा काम कर लो। स्टेट बायोडाइवर्सिटी बोर्ड को आप इंटीमेशन दे दो, बाकी काम कर लो, ठीक है। दूसरा, जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स थे उसको, इसको अप्लाई करने से पहले पहले एनबीए का अप्रूवल लगता था, ठीक है। अब क्या है कि अब एक्चुअल ग्रांट जो है ना, the approval will be required before the actual grant of IPR. पहले कहते हैं कि एप्लीकेशन करने से पहले भी आप परमिशन लो, ठीक है, अप्रूवल लो। अब कह रहे हैं नहीं, एप्लीकेशन वगैरह कर दो आईपीआर लेने के लिए, आईपीआर मिलने से पहले जो है ना तब जाके आप यहाँ से अप्रूवल ले लो, ठीक है। ये हो गया, मतलब बेसिकली कहने का मतलब है कि it is trying to liberalise itself, ठीक है, ये हो गया। बाकी ये सब कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, ये मेंबर वगैरह नहीं देखना, ठीक है। बस ये ध्यान रखना है कि एनबीए का जो नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी है ना, इसका एक्सपेंशन हो गया है। तो बायोडाइवर्सिटी एक्ट के अंतर्गत मैंने बताया था कि आपको तीन लेवल पे बनाया गया था, सेंट्रल के लेवल पे, सेंटर के लेवल पे, स्टेट के लेवल पे और यहाँ पे लोकल लेवल पे। सेंट्रल लेवल पे क्या हुआ था आपका, नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी, स्टेट पे स्टेट बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी, और लोकल में क्या हुआ था, बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी। इस पे UPSC ने क्वेश्चन पूछा हुआ है बीएमसी के ऊपर, ठीक है। अब इसका क्या करा, इसका एक्सपेंशन कर दिया इसने, ठीक है। यूएनसीबीडी क्या है, fair and equitable sharing of benefit arising from genetic resources. Clear है, समझो मतलब जेनेटिक मतलब क्या है कि प्लांट सीड वीड हो गया, उससे कुछ बेनिफिट होगा तो सब में बांटो यार, ठीक है। नागोया प्रोटोकॉल यही क्या है, नागोया प्रोटोकॉल क्या है, सीबीडी के अंदर ये लोग मिले थे कॉप में, मीटिंग हुई तो एक नया चीज दिया नागोया प्रोटोकॉल, ठीक है। एक और है कार्टेजिना प्रोटोकॉल, पढ़ेंगे हम लोग इसमें। कार्टे इसमें क्या होता है, कार्टेजिना में ये कहता है बायोसेफ्टी के बारे में बात करता है। बायोसेफ्टी क्या मतलब, मान लो म्यूटेशन वगैरह ना हो, ठीक है, उसके बारे में बात करता है, ठीक है। कार्टेजिना प्रोटोकॉल में बायोसेफ्टी, ये सब हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। देखो अब यहाँ देखो, मैंने बता देना आपको कि वो जो क्या कहते हैं, हम्म, देखो मैंने कहा नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी, ये जो आपका बायोडाइवर्सिटी एक्ट है उसके अंदर में आपको ये बनाया गया नेशनल बायोडाइवर्सिटी सेंटर के लेवल पे है, स्टेट वाला स्टेट के लेवल पे है और लोकल लेवल पे बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी है। इसके अंदर जो ऑफेंसेस होते हैं वो कॉग्निजेबल होते हैं, नॉन बेलेबल होते हैं, ये ध्यान रखना है, पीवाईक्यू यहाँ से बनेगा। एनजीटी जो बनाया गया था वो आपके आ, इसके सेटल इशू को सेटल करने के लिए एनजीटी देखता है इसके इशू को, ठीक है। अब देखो यहाँ पे 2021 में अमेंडमेंट बिल आया हुआ था, अब ये फाइनल एक्ट बना है 2023, सॉरी यहाँ पे कहाँ गया, कहाँ गया यार, यहाँ पे अब 2023 में जाके एक्ट बना है। और ये, ये बिल कब आया था, बिल देखो मेरे NOTES में 2021 से मेरे NOTES में, ठीक है। देखो to relax the constraint of, of the use of biological resources to promote R and D and F D I India में आयुष सेक्टर में आए। This will also impact the Nagoya protocol, ठीक है, नागोया प्रोटोकॉल पे ये इम्पैक्ट डालेगा, ठीक है। ऑब्वियसली नागोया प्रोटोकॉल क्या कहता है कि इक्विटेबल रिसोर्स शेयरिंग हो। अब इक्विटेबल रिसोर्स शेयरिंग तो यहाँ पे नहीं होगा ना, Do you understand कि अगर हम अपने लोगों को रिलैक्सेशन दे देंगे तो इक्विटेबल कहाँ हुआ, बाहर के लोगों के साथ इक्विटेबल कहाँ हुआ? ये तो ग्लोबल है ना, समझ रहे हो, ग्लोबल रिसोर्स शेयरिंग। और इंडिया में हम क्या चाह रहे हैं कि इंडिया वाले को ज़्यादा प्रमोशन हो जाए, आयुष को ज़्यादा प्रमोशन हो जाए, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। अब देखो 2023 में ही अमेंडमेंट एक्ट आया था, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में हमने अमेंडमेंट कर दिया था, ठीक है। इसमें अमेंडमेंट करा हमने, क्या करा कि पहले छः शेड्यूल थे, अब हमने क्या चार शेड्यूल में कन्वर्ट कर दिया। वर्मिन का सेक्शन था शेड्यूल में, वर्मिन का सेक्शन हमने शेड्यूल से हटा दिया। चेंजेस कर रहे थे हमने, लास्ट ईयर Prelims के लिए इंपॉर्टेंट था, इस साल मोस्ट लाइकली नहीं आएगा, बट फिर मैं कवर कर दूंगा अपने एक्ट वाले में, एक्ट वाले सेक्शन में मैं यहाँ से कहाँ के एक्ट पॉलिसीज वाले में मैं कवर कर दूंगा डिटेल में, ठीक है। ओके, अभी फिलहाल देख लो कि छः से चार सेक्शंस हो गए, वर्मिन का सेक्शन हटा दिया है, और जो साइट्स में एनिमल इंक्लूड है वो पूछेगा एग्जाम में आपसे कि साइट वाला किस शेड्यूल में है, तो साइट में जो स्पेसिमेन है वो हमारे शेड्यूल फोर में मेंशनड है, ठीक है, ये हो गया। अब देखो tiger conservation in India, India में टाइगर प्रोजेक्ट टाइगर सबको पता है। अब प्रोजेक्ट टाइगर किसके अंतर्गत आता है, तो ये नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी इसको देखती है। अब ये एनटीसी देखो लिंक, लिंकेज करते हुए चलो, ठीक है, फ्लो चार्ट में कि नेशनल देखो पहला क्या कि टाइगर प्रोजेक्ट टाइगर चलाया, टाइगर, टाइगर कंजर्वेशन करना है उसके लिए प्रोजेक्ट टाइगर बनाया। प्रोजेक्ट टाइगर को कौन देखता है, एनटीसीए देखता है। एनटीसीए को बनाया कैसे गया, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर बनाया गया। ये क्या था भाई, तो इसको कैसे बनाया गया, इसको बनाया गया था स्टॉकहोम से मोटिवेट होकर बनाया गया था, ठीक है। अब इससे पावर लेके बहुत सारी चीज़ें बनाई गई, national board for wild life बनाया गया, ठीक है, सेंट्रल जू अथॉरिटी बनाया गया, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी बनाया गया, 2005 में बनाया गया, ठीक है। अब ध्यान रखना एग्जाम के लिए, चेयरमैन इसके Environment मिनिस्टर है, ठीक है। एक मैं ट्रिक बताता हूँ आपको कि जितने भी बॉडीज हैं, national board of wildlife, central zoo authority, national tiger conservation authority, ठीक है, इन सब के जो चेयरमैन हैं वो आपके Environment मिनिस्टर है सेंट्रल, ठीक है, but except for one national board for wildlife. This is very very important. National board of wildlife जो है इस एपेक्स बॉडी है Environment नेशनल, अ, पार्क्स के लिए, प्रोटेक्टेड एरियाज के लिए, ठीक है, वाइल्ड लाइफ के लिए। अब इसके चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर है, बस इतना ध्यान रखना। बाकी सबके कौन है, Environment मिनिस्टर। इसके भी Environment मिनिस्टर है, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के भी Environment मिनिस्टर है। क्लियर हो गया यहाँ तक। पीवाईक्यू आया है, एम स्ट्राइप्स क्या है, न्यूज में देखा गया, एम स्ट्राइप्स नाम से भी लग रहा है, स्ट्राइप किसमें होता है, टाइगर में होता है, ठीक है। टाइगर के बारे में कुछ चीज़ देख लो कि की स्टोन स्पीशीज है, जब मैं स्पीशीज आपको यहाँ पे पढ़ाऊंगा तो आई टेल यू कि की स्टोन स्पीशीज क्या होता है। अभी देख लो फिर भी आप, वैसे स्पीशीज जिनका Environment इकोसिस्टम के लिए सर्वाइवल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उनको हम इको, उनको हम की स्टोन स्पीशीज कहते हैं कि अगर इनको मार दिया जाए, इनका एक्सटिंक्शन हो गया, तो बाकी सारा का सारा इकोसिस्टम जो है वो आपका वो डिस्टर्ब हो जाएगा, राइट। अब और क्या एग्जाम में एमसीक्यू आएगा, टी एक्स टू हो जाएगा, न्यूज़ में है वो किस चीज़ से रिलेटेड है, T X two Saint Petersburg declaration, ये सब के सब किस चीज़ को है, टाइगर के रिजर्वेशन, टाइगर कंजर्वेशन के लिए है, ठीक है। These are for the tiger conservation, ठीक है, इंटरनेशनल ग्लोबल मेजर्स है।
स्टेप्स हैं। ओके, एम स्ट्राइप्स बता दिया मैंने क्या है, ठीक है। डिटेल नहीं देखो यार, देख लो एम स्ट्राइप्स क्या है। मॉनिटरिंग फॉर टाइगर में intensive protection, ecological, global GPS लगा दिया है, रिमोट सेंसिंग कर रहे हैं, जीपीएस लगा दिया ताकि हम टाइगर को मेजर कर सकें, मतलब उसके, अ, क्या कहते हैं, अ, मॉनिटर कर सकें, राइट। अब देखो इंपॉर्टेंट क्या है, एमसीक्यू यहाँ से बनेगा, एमसीक्यू कहाँ से बनेगा वो देखो, एक यहाँ से बनेगा, एक यहाँ से बनेगा। कैसे बनेगा, आपसे पूछेंगे कि state with highest number of tigers, ठीक है। अब फिर पूछेगा कि कौन सा रिजर्व सबसे हाईएस्ट टाइगर पॉपुलेशन है, तो बस इतना याद रखो जिम कॉर्बेट सबसे ज़्यादा है, और किस स्टेट में सबसे ज़्यादा है तो महारा-, मध्य प्रदेश में। इतना बस याद रखना है आपको, क्लियर है, ठीक है। और ये सब देख लो एक बार, ऑर्डर, ऑर्डर तो नहीं पूछेगा आपसे, but Madhya Pradesh has highest number of tigers in India, ये ध्यान रखना है। And which tiger reserve has the highest number of tigers, Jim Corbett, ठीक है, ये हो गया, बस इतना देख लो, बाकी फाइनल डिटेल्स याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये लोएस्ट नंबर ऑफ टाइगर ये सब फालतू चीज़ें नहीं देखो, हो गया, इसको हटाओ, आगे बढ़ते हैं। आप देखो दूसरे टाइगर रिजर्व नया डिक्लेयर जो होगा वो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। ये एक नया टाइगर रिजर्व डिक्लेयर हुआ है ये वाला, तो ये राजस्थान में ध्यान रखना पहली चीज़। दूसरा कि टाइगर रिजर्व डिक्लेयर करने का प्रोसेस क्या है, क्यूरोसिटी आती है दिमाग में ना कि क्या प्रोसेस होगा इसका, UPSC ये चाहती है आपसे कि दिमाग में क्यूरोसिटी आए कि यार कैसे हुआ। तो इसको हमने कैसे किया, वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व, ठीक है, कहाँ पे है ये, सॉरी, अ, धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व कहाँ पे, राजस्थान में। अभी रिसेंटली और कौन सा हुआ, वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व, ये भी रिसेंटली मध्य प्रदेश में किया गया है। अभी करता कौन है, notified by notification state government करती है, एडवाइस एनटीसीए, एनटीसीए आएगा, एनटीसीए बोलेगा भैया देखो आपके यहाँ ये वाला, इसको आप टाइगर रिजर्व डिक्लेयर कर दो। तो इसके रिक-, फाइनल रिकमेंडेशन देने पे स्टेट गवर्नमेंट सिर्फ नाम मात्र उसको डिक्लेयर कर देगी, बट मेन काम किसका है, मेन काम आपके एनटीसीए का है। और एनटीसीए क्या था, देखो फिर डब्ल्यूपीए के अंदर बनाया गया था इसको, 2005 में बनाया गया था। Who is the head of NTCA, environment minister. Clear हो गया यहाँ तक, ठीक है। अब देखो धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व, इस पे आप देख लो एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। राजस्थान में है तो राजस्थान से और कितने टाइगर रिजर्व है वो देख लो। रणथंभौर है, Sariska tiger reserve, Mukundra hills tiger reserve and Ramdhar, ये लास्ट ईयर बनाया गया था, रामगढ़ विषधारी, ठीक है। तो ये राजस्थान से अब कितने हो गए, 1 2 3 और ये 4 और ये 5, टोटल 5 टाइगर रिजर्व हो गए राजस्थान में, ठीक है। चंबल रिवर फ्लो करती है राजस्थान में, चंबल रिवर है, फ्लो करती है यहाँ से। ट्रॉपिकल ड्राई डिसिडुअस है, कॉमन सेंस लगाओ कि टाइगर जहाँ पर रहेगा वहाँ घास होना चाहिए, क्योंकि घास पे फीड करेगा डियर, सांबर, चीतल और उसको खाएगा टाइगर, इसलिए तो ट्रॉपिकल ड्राई डिसिडुअस फॉरेस्ट में होना चाहिए। क्लियर है यहाँ तक? सांबर चीतल इसमें मिलेगा, इसको याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बाकी ये सब स्किप करो, आगे बढ़ो। देखो क्या कह रहा है कि I T C H P has launched call for concept notes for phase four the programme. अरे यार ये तो आर एन डी कर रहा है, कुछ भी कर सकता है, सब थोड़ी पढ़ते बैठेंगे, ठीक है।
अब देखो ग्लोबल टाइगर रिकवरी प्रोग्राम है, कह रहे हैं ओवरऑल 60% टाइगर पॉपुलेशन इंक्रीज देखा गया, देखा गया है, ठीक है, बढ़िया है, ठीक है ना। बस इतना ध्यान रखना कि हाँ टाइगर के पॉपुलेशन में डिक्रीज नहीं इंक्रीज हो रहा है, it's a good development we are doing, conservation work कर रहा है। प्रोजेक्ट चीता देख लो, लास्ट ईयर हमने कूनो नेशनल पार्क में हम लोग चीता लेकर आए थे नमीबिया से, ठीक है, कूनो में लेकर आए थे, ठीक है। आ, अब ये चीता जो था ध्यान रखना कि अफ्रीकन चीता था, एशियाटिक चीता नहीं था, ठीक है। अफ्रीकन चीता वल्नरेबल स्टेज में था, क्रिटिकली इंडेंजर्ड था, ये सब याद नहीं रखना होता है, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट था तो याद रख लेना, वल्नरेबल होता है, ठीक है, इतना देख लिया। अब चीता को लाने के लिए इंप्लीमेंटेशन कौन करता है प्रोजेक्ट चीता का? एनटीसीए ही करता है, क्योंकि टाइगर का कैट है, आ, मतलब कि सिस्टर कैट है। यहाँ तक हो गया। अच्छा, और देखो, और देखो, आ, ये सब देखना नहीं, फ्लैगशिप स्पीशीज़ है, कीस्टोन स्पीशीज़ है, देख लेना ये सब। फास्टेस्ट एनिमल सबको पता होता है, ठीक है, रोर नहीं करते हैं, हम्म, बिल्ली की स्पीशी है ना तो रोर नहीं करती है ये, ये हो गया आपका। हाँ, अब देखो project elephant, project elephant, project dolphin, ये सब शंकर आईएएस में आपके दिया हुआ है, ठीक है। तो ऊपर ऊपर सिर्फ देखना है, ज़्यादा ध्यान नहीं लगाना है। काजीरंगा में नेशनल पार्क के सीरीज में काजीरंगा नेशनल पार्क आपका इंपॉर्टेंट है, तो गज उत्सव मनाया गया, दिस इज एन इंपॉर्टेंट न्यूज़। देखो इंपॉर्टेंट न्यूज़ में देखो जो स्पीशीज है न्यूज़ है, नेशनल पार्क की न्यूज़ है, वट एवर इज न्यूज़, तो न्यूज़ में तो कुछ भी हो सकता है ना यार। अगर उसमें मान लो कि कोई जानवर भी मर गया या फिर कोई विजिट करने चला गया या कुछ भी हुआ तो वो न्यूज़ में आ जाएगा, तो पेपर में आएगा, लोग इसको कवर कर देंगे। But which news is important, ये गज उत्सव मनाया गया है, ठीक है, 30 इयर्स ऑफ प्रोजेक्ट एलिफेंट बनाया गया है, it's important, very important this year. 30 साल हो गया, गजोत्सव भी मनाया गया काजीरंगा नेशनल पार्क में, तो Kaziranga will be important, Kaziranga important. दूसरा आपका प्रोजेक्ट एलिफेंट इंपॉर्टेंट है, एलिफेंट पे UPSC ने क्वेश्चन पूछा हुआ भी है, तो कुछ चीज़ें आप देख लो इसके ऊपर, ठीक है। अब देखो कि किस स्टेट में सबसे ज़्यादा एलिफेंट रिजर्व्स हैं, वो आपके तमिलनाडु आसाम में ही, एक फैक्ट ध्यान रखना है। तो एक एमसीक्यू का फैक्ट आपका यहाँ पे है। दूसरा एमसीक्यू की which state has the highest number of elephant corridor. देखो एलिफेंट रिजर्व मतलब कि एक एरिया जहाँ पे एलिफेंट्स हैं, एलिफेंट कॉरिडोर मतलब कि एलिफेंट मान लो इस एरिया में, इस एरिया यहाँ एलिफेंट रहते हैं, अब यहाँ से एलिफेंट जो पास करेंगे इसको, इसको कॉरिडोर बोलते हैं, जहाँ से एलिफेंट पास करते हैं। ये क्लियर हो गया आपका, ओके ऑलराइट हो गया। Project elephant obviously ministry of environment का स्कीम होगा, कॉमन सेंस बताने की जरूरत नहीं है। Okay, elephants are the highly intelligent animals, इसे कैरेक्टरिस्टिक से पीवाईक्यू में आया हुआ है, एक बार देख लेना ऊपर ऊपर से इसको, ठीक है, सब पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। एक चीज ध्यान रखना कि एशिया, एशियन और अफ्रीकन एलिफेंट में पूछेगा बड़ा कौन सा होता है, अफ्रीकन बड़ा होता है। देखो अफ्रीकन हर चीज़ बड़ी होती है, राइट। अफ्रीकन लायन बड़ा है, अफ्रीकन चीता बड़ा है, अफ्रीकन एलिफेंट बड़ा है एशियन से, ठीक है। Everything African is big and Asian is small, you know right.
Now state of the rhino report. अब इसमें देखो इतना है कि राइनो रिपोर्ट रिलीज करी है इसने, फाउंडेशन ने। राइनो रिपोर्ट हर साल होती है यार, क्या, क्या बड़ी बात है, कोई खास सिग्निफिकेंट न्यूज़ नहीं है। बट राइनो हमें इतना ध्यान रख लो बस कि राइनो आपका greater one horn rhino India में मिलता है। इंडियन राइनो को ग्रेटर वन हॉर्न राइनो बोलते हैं एंड काजीरंगा नेशनल पार्क में ये मिलता है, ठीक है, ठीक है। It is the largest of all rhino. Common sense मतलब कि एक कॉमन नॉलेज वाली चीज़ है, जनरल नॉलेज की चीज़ है। Assam has a world's high 70% of the world's population, ठीक है, of this one Indian rhino, ठीक है ना। तो इंडिया में सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? असम में। एक चीज़ ये हो गई। अब देखो वल्चर पे ड्रग का बैन कर रहे हैं। एक्चुअली ड्रग कौन सा है? पेन किलर। पेन किलर से कि पेरिनियल न्यूज़ है, it's a very evergreen topic, contemporary news है, बहुत साल से न्यूज़ में है, ठीक है। तो वल्चर में क्या होता है कि डाइक्लोफेनिक, एसिक्लोफेनिक जो एन एस आई डी होता है, non steroidal anti inflammatory drug जो होता है, जो हम लोग pain killer as a pain killer खाते हैं, तो उनका ना उसको अगर इंसान में ज़्यादा खा लेगा उसका किडनी लीवर फेल हो जाएगा, ठीक है, उस पर प्रिस्क्रिप्शन पे लिखा होता है। दैट्स वाई अगर वल्चर्स को कंज्यूम करते हैं तो उसको क्या होता है, vultures are dying, kidney failure हो जा रही है उनकी, ठीक है, किडनी फेल होता है and they are dying. Diclofenac India में बैंड है, सारे के सारे बैंड नहीं है। एसिक्लोफेनिक अभी चल रहा है, नाइमसुलाइड चल रहा है, ठीक है। तो अब व्हाट इज द थिंग कि वल्चर्स मरते हैं, बट उससे प्रॉब्लम क्या है? Vultures are a very important indicator species, ठीक है। वल्चर अगर मरेंगे नहीं तो कारकास जो है वो खाएगा कौन? कारकास नहीं खाएगा तो फिर वही चीज़ है ना यार कि पूरे इकोसिस्टम का बैलेंस डिस्टर्ब हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ हो गई आपकी। अब देखो इन्होंने फन, फंजाई को ना फंग, फंगा, फंजा जो भी बोलो इसको रिनेम कर दिया है, ध्यान रख लेना बस, ठीक है। फंजाई होते क्या है? सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म होते हैं, मल्टी सेल मतलब क्या होता है ना कि बैक्टीरिया, वायरस, फंगी, फंजाई, तो फंजाई होता है। फंजाई, वायरस और बैक्टीरिया में फर्क क्या होता है? देखो वायरस सबसे छोटा होता है, ठीक है, फिर, फिर आपका बैक्टीरिया आता है, और फंजाई जो होता है ना, fungi can be big also, mushroom, mould, yeast, सब ये सब फंजाई कैटेगरी में ही आते हैं, ठीक है, हो गया। रेड सैंडलवुड आपका हमेशा न्यूज़ में रहता है, ठीक है, कुछ खास देखना नहीं है, बस इतना देख लो कि ये सब सब मत याद रखा करो यार, ये सब भूल जाओगे, एग्जाम में कंफ्यूजन होगा, फालतू में क्वेश्चन गलत करके भी आओगे, ठीक है, सब हटाओ। Very selective, very selective, very very selective. कम पढ़ो, बहुत बार पढ़ो, इतना पढ़ो कि एकदम मतलब बाई हार्ट हो जाए। आप देखो स्टैटिक में हम लोग कवर करते हैं साइट्स क्या है, ठीक है, कवर करेंगे हम लोग हमारी। मैं आपको क्यों बोलता हूँ ना बार बार कि मैं कवर करूँगा करूँगा, इसलिए नहीं, इट्स फॉर योर ओन कन्वीनियंस कि एक ही चीज़ को आप चार जगह नहीं पढ़ो। एग्जाम में पिक्टोग्राफिक आपकी जो इमेज वाली मेमोरी वो ध्यान में आएगी, ठीक है। मेरे को आज भी दो साल पहले का पढ़ा हुआ याद आता है क्योंकि मैंने उसको इतनी बार पढ़ा है, इतनी बार पढ़ा है कि आपको दिमाग में रहेगा वो। इसलिए अगर मैं इसको यहाँ पे भी पढ़ूँ, किसी रैंडम यूट्यूब पे देख के पढ़ लूँ, फिर मैं चार जगह और पढ़ूँ उसको, नॉट इंपॉर्टेंट। एक जगह इसको NOTES बना लो और इसको बार बार पढ़ो, ठीक है। अगर पीटी में पढ़ना है पीटी में ही पढ़ लो, बट पीटी में सब कुछ आपको ऑर्गेनाइज नहीं मिलेगा ना, ठीक है, ओके।
माइक प्रोग्राम एग्जाम में क्वेश्चन है किस चीज़ से, तो monitoring for the illegal killing of elephants, MIKE programme, elephant को बचाने के लिए, ठीक है। ट्रेड एस्पेक्ट देख रहे हैं बेसिकली कि एलिफेंट को मारते हैं ट्रेड करने के लिए ना, तो इलीगल ट्रेड हो जाता है, उसको रोकने के लिए माइक प्रोग्राम चलाते हैं, ठीक है। अब माइक प्रोग्राम क्या है ये देखना कि किसी, अब देखो दो चीज़ देखनी होती है, कोई भी प्रोग्राम पूछे ना एग्जाम में तो आपको दो चीज़ ध्यान रखना होता है कि क्या वो किसी इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन का है या फिर किसी एनजीओ का, उसको बॉस कौन है, उसको कौन चलाता है, कोई inter governmental organisation like U N E P, W M O ऐसा कुछ है, या फिर कोई भी एनजीओ चलाता है उसको, ठीक है। तो ये बस ध्यान रखना है। इन्वेजिव एलियन स्पीशीज़ हमेशा देखना पड़ता है टॉपिक। बेसिकली इसका मतलब होता है कि ऐसी स्पीशीज़ जो एलियन हो उस जगह की नहीं हो। मान लो कि मेरा ये जगह एक्स है, ये कोई स्पीशी यहाँ पे आ गया, ये इस जगह का नहीं था, ये मान लो यहाँ से उठ के यहाँ पे चला गया, अब वो इस जगह को क्या करेगा, कॉलोनाइज करना स्टार्ट करेगा। अब यहाँ के जो लोग हैं उसको इससे कॉम्पीट करना पड़ेगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मान लो कि ये ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, यहाँ पे अगर मैं चीता को लेके चला जाऊँ तो यहाँ की जो स्पीशीज़ है वो उसके लिए यूज टू ही नहीं है, वो ट्रेंड ही नहीं है, एक, एक उसका जो है ना कैसे अडेप्टेशन ही नहीं है उसको उससे सर्वाइव करने का, तो उसको क्या कर सकता है, it can destroy the entire ecosystem of the place. इसलिए उसको इन्वेजिव कहते हैं कि इन्वेड कर दिया और it's alien to that place, ठीक है। So it can, it can disrupt the local biodiversity, existing biodiversity, existing ecosystem, ठीक है। काटो, आगे बढ़ो। अब देखो इसमें क्या देखना है, इतने सारे दे रखे हैं, सबको नहीं पढ़ना, जो इंपॉर्टेंट है बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट पढ़ना है, ठीक है। इंपॉर्टेंट कैसे पता पड़ेगा कि जो न्यूज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखो ये प्रोसोपिस चाइलिनेसिस ये जो है इट्स इंपॉर्टेंट वाई, क्योंकि ग्र-, ग्र-, ये जो आपका gulf of Mannar bio reserve है ना, इसके नेटिव वेजिटेशन को इसने थ्रेट किया है, तो इंडिया में हुआ है तो इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। अब देखो ये न्यूज़ यूएस की है तो इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए, ये न्यूज़ हमारे, ये न्यूज़ हमारे मेक्सिको की इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। लुडविगा पेरुविनिया ने क्या किया है कि इंडिया में तमिलनाडु में किया है, तो ये इंपॉर्टेंट देख लेना क्या है, वीड है, तो एग्जाम के लिए क्या देखना है कि क्या ये वीड है। कॉर्नोकार्पस ट्रीज क्या है, मैंग्रोव स्पीशी है, ध्यान रख लेना है, देखना है बस क्या है, पूरा नहीं पढ़ना है, ठीक है। प्रोसोपिस चाइलेंसिस क्या है, कीड़ा है, एनिमल है, फ्लोरा है, फौना है, क्या है। तो प्रोसोपिस चाइलेंसिस क्या है, uh, it is what, it is a drought resistant plant, ठीक है। ये आ गया होगा यहाँ पे, आया बायोस्फीयर रिजर्व में, ठीक है, तो ड्रॉट रेजिस्टेंट है तो बाकियों को मतलब कि ये तो सर्वाइव कर गया तो सारा रिसोर्स ये खा ले रहा है, तो वहाँ के जो एग्जिस्टिंग है वो सर्वाइव नहीं, वो अडेप्ट नहीं है उस चीज़ों से फाइट करने के लिए, तो they are threatening and they are dying, ठीक है। तो कॉर्नोकॉर्पस ट्रीज क्या है, मैंग्रोव स्पीशी है। लुडविया पेरुवियाना क्या है, लुडविया पेरुवियाना क्या है, दिस इज योर वीड। बस इतना ध्यान रखना है और कुछ भी नहीं। इसमें ध्यान रखना है कि ये क्या है, it is a resistant plant, और ये भी आपका मैंग्रोव मतलब प्लांट ही है, और ये लुडविया पेरुवियाना भी वीड है, इसमें से एनिमल कोई भी नहीं है। बाकी ये छोड़ दो, इसको छोड़ दो, इंडिया का न्यूज़ नहीं है। अब देखो red list of threatened species, देखो भैया इस ट्रैप में तो बिल्कुल ही मत फंसना आप, it's a literally a damn trap, ठीक है, इतना आप याद नहीं रख सकते हो, ठीक है। एंड नाउ सी, ये जो आपकी पूरा पूरा मैकेनिज्म है ना, लोग इस पर एक घंटे का वीडियो बनाऊँ, बना के आपको बताएंगे, ठीक है, but I would suggest you कि इस पर रिस्क लो आप, ठीक है।
इस पर रिस्क लो, इस पर क्वेश्चन नहीं आएगा, इसमें बताऊंगा मैं, मैं आधे घंटे का वीडियो बना सकता हूँ यार सिर्फ इस टॉपिक के ऊपर, बट टाइम वेस्ट क्यों करना है ना, आपका है टाइम आपके पास ना मेरे पास टाइम है, ठीक है। अब देखो IUCN exam के लिए क्या इंपॉर्टेंट है वो बात करेंगे ना, एग्जाम निकालना है यार, थीसिस थोड़ी लिखनी है, इंटर गवर्नमेंटल नहीं है, पहली चीज़ बताया ना। दो टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछेंगे इनिशिएटिव के बारे में, या तो पूछेगा इंटर गवर्नमेंटल है या फिर आपको पूछेगा कि एनजीओ एनजीओ तो नहीं है, नॉन गवर्नमेंटल तो नहीं है। So it is a non governmental organisation, inter governmental नहीं। इंटर गवर्नमेंटल मतलब क्या होता है कि बहुत सारी गवर्नमेंट ने मिलकर बनाया, like UNEP, like UNDP, right, like WMO, like WHO, ठीक है, लाइक वर्ल्ड बैंक, इस टाइप की चीज़ें। On the other hand IUCN आपका नॉन गवर्नमेंटल है, आपका WWF non governmental है, ध्यान रखना है ये सब, ठीक है। पढ़ते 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 आ जाएगा। शुरू में बहुत टफ है, बहुत कंफ्यूजिंग, I know, मेरे को भी लगता था, अभी आपको सब बाई हार्ट हो जाएगा, बार बार पढ़ना है बस। This is the key. Protected areas in news, ये सारे नेशनल पार्क, बायोस्फीयर रिजर्व कौन कौन सी न्यूज़ में है, देखो ये सब हम लोग बाद में कवर करेंगे एक वीडियो बना के। अगर आप चाहते हो करना तो अभी देखो यहाँ से करोगे तो एक तो तरीका आपको करने का कि इसको या तो यहाँ से आप रट लो इसको, ठीक है, ये सारा यहाँ से जाके आप इसको, तरीका एक पहला है कि इसको जाकर रट लो, या फिर इसके पहले आपने नेशनल पार्क प्रिपेयर किया होगा, आपका पहला दूसरा तीसरा अटेम्प्ट है तो वहाँ जाके आप रिवाइज कर लो, इन सबको जाके वहाँ हाईलाइट कर लो, या तो यहीं से कर लो। दो तरीका है। तीसरा तरीका है कि आप इसको छोड़ दो, ठीक है। ज़्यादातर क्या होगा, एक क्वेश्चन आएगा इससे। मैं छोड़ने क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं अपने कोर्स में मैंने सबसे लास्ट में नेशनल पार्क को कवर किया हुआ है। क्यों? स्मार्ट काम करना है, स्मार्टली वर्क इस तरीके से करना है कि रिस्क तो लेना है। मेरे को 100 में 100 क्वेश्चन है, मेरे को 60 क्वेश्चन सही करने का मेरे को बस स्कोप चाहिए, 140 क्वेश्चन तो मेरे को नहीं करना, हाँ अटेम्प्ट 70-80 करना है, ठीक है, तो 20 तो बिल्कुल ही छोड़ देना है ना देख के ही, तो उसमें से मैं एक क्वेश्चन इसमें छोड़ दूंगा, इतना रिस्क तो ले लूंगा मैं। क्यों ले लूंगा बता रहा हूँ, क्योंकि इसको तैयार करने में आपको कम से कम 4 से 5 घंटे लगेंगे पूरा रटने में इसको, कम से कम। उसके बाद भी करके आओ ज़रूरी नहीं, क्योंकि सारा का सारा रिवर क्या पास करती है, क्या माउंटेन है, सब करना पड़ेगा। तो इसका जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है ना, ROI is very very less. That's why मैं इसको I would not suggest you, last में टाइम बचेगा तो करना, शुरू में नहीं करो, ठीक है। इसलिए मैंने इसको उतना ध्यान देके कवर नहीं करवाया। फिर भी अगर आपको लगता है मज़ा आ रहा है, करना चाहते हो, किया हुआ है, तो ये जो गिवन है इसको आप देख लेना एक बार, ठीक है। स्पीशीज जो न्यूज़ में है वो देख लो। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है कि जो साइट्स में बताया था ना कि अमेंडमेंट हुआ है, तो जो साइट्स में स्पीशीज जो मेंशन है वो इंडियन एक्ट में, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में कहाँ मेंशन है, वो उसके शेड्यूल कौन से मेंशन, शेड्यूल 4 में मेंशन है। ये जो इसका जो लिस्ट है वो शेड्यूल 4 में हमने मेंशन कर रखा है। ये क्लियर हो गया। अब देखो स्पीशी कौन कौन सी इंपॉर्टेंट है, मैं एक वीडियो बनाऊंगा एंड I will cover, ठीक है। इसमें बता देता हूँ मैं आपको कौन कौन सी इंपॉर्टेंट है। हंगुल सबको पता होना चाहिए, it's very important species. Nilgiri tahr आपके वेस्टर्न घाट में मिलता है, पता होना चाहिए। शंघाई डियर आपके असम वाले एरिया में मिलता है, ठीक है, पता होना चाहिए। मणिपुर, मणिपुर का ये स्टेट एनिमल भी है, ठीक है, लोकतक लेक के पास मिलता है, ठीक है, हो गया आपको। पैंगोलिन पे UPSC क्वेश्चन पूछ चुकी है। Hoolock gibbon very important species. Namdapha flying squirrel आपके नॉर्थ ईस्ट में मिलता है, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश में मिलता है, तो ये ध्यान आपका एक बार हो गया यहाँ से।
ढोल इंपॉर्टेंट नहीं है, एटनबर्ग इटियन इंपॉर्टेंट नहीं है, एम्परर पेंगुइन इंपॉर्टेंट नहीं है, मिथुन देख लेना, मिथुन इंपॉर्टेंट है, बस देख लेना क्या होता है कि बिसोन की स्पीशी है, कहाँ मिलती है, नॉर्थ ईस्ट में मिलती है, बस इतना देखना है और कुछ नहीं देखना है, ठीक है। जी आई बी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड कहाँ है, राजस्थान में मिलता है, ठीक है। ये सब स्टेट्स वगैरह नहीं खबर, सब जगह नहीं पढ़ो आप, ठीक है, इतना याद नहीं कर पाओगे एग्जाम के लिए। क्या है, बस बस्टर्ड है, बस्टर्ड की स्पीशी है, ठीक है, कहाँ मिलती है, राजस्थान वाले एरिया में मिलती है, बस हो गया। Rajasthan has the highest population, Rajasthan का स्टेट बर्ड भी है ये, हो गया। ये सब तरगन फरगन ये सब हटाओ हटाओ, ये सब नहीं करना है, ये सब बेकार है। डोडो देख लो, न्यूज़ देखो, अब बोलोगे कैसे इंपॉर्टेंट नहीं, भैया इसकी न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है। Geneticist and conservationist have joined forces to reduce dodo extinct since seventeen century. मतलब it's like they are making efforts यार, रिसर्च कर रहे हैं, तो उनके रिसर्च से UPSC को क्या फर्क पड़ता है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन आ गया तो आपका बैड लक, तो कुछ भी पूछती है UPSC, साल पूछा ना बटरफ्लाई हुआ तो कुछ भी, तो वो सब नहीं कर पाओगे। बेसिक बेसिक देखो, मैंग्रोव पिट्टा बर्ड देखो, अब ना नाम बेकार है बट ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये फर्स्ट एवर सेंसस कंडक्ट कराया गया, this is an important news, news is important, इसलिए हमें इसको कवर करना पड़ेगा। तो न्यूज़ की के इंटेंसिटी के बाद हम देखेंगे कि कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है। This is an important news. सारी चीज़ तो न्यूज़ में पचास चीज़ पाँच सौ चीज़ हो सकती है, सब थोड़ी पढ़ लेंगे, right. Painted storks, largest painted stork है स्पॉटेड आंध्र प्रदेश, स्पॉट ही तो किया गया ना यार, कल को मैं जाके स्पॉट कर लूँ तो न्यूज़ बन जाएगा क्या, नॉट इंपॉर्टेंट राइट। ये इंपॉर्टेंट ध्यान रख लेना, मैंग्रोव पिट्टा बर्ड्स, बस ध्यान रखना कि क्या है, ठीक है, बर्ड्स है। मैंग्रोव पिट्टा बोल देगा कि क्या होता है, क्या है, बर्ड है, फिश है, क्या है, तो बर्ड है, ठीक है। ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है। एक्वेटिक स्पीशी में घोल ब्लैक, ये न्यूज़ एक इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इसको कवर करा दूंगा, करा रहा हूँ। देखो गुजरात में declare ghol species as the state fish at the global fishery conference, ठीक है, तो स्टेट फिश डिक्लेयर किया है, मेजर डिक्लेरेशन है, इसलिए। अब आपसे एग्जाम में पूछे पूछ सकता है कि घोल क्या है, ये सब नहीं याद रखना है क्या है क्या नहीं है, ठीक है, बस ध्यान रखना है कि पूछेगा घोल या black spotted croaker, what is it, fish bird क्या है, it's a kind of a fish, बस इतना, जस्ट इट। घड़ियाल, देखो घड़ियाल इज ए टॉपिक जो आपको मैं स्पीशी में कवर कराऊंगा कि इंडिया में घड़ियाल कहाँ मिलते हैं, यहाँ पे आपके मगर मिलता है, यहाँ एस्टोरियन क्रोकोडाइल मिलता है, इसको मैनेटर क्रोकोडाइल भी बोलते हैं, और बीच वाले एरिया में आपके घड़ियाल्स मिलते हैं, ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे, मैं आपको बताऊंगा क्या होता है। अब बताओ कि seventy thirty five hatching of gharial crocodile species was spotted at Satkosia Gorge in Mahanadi river in Odisha. Do you think it's a very important news? Do you think this is significant news? No, right? Skip and move on. Basic इसको पढ़ेंगे क्योंकि इसको पढ़ना हमें चाहिए, ठीक है। Red sand boa important news नहीं है, ठीक है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, स्किप करो, आगे बढ़ो। डांसिंग फ्रॉग, देखो फ्रॉग दो तरीके का है, डांसिंग है एक म्यूजिक फ्रॉग है। डांसिंग फ्रॉग नीलगिरी में मिलता है, बस इतना ध्यान रखना है और कुछ ध्यान रखना है। वेस्टर्न घाट में मिलता है, नीलगिरी वहीं पे है, इतना बस। डांसिंग फ्रॉग क्या होता है, कहाँ मिलता है, वेस्टर्न घाट नीलगिरी में मिलता है, बस इतना नहीं। ये देखो कुछ भी पूछ रहा है ये, ठीक है। Yellow bellied snake highly venomous species snake was seen in the coast of Bay Bengal. भैया सीन ही तो किया गया है, इंपॉर्टेंट किस तरीके से न्यूज़ है, बिल्कुल नहीं है, करो आगे बढ़ो।
गुच्ची UPSC में क्वेश्चन पूछ चुका है, ठीक है, तो दोबारा नहीं पूछेगा, इतने रैंडम टॉपिक दोबारा नहीं पूछता है, ठीक है। Baobabs, it is an important, ठीक है, भिल ट्राइब जो है, ठीक है, अ, कुछ ऐसा अपराइजिंग टाइप का कर, अपराइजिंग नहीं मतलब थोड़ा रेजिस्टेंस कर रहे हैं, तो इट्स इंपॉर्टेंट देखना है कि बाओबाब पूछेगा क्या है। Baobab is a kind of a, kind of a tree, ठीक है, बस इतना ध्यान रखना है, बाकी कुछ नहीं, कुछ नहीं बाकी चीज़ों को करना है। जेंटियाना कुरु बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ो छोड़ो आगे बढ़ो, सबको छोड़ो आगे बढ़ो, ठीक है, ओके। नाउ दिहिंग म्यूजिक फ्रॉग, बताया फ्रॉग, एक तो डांसिंग फ्रॉग वेस्टर्न घाट में, और ये आपका, अ, डांसिंग फ्रॉग वेस्टर्न घाट में है, और आपका, और आपका जो है म्यूजिक फ्रॉग का है नॉर्थ ईस्ट में, ठीक है, ये हो गया। बैटिपिलिस कलामी, अब बैटिपिलिस कलामी क्यों इंपॉर्टेंट है, ये सब इंपॉर्टेंट क्यों नहीं है, क्योंकि ये इसको ना एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पे दिया गया है। अब आपसे पूछेगा कि बैटिपिलिस कलामी है क्या, तो बोले बताओगे आप कि ये मरीन टार्डिग्रेड, टार्डिग्रेड क्या होता है, tardigrade is a water bear की स्पीशी, ऐसी स्पीशी होती है, वाटर की स्पीशी होती है। टार्डिग्रेड मतलब क्या है कि माइक्रोस्कोपिक होता है, एक चीज़ ध्यान रखना, इसको हमने स्पेस में ही भेजा था, तो वैसा स्पीशी होता है, इसके आठ, आठ पैर हो, आठ पैर होते हैं, ठीक है, माइक्रोस्कोपिक होता है ये, ठीक है। Tardigrade, Bathypterois kalami is a kind of marine tardigrade which is a microscopic animal, okay. It's an extremophile, एक चीज ध्यान रखना कि यार एक्सट्रीमो, इसको स्पेस में क्यों भेजा, क्योंकि दिस आर एक्सट्रीमोफाइल, मतलब कि एक्सट्रीम कंडीशंस में भी सर्वाइव कर सकते हैं, तीस साल तक बिना खाना पानी के रह सकते हैं, दिस एक्सट्रीम कंडीशंस, एक्सट्रीमोफाइल्स होते हैं, ठीक है। ये आपका यहाँ तक हो गया कवर। अब देखो फॉरेस्ट यहाँ तक कवर करते हैं, ठीक है। स्टार्ट करते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ठीक है। देखो basically it's a topic of your mains exam, pre के लिए क्या इंपॉर्टेंट है उसके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ कि ये जो ग्रीन डिपॉजिट वगैरह है, दिस इज प्राइमरीली इकोनॉमी का टॉपिक, यहाँ कवर करने की जरूरत नहीं है। देखो चीज़ों को क्या है ना कि उसको उसकी जगह पे पढ़ो, अगर हर चीज़ को पचास जगह पढ़ोगे ना आप, तो क्या होगा कि जो पिक्टोग्राफिक मेमोरी वो नहीं बनेगी, ठीक है। तो ये आपकी इकोनॉमी के पीटी में कवर होगा, ठीक है। ये बेसिक आइडिया लोगों को होता है यार ग्रीन डिपॉजिट क्या है, ठीक है। ऐसे डिपॉजिट जो मतलब कि ग्रीन एक्टिविटीज़ के लिए काम है, ठीक है। रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में बात करेगा, कॉमन सेंस जैसे क्वेश्चन आता है, कुछ खास क्वेश्चन नहीं पूछेगा, ठीक है। अब देखो उसके बाद क्या है कि सोवरेन ग्रीन बॉन्ड्स क्या है, ये एक एवरग्रीन टॉपिक है, इकोनॉमी का टॉपिक है, तो इकोनॉमी में पढ़ लेंगे। यूनियन बजट two thousand twenty two three twenty three में अनाउंस किया गया था, ठीक है। सोवरेन ग्रीन बॉन्ड्स है, ठीक है, फ्रेमवर्क बनाया गया, जो भी ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है। अब देखो इसमें इंपॉर्टेंट क्या होगा आपके लिए कि बॉन्ड का मतलब क्या होता है कि गवर्नमेंट को आप पैसे देते हो, ठीक है, मैंने अपने इकोनॉमी लेक्चर में कवर किया हुआ है, ठीक है, बट देख लो यहाँ पे बेसिकली क्या है, गवर्नमेंट आपसे क्या करती है, गवर्नमेंट आपको बॉन्ड देती है, आपसे मतलब सॉरी आपसे पैसे लेती है और बदले में आपको बॉन्ड देती है, ठीक है। इस पैसे से वो एक्टिविटीज़ को अपने फंड करती है। बट सोवरेन ग्रीन बॉन्ड का मतलब क्या होगा कि वो ग्रीन एक्टिविटीज़ को फंड करेगी। तो ये सारी ग्रीन एक्टिविटीज़ क्या हैं, जो renewable energy, clean energy, clean transportation, climate change adaptation, pollution prevention control, ये सारी ग्रीन एक्टिविटीज़ हैं, ठीक है, राइट, सस्टेनेबल एक्टिविटीज़ हैं। तो ये हो गया आपका। अब उसके अलावा इसमें कोई खास चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, ये हो गया।
अब यहाँ पे आपका हो गया, यहाँ तक देख लिया हमने। ओके, एक चीज़ और यहाँ देख लो कि सबसे पहला जो पहला ग्रीन बॉन्ड इशू हुआ था, पहले भी हो चुका है ग्रीन बॉन्ड इशू, ठीक है। तो ये आ, क्या कहते हैं, ये टाइम टू टाइम इशू होता है, ठीक है। जब भी गवर्नमेंट को रिक्वायरमेंट होगी फंड को प्रोजेक्ट करने के लिए, तब ये इशू उसको इशू करेंगे, ठीक है। ये हो गया आपका। अब देखो सर्कुलर इकोनॉमी बेसिक कॉन्सेप्ट सबको पता होता है कि इकोनॉमी जिसमें रिसाइकल करें, रीयूज़ करें, ठीक है, उसको सर्कुलर इकोनॉमी बोलते हैं, ठीक है। तो रिड्यूस, रीयूज़, पहले तो या तो कम कंजप्शन कम कर दो तो रिड्यूस हो गया, और जो कंज्यूम कर लिया उसको फिर रीयूज़ करो, ठीक है। और रीयूज़ भी करते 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 अब मान लो कि यूज़ करने लायक नहीं बचा तो उसको क्या करो, रिसाइकल कर दो। तो दिस इज थ्री आर का कॉन्सेप्ट है आपका, re reduce, reuse and recycle, इसको बोलते हैं सर्कुलर इकोनॉमी, ठीक है। ये हो गया आपका। सर्कुलर इकोनॉमी में एक चीज़ आती है एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी, आपके वेस्ट मैनेजमेंट रूल में आता है, ठीक है, 2016 में। पोल्यूशन का जब चैप्टर पढ़ेंगे, पोल्यूशन वाले में 40 मिनट का मैंने वीडियो बनाया बनाऊंगा मैं अभी, ठीक है, इसमें मैं सब कुछ कवर कर दूंगा इसमें, ठीक है, जो पोल्यूशन में होगा हर चीज़ को उसकी जगह पे पढ़ेंगे, ठीक है। ई वेस्ट मैनेजमेंट रूल, ये सब इसके अंदर में ही ई पी आर आता है, क्लियर है यहाँ तक। Life style for change movement हमने देखा था, पहले ही देखा था हमने कि पीएम मोदी जी ने इसको किया था, कॉप 26 में किया था, ठीक है। इस तरीके से अपने को बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज करके लेटरल थिंकिंग बनानी है, ठीक है। जहाँ ये दिख गया तो ऐसा नहीं कि इसको वहाँ पढ़ के भूल जाना है, इसको इससे रिवाइज करना है अपने को, इसको बोलते हैं एक्टिव रिकॉल, ठीक है। This is very important technique, active recall. मैं एक वीडियो बना दूंगा इसके ऊपर ये क्या होता है एक्टिव रिकॉल, ठीक है। ग्रीन बिल्डिंग देखो, ऐसी बिल्डिंग जो कि ग्रीन हो, ठीक है, कॉमन सेंस कोई खास बात नहीं है, ठीक है। अब देखो लीड रेटिंग सिस्टम क्या है, LEED rating system green building को रेट करता है, बस इतना याद रखना है और कुछ नहीं, ठीक है, ठीक है। उसी का इंडियन वर्जन है, उसको ग्रीहा कहते हैं, बस एक चीज़ ध्यान रखना है। अब एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ ले, अगर यहाँ से एक एमसीक्यू पूछ ले आपसे, यहाँ से एमसीक्यू पूछ ले, क्या पूछ सकता है, लीड सिस्टम देखा गया है, what is it about, so it is about the green, green buildings, ठीक है। अच्छा, ग्रीन बिल्डिंग मतलब क्या है, एक ऐसी बिल्डिंग जो कि नेट जीरो इमिशन या फिर मान लो कि जो कार्बन इमिशन है वो कम करती हो, ठीक है, ये हो गया। अच्छा, आ, अब मान लो दूसरा पूछेगा कि ग्रीहा जो सीन इन न्यूज ये क्या है, तो मतलब बिल्डिंग जो हमारे पास है ना, ग्रीन बिल्डिंग, वो ग्रीन है या नहीं उसको रेट करने का सिस्टम है। जो इंटरनेशनल सिस्टम है उसको लीड रेटिंग सिस्टम बोलते हैं, ठीक है, और जो सॉरी इंटरनेशनल सिस्टम है उसको लीड रेटिंग सिस्टम कहते हैं, और जो इंडियन सिस्टम है उसको हम ग्रीहा कहते हैं, ठीक है। यहाँ तक ये क्लियर हो गया आपका। ओके, एक सेकेंड यार, ये क्या हो रहा है, ओके, लीड हो गया इंटरनेशनल, इंडियन हो गया आपका ग्रीहा, क्लियर है यहाँ तक। अब देखो ऑल्टरनेटिव, दूसरा टॉपिक आ गया हम लोग। सो व्हाट वी आर टॉकिंग की alternative fuel and energy resources क्या है। देखो अब एनर्जी रिसोर्सेज जो नॉन कन्वेंशनल हैं, जो कन्वेंशनल मतलब जो हम लोग यूज करते हुए आ रहे हैं, अब जो नॉन कन्वेंशनल का मतलब क्या है, जो यूज नहीं कर रहे हैं, जैसे कि रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी Biofuels, biochar, bio C N G, जो कि हम लोग यूज़ नहीं, कन्वेंशनल तरीके से यूज़ नहीं कर रहे हैं, so we are trying to do some modification and we are trying to use that, they non conventional, that is why they are called as alternative fuel. जो नॉर्मल फ्यूल है उसका ये ऑल्टरनेटिव है। क्लियर है यहाँ तक? अब देखो, एम, ये जो माहिर आपसे पूछ सकता है एग्जाम में, यहाँ से एमसीक्यू बना सकता है कि माहिर जो स्कीम है ये किस चीज़ से रिलेटेड है। So it is related to what, your emerging technologies in power sector. ठीक है, क्लियर है? ओके, मतलब कि पावर में हम कुछ ऑल्टरनेट सोर्स पावर का, जैसे अभी तो क्या है कि कोल से बनता है पावर, उसके लिए ऑल्टरनेट सोर्स हम लेकर आए, उसको, उसके बारे में रिसर्च करना हो तो ये माहिर स्कीम उसको रिसर्च को प्रमोट करती है। क्लियर है? बस इतना जानना है, ये सब कुछ फालतू चीज़ जानने की जरूरत नहीं है। अब देखो, स्ट्रेटेजिक क्लीन एनर्जी पार्टनरशिप आपसे पूछ सकता है कि इंडिया और किसके बीच में है। ठीक है, पहली चीज़ एमसीक्यू यहाँ से बन सकता है, सेकंड एमसीक्यू यहाँ से बन सकता है, आपसे पूछ सकता है कि, कि रीटैप जो स्कीम है या रीटैप जो चीज़ है, व्हाट इज इट अबाउट। तो बेसिक याद रखो, RETAP is about your renewable energy technology action platform, मतलब कि रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में कुछ तो भी बात करता है, ज़्यादा डिटेल जानने की जरूरत नहीं है। किसके किसके बीच में है? इंडिया यूएस के बीच में है। क्लियर है? बस बाकी चीज़ों को ध्यान नहीं देना है। ठीक है, रिन्यूएबल एनर्जी के बारे में बात करता है, इंडिया यूएस के बीच में है और स्ट्रेटेजिक क्लीन एनर्जी पार्टनरशिप के अंतर्गत इसको जो है लॉन्च किया गया। बस इतना है और कुछ नहीं, ये सारी चीज़ों को ध्यान रखना जरूरी नहीं है। ठीक है, अब आगे आता है इंटरनेशनल सोलर अलायंस। ठीक है, 2015 में इसको पेरिस अग्रीमेंट में इसको इंडिया और फ्रांस ने मिलकर लॉन्च किया था, पहली चीज़। तो एमसीक्यू यहाँ से बनेगा, किसका किसका इनिशिएटिव है? इंडिया एंड फ्रांस का। कब लॉन्च किया गया था? व्हेन। तो एक एमसीक्यू आपका यहाँ से बनेगा कि व्हेन। ठीक है, दूसरी चीज़ ये हो गया आपका। अच्छा, उसके बाद ये कॉप 26 में इसको बनाया गया। ठीक है, तो एक एमसीक्यू आपका यहाँ से बनेगा। ठीक है, कि one sun world, one world one grid जो ओसो, ओसो वॉग है, ये इनिशिएटिव किसका है? ठीक है, ये क्या, ये आयरना का I R international renewable energy agency जो है, इसका, इसका इनिशिएटिव है या इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का इनिशिएटिव है या फिर ये किसका है? एक ऑप्शन में आपके हो जाएगा कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का। ठीक है, तो ऑप्शन क्या दोगे? इंटरनेशनल सोलर अलायंस। ठीक है, क्लियर है? तो ये हो गया आपका। ओके, आगे बढ़ते हैं। आ, ये सब फालतू चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, आगे बढ़ते हैं। नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन। ठीक है, अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या है आपको देखना है। देखो इसको मैं बता दूं तरीका कैसे पढ़ने का है। ठीक है, रटना नहीं है, समझो बात को। तो नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन यहाँ तक क्लियर है। कैसा हाइड्रोजन भैया? ग्रीन हाइड्रोजन। ठीक है, तो क्वेश्चन आना चाहिए दिमाग में क्यूरियोसिटी से कि ग्रीन हाइड्रोजन है क्या, व्हाट इज ग्रीन हाइड्रोजन। तो यहाँ देखो, हाइड्रोजन को प्रोड्यूस करने का जो तरीका है वो डिटरमाइन करता है कि उसका नाम क्या है। उसको कोडिफिकेशन किया हुआ, green, blue, grey, brown, black, ये कलर नहीं है उसका। हाइड्रोजन तो कलरलेस है, ये कलर नहीं है, दिस इज नाम कोड किया गया है, स्पेक्ट्रम, कलर स्पेक्ट्रम में कोड किया गया है कि हाइड्रोजन को बनाने का जो तरीका होगा उसके हिसाब से उसको कलर कोडिंग कर दी गई है। अगर उसको वाटर से बनाया गया है then it is done through electrolysis, completely clean method है, इसलिए इसको ग्रीन हाइड्रोजन कहते हैं। ठीक है, नेचुरल गैस से बनाया गया है तो उसको कहेंगे blue, blue, uh, natural gas, sorry blue hydrogen. और अगर नेचुरल गैस का स्टीम रिफॉर्मेशन करके बनाया गया तो ग्रे हाइड्रोजन कहेंगे। और अगर पायरोलिसिस से बनाया गया तो टर्कवाइज कहेंगे। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब बताता हूँ क्या मतलब है। देखो, अगर नेचुरल गैस से बनाया गया है, नेचुरल गैस मिलता कहाँ है? ओशन में मिलता है, ठीक है। अब ओशन से निकला हुआ हाइड्रोजन है उसको ब्लू हाइड्रोजन कहेंगे। पहली चीज़ ध्यान रह गई, ठीक है। वाटर से बनाएंगे तो टोटली क्लीन है, तो कुछ, कुछ इसमें रिलीज नहीं हुआ करा हमने कोई हार्मफुल पोल्यूटेंट वगैरह, इसलिए ग्रीन है, ठीक है। अब नेचुरल गैस को हमने स्टीम रिफॉर्मेशन किया, मतलब क्या कि नेचुरल गैस से हमने हाइड्रोजन प्रोड्यूस तो कर लिया, ठीक है, एच टू प्रोड्यूस कर लिया, बट इसको प्रोड्यूस करने के लिए जो, जो यहाँ से कार्बन रिलीज हुआ था उस कार्बन को हमने इसको कैप्चर कर लिया, ठीक है। जो रिलीज होता है वो प्रोसेस क्या है, नेचुरल गैस का मतलब क्या होता है, मीथेन। मीथेन से अपने को हाइड्रोजन निकालना है, तो ये हाइड्रोजन निकालेंगे तो कार्बन तो एटमॉस्फेयर में रिलीज होगा। अब ये रिलीज जो हुआ इसको अगर हम किसी तरीके से कैप्चर कर लें तो ग्रे हाइड्रोजन बनेगा, ठीक है। उस जो हाइड्रोजन निकला कैप्चर के बाद उसको ग्रे हाइड्रोजन कहेंगे। ब्राउन कोल के गैसिफिकेशन से बनाएंगे उसको ब्राउन हाइड्रोजन कहेंगे। ब्लैक कोल से बनाएंगे तो ब्लैक हाइड्रोजन कहेंगे। न्यूक्लियर वाले को पिंक कहेंगे। और जो अंडरग्राउंड जैसे कि आपके, अ, कोल बीडेड मीथेन में अंदर मिलता है हाइड्रोजन, उसको व्हाइट हाइड्रोजन कहेंगे। ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है, ग्रीन, ब्लू, ब्लू और ग्रे, ठीक है, ये तीन इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? ओके। ब्राउन और ब्लैक कोल से मिलता है, इतना ध्यान रखना, और न्यूक्लियर वाला पिंक हो जाता है। क्लियर है? यहाँ तक क्लियर है? अब देखो हाइड्रोजन को एज अ फ्यूल यूज कर सकते हैं, इसको एक बार रीडिंग दे लेना आप, ठीक है, मैं बता देता हूँ क्या है। अब देखो हाइड्रोजन को फ्यूल की तरह हम दो तरीके से यूज कर सकते हैं। या तो हम अपने इंजन के अंदर में हाइड्रोजन को डाल दें, ठीक है, हाइड्रोजन को डाल दें जैसे हम सीएनजी को डालते हैं, जैसे हम पेट्रोल को डालते हैं, एज अ फ्यूल उसको यूज कर लें, पहला मेथड है number one. Number two is that कि उसको हम फ्यूल सेल की तरह यूज करें, कि जैसे बैटरी की तरह, जैसे हम ईवी यूज करते हैं ना हम इलेक्ट्रिक व्हीकल, उस तरीके से हम अपने गाड़ी में बैटरी बना के रखें, ठीक है। उस बैटरी में हम कैथोड होगा, एनोड होगा, इसमें हम हाइड्रोजन को पास करें और हाइड्रोजन को as a fuel cell use करें। तो there are two method to use hydrogen as a fuel. One is completely उसको फ्यूल तरह यूज कर लो, या फिर उसको फ्यूल सेल की तरह यूज कर लो। क्लियर है? अब देखो आगे बढ़ो, ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूल सेल जो मैंने बताया था यहाँ पे फ्यूल सेल वाला, ये यहाँ पे अब देखो क्लियर देखो क्या है। इसमें एक बार इसको रीडिंग दे लेना आप, मैं बताता हूँ क्या है। एक आपका एनोड होता है, एक कैथोड होता है, ठीक है, दो लाइन होती है, एग्जैक्ट याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि इलेक्ट्रोलाइट भरा, भरा हुआ होता है, ठीक है। इसके बाद हम इससे क्या करते हैं, हाइड्रोजन को इन कराते हैं, ठीक है, ऑक्सीजन को इन कराते हैं, हाइड्रोजन आउट हुआ, वाटर आउट हुआ, ठीक है। इस तरीके से what is happening is that you are trying to create a cycle, electrochemical आप एनर्जी प्रोड्यूस करते हो इलेक्ट्रोकेमिकल साइकिल से, ठीक है। इलेक्ट्रॉन फ्लो हो गया तो आपका क्या हुआ बेसिकली यहाँ पे आपका इलेक्ट्रोकेमिकल साइकिल बनता है, ठीक है। इससे जो एनर्जी रिलीज होती है that is what fuels your car. Clear है? इलेक्ट्रोकेमिकल प्रोसेस है। इलेक्ट्रिक एनर्जी से आप, इलेक्ट्रिक एनर्जी से आप मैकेनिकल एनर्जी क्या करते हो, कन्वर्ट करते हो। इलेक्ट्रिक प्रोसेस हुआ यहाँ पे। अब इलेक्ट्रोकेमिकल हुआ, इलेक्ट्रिक भी है केमिकल भी है, इलेक्ट्रिसिटी भी पास कराया और केमिकल भी इसमें दिया, इससे हमने मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट किया। मैकेनिकल मतलब क्या हुआ कि कार चलने लगी। क्लियर है? इसको बस एक ऊपर से पढ़ लेना, कुछ खास देखने की जरूरत नहीं है। अब देखो ये सब कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, काट के इसको खत्म करो, ठीक है।
अब देखो production of green ammonia and green hydrogen, देखो इसको एक बार आप you can give it a read, एक बार रीडिंग दे लो, उतना डीप करने की जरूरत नहीं है। अब देखो इथेनॉल ब्लेंडिंग, यहाँ पे हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है। इथेनॉल क्या होता है? इथेनॉल क्या होता है? इथाइल, इथाइल अल्कोहल को इथेनॉल कहते हैं, ठीक है। C two H five O H formula होता है, याद रखने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, ठीक है। मेरा, मेरा इंजीनियरिंग बैकग्राउंड है तो मुझे मतलब पता है, पता रखने की जरूरत नहीं है, ओके, ठीक है। अब देखो मेज अलाउ किया, ये UPSC का आपका पीवाईक्यू है, this is your PYQ। पूछा था आपसे कि किस किस को यूज़ कर सकते हैं इथेनॉल, अ, मतलब कि, अ, प्रोडक्शन में, ठीक है, तो ये आप बायोफ्यूल में कर सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें, ठीक है। अब बायोफ्यूल क्या होता है? अगर बायोफ्यूल मैं पूछूँगा कि बायोफ्यूल क्या है, biofuel ethanol is a biofuel. Biological sources से जो फ्यूल बना उसको बायोफ्यूल कहेंगे। Ethanol is a biofuel, yes it's a biofuel. अब देखो बायोफ्यूल बनाने का ना जनरेशन दिया गया, ठीक है, तो first generation, first second third fourth, ठीक है, ये जनरेशन याद रखना, ये आपके UPSC PYQ में आया हुआ है, आ भी सकता है, इस इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब देखो इथेनॉल को ब्लेंड कर रहे हैं, ब्लेंडिंग का मतलब क्या है कि जो हम गैसोलीन यूज, गैसोलीन मतलब क्या होता है, बेसिकली आपका पेट्रोल को गैसोलीन कहते हैं, ठीक है, यूएस में इसको गैस कहते हैं, राइट। सो, अ, आपने यूएस की मूवीज में देखा होगा कि ये लोग कहते हैं gas gas gas, gas is over, gas is over, ठीक है, तो पेट्रोल को गैस कहते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ बात क्या है कि हम अपनी गाड़ी में वी, अब हम पेट्रोल यूज़ करते हैं अपन, ठीक है, पेट्रोल की जगह हम क्या करें कि पेट्रोल में we are trying to mix ethanol, blend कर रहे हैं इथेनॉल इसको। 20% हमारा टारगेट है कि सारे पेट्रोल में हम लोग इथेनॉल ब्लेंड कर दें। अभी करंटली एमसीक्यू क्या बनेगा आपका, एक एमसीक्यू यहाँ से बनेगा, करंटली कितना हमने टारगेट अचीव किया है, 10% किया है। टोटल टारगेट कितना है, 20% का है कि 20% आपका इथेनॉल हो और 80% पेट्रोल हो। यहाँ तक क्लियर है। अब इससे और क्वेश्चन क्या बनेगा, एमसीक्यू क्या बनेगा कि भैया इथेनॉल ब्लेंडिंग कर रहे हैं, कुछ तो फायदा होगा। पहला फायदा क्या है, पहला फायदा ये है, पहला फायदा ये है आपका कि ग्रीन हाउस गैस इमिशन कम होगा। क्यों कम होगा? क्योंकि आपका यहाँ से पेट्रोल कम हो गया, पेट्रोल ज़्यादा इमिशन करता है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि एयर क्वालिटी इंप्रूव होगी। कैसे? क्योंकि इथेनॉल जो होगा वो कम हार्मफुल गैस रिलीज करेगा, पोल्यूटेंट रिलीज करेगा as compare to your petrol, ठीक है। दूसरा बेनिफिट। तीसरा बेनिफिट, ये कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, ऑक्टेन नंबर काफ़ी टेक्निकल हो जाता है, ठीक है, नॉकिंग एंटी नॉकिंग से वो होता है रिलेटेड होता है, उतना याद रखने की जरूरत नहीं है, समझो नहीं आप, ठीक है, साइंस बैकग्राउंड नहीं है, कंफ्यूज हो जाओगे, छोड़ दो, ठीक है। अब देखो इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट ये है इसमें एक और चीज़ है कि इससे हमारा जो इंपोर्ट है ना, इंपोर्ट कम हो गया, क्योंकि हम पेट्रोलियम तो इंपोर्ट करते हैं, ठीक है, इंपोर्ट भी कम होगा। अब ये तो घर में प्रोड्यूस हो जाएगा ना इथेनॉल, सारा एग्रीकल्चर का जो प्रोड्यूस होगा उससे हम डाइवर्ट कर लेंगे, शुगर केन वगैरह मोलासेस से बना लेंगे, ठीक है। अब देखो फर्स्ट जनरेशन का मतलब है कि शुगर केन बीटरूट जो हम खा सकते हैं उससे अगर हम बायोफ्यूल बनाएँगे तो उसको फर्स्ट जनरेशन कहेंगे। सेकंड वाला जनरेशन वाला, अब एक स्टेज आगे बढ़े अपन, तो इसमें क्या कह रहा है कि जो चीज़ हम नॉन फूड कर लें, जो क्रॉप का वेस्टेज हो गया, लाइक, लाइक ये नाम देख लो, कुछ खास नहीं है, पूछा हुआ है, ठीक है, अब इसलिए कॉम्प्लिकेटेड नाम देते हैं आपको डराने के लिए, ठीक है। बट नॉन फूड का मतलब ये हुआ कि जो हम खा नहीं सकते, ठीक है, वेस्ट फूड हो गया, ठीक है।
तो उन सबको हम क्या करते हैं, उससे अगर बायोफ्यूल बनाएंगे तो सेकंड जनरेशन कहेंगे। थर्ड मतलब एल्गल बायोमास, एल्गल बायोमास मतलब जो एल्गी वेल्गी है, ठीक है, उससे बनाएंगे तो हम कहेंगे थर्ड जनरेशन। एंड फोर्थ वाला कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म से अगर हम बनाते हैं, ठीक है, फंजाई वंजाई से या फिर हम किसी भी बैक्टीरिया से बनाते हैं, उसको हम फोर्थ जनरेशन कहते हैं। क्लियर है यहाँ तक? अब देखो यहाँ पे और इंपॉर्टेंट क्या है, कॉम्प्रेस्ड बायोगैस ब्लेंडिंग। अब सबसे पहले आपको देख के question as as a UPSC aspirant क्या आना चाहिए कि बायोगैस है, क्यों क्यूरोसिटी आपसे UPSC डिमांड करती है। तो देखो बायोगैस ब्लेंडिंग में बायोगैस क्या है सबसे पहले दिमाग में आना चाहिए। बायोगैस क्या है, गैस तो पता है, बायोगैस क्या है, बायोलॉजिकल गैस। घर में जो गैस यूज करते हैं वो तो आपका एलपीजी होता है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होता है। जो गाड़ी वाड़ी में यूज होता है उसको सीएनजी कहते हैं, कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस होता है। तो ये बायोगैस क्या है और, और ये यहाँ पे सीबीओ क्या है, कंप्रेस्ड बायोगैस क्या है, ठीक है। तो ये सब क्यूरोसिटी आपके दिमाग में आना चाहिए, हर किसी का आंसर होना चाहिए, इससे क्वेश्चंस बनते हैं UPSC में, ठीक है। अब देखो कंप्रेस्ड बायोगैस को जानने से पहले आप जानो कि बायोगैस क्या है। तो बायोगैस बताया इसने क्या है, मीथेन और सीओ टू का मिक्सचर है, ठीक है। अब देखो बायोगैस तो पता लग गया क्या है, मीथेन मतलब C H four plus C O two और कुछ बाकी गैस अदर गैसेस हैं इसमें, ठीक है। मीथेन है। अब कोई भी बायोगैस है तो उसमें मीथेन होगा, कोई भी नेचुरल गैस का मेन कॉन्स्टिट्यूएंट मीथेन होता है, हमेशा याद रखना। पहली बात क्लियर है, ओके। नेचुरल गैस कहाँ से मिलता है, ये फॉरवर्ड बैकवर्ड लिंकेज कर रहे हैं, एक्टिव रिकॉल। नेचुरल गैस कहाँ से मिलता है, नेचुरल गैस मिलता है आपके, आपके सी से मिलता है, राइट। यहाँ से जो नीचे से हम निकालते हैं उसको नेचुरल गैस में बोलते हैं, क्लियर है, ओके। अब ये देखो बायोगैस बनता कैसे है, एनएरोबिक डिकम्पोजिशन ऑफ बायोमास। अब बायोमास क्या हुआ, कोई भी चीज जो एग्रीकल्चर रेसिड्यू, म्यूनिसिपल सॉइल वेस्ट, जो भी हम निकालते हैं, व्हाट वी शिट, ठीक है, जो भी खाना पीना वेस्ट हो जाता है, जिसमें भी बायोलॉजिकल है। बायोलॉजिकल का मतलब क्या है, whatever which has organic matter. Organic matter क्या होता है, जिसके अंदर भी कार्बन है। कार्बन किसके अंदर में होता है, anything which was living at some point of time. अगर कोई प्लांट है, कोई एनिमल है, जो भी कुछ लिविंग कभी था, मर गया, उसके अंदर में कार्बन आपके मेरे अंदर है, मर जाएंगे तो हम लोग वो that will convert into a biomass, ठीक है। उस बायोमास को हम क्या करते हैं, एनएरोबिक डिकम्पोजिशन कराते हैं, ठीक है। एनएरोबिक मतलब क्या हुआ कि without, without the presence of oxygen, ठीक है, कराएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, कोई भी ऑर्गेनिक मैटर है, देख लो मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, कोई भी ऑर्गेनिक मैटर है, ठीक है, इससे ऑक्सीजन के प्रेजेंस में इसको क्या करेंगे, डिकम्पोज करेंगे, हीट करेंगे, तो क्या बन जाएगा, it will convert into your biogas. इससे गैस जो निकलेगी उसको कैप्चर कर लेंगे तो बायोगैस बन जाएगा, ऑर्गेनिक मैटर, ठीक है, हो गया। इसी को बायोमास तो कहते हैं, बायोलॉजिकल मास ऑर्गेनिक मैटर एक ही चीज़ है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है, हो गया यहाँ तक क्लियर। अब देखो ये जो अब बायोगैस जो निकला है इसको क्या करेंगे, कंप्रेस कर देंगे, प्योरीफाई करेंगे, कंप्रेस कर देंगे तो क्या बन जाएगा, कंप्रेस्ड बायोगैस बन जाएगा। जिस तरीके से नेचुरल गैस निकला था उसको हमने कंप्रेस किया था तो क्या बन गया था, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस बन गया। इसको एज अ फ्यूल यूज कर लो, ठीक है, अब इसको भी प्योरीफाई करा, इसको बायोगैस को प्योरीफाई करा, इसको आपने कंप्रेस करा तो कंप्रेस बायोगैस बन गया। अब इसको एज अ फ्यूल यूज़ कर लो। समझ गए प्रॉब्लम, मतलब फंडा क्या चल रहा है। अब इसी को यूज़ करके हमने एक इनिशिएटिव निकाला, उसको आ गया सतत इनिशिएटिव। एमसीक्यू यहाँ से पूछेगा कि सतत इनिशिएटिव दिखा गया है, व्हाट इज इट अबाउट, ठीक है, तो it is about the affordable transportation, मतलब कि ट्रांसपोर्टेशन को हम अफोर्डेबल बनाते हैं। और क्या करना चाहते हैं, we are trying to move toward sustainable. कैसे बनेंगे सस्टेनेबल भैया? तो हम इसमें अगर हम कंप्रेस्ड बायोगैस यूज कर लें तो we are moving toward sustainability. How sustainability का मतलब क्या है? किसी चीज़ को बार बार यूज करो। डेवलपमेंट मतलब इसका सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का मतलब क्या होता है कि ऐसा डेवलपमेंट जो कि आप मतलब कि रिसोर्सेज को बचा कर करो ताकि फ्यूचर जनरेशन के लिए आप बचा सको। तो रिसाइकिल करो, रीयूज करो, रिड्यूस करो, सेम बात है ना। सस्टेनेबल वही बस। अब ये सस्टेनेबल कैसे हुआ? क्योंकि हम इसको रिड्यूस कर रहे हैं, रीयूज कर रहे हैं। रिड्यूस यूज कैसे कर रहे हैं? क्योंकि हम अगर बायोमास जो हमारा वेस्ट था उसी तो बायो उसी से तुमने C N G, A, sorry, biogas बनाया था, उसी बायोगैस को कंप्रेस करके हमने कंप्रेस बायोगैस बनाया है, तो हो तो गया ना सस्टेनेबल, राइट। अब देखो क्यूरोसिटी क्या आनी चाहिए आपके दिमाग में एज ए UPSC एस्पिरेंट कि सीबीजी और सीएनजी में क्या डिफरेंस है, कंप्रेस्ड बायोगैस और कंप्रेस्ड नेचुरल गैस में क्या डिफरेंस है। तो ये बायोगैस से कंप्रेस किया तो सीबीजी बन गया और नेचुरल गैस को कंप्रेस किया तो सीएनजी बन गया। क्लियर है? वीडियो लंबी होगी थोड़ी सी क्योंकि बहुत कॉन्सेप्चुअल चीज़ें इसमें है, ठीक है। साइंस एंड टेक का भी पोर्शन इसमें बहुत सारा है, ठीक है। अब देखो एक चीज़ देख लो यहाँ पे कि प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में ये प्रोजेक्ट हम लोग इसको दे रहे हैं, ठीक है, बायोगैस वाले को। ये सब स्कीम है, इसको हम लोग बायो पीएसएल में दे रहे हैं। एक स्टेटमेंट एमसीक्यू यहाँ से आपका बन जाएगा, ठीक है। अब यहाँ वापस आओ, यहाँ जाओ, तो सीबीजी और सीएनजी में क्या डिफरेंस है? ये बायोगैस को कंप्रेस किया तो सीबीजी बन गया, नेचुरल गैस को किया तो इसमें ये बन गया। दोनों में सिमिलैरिटी क्या है? दोनों में सिमिलैरिटी ये है कि दोनों में मीथेन है, दोनों में मीथेन है, इसीलिए तो अल्टरनेटिवली यूज कर रहे हैं। मीथेन को बर्न करोगे तो आपको क्या मिलेगी? एनर्जी मिलेगी। क्यों? क्योंकि इसमें कार्बन है, carbon is source of energy, ठीक है। कार्बन को ही तो बर्न करते हैं, कोल क्यों बर्न करते हैं? कार्बन होता है उसमें, ठीक है, क्लियर है। इसीलिए उसको बर्न करते हैं। बर्न का मतलब क्या है? उसको ऑक्सीजन के प्रेजेंस में डाला तो सी ओ टू रिलीज होता है, इसलिए हम कोल को बर्न करते हैं, मीथेन को बर्न करते हैं। These are the green house gases. Why green house gas? Because they are releasing C O two in the atmosphere. वो आपको क्या कर रहा है? हीट को कैप्चर कर रहा है, ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ा रहा है, ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। आपको पूरा का पूरा लिंक समझ में आ रहा है, ठीक है। अब देखो इसके लिए इंपॉर्टेंट कुछ खास चीज़ ही ध्यान रखना कि विंड एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, ऑफशोर होता है, एक ऑनशोर होता है। अब एमसीक्यू क्या बनेगा कि आपसे पूछेगा कि ऑफशोर ज़्यादा है कि ऑनशोर ज़्यादा है? ऑनशोर ज़्यादा। ऑनशोर का मतलब कि जो हम अपने यहाँ पे करते हैं, शोर से हट के करते हैं, हमारे लैंड पे करते हैं, और शोर से दूर जाके मतलब समंदर में करेंगे तो उसको ऑफशोर बोलेंगे। ऑफशोर पे काम करना चाह रहे हैं क्योंकि ऑफशोर का पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, पर समंदर का एरिया बहुत ज़्यादा है ना, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या एमसीक्यू बनेगा आपका कि सोलर अभी विंड से ज़्यादा है, सोलर के बाद सेकेंड नंबर पे जो आता है वो विंड आता है, ठीक है, रिन्यूएबल सोर्सेज में। ओके, टाइडल एनर्जी में एक बार इसको गो थ्रू कर लो मैप पे, ठीक है, और कुछ ध्यान नहीं रखना। टाइडल मतलब क्या है, टाइड आएंगी या टाइड ऊपर से नीचे आएगा तो ये जो पोटेंशियल एनर्जी है ये आपके आपके इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। इसे यहाँ से टर्बाइन घुमाएंगे, टर्बाइन घुमाएंगे, टर्बाइन घुमाने के बाद ये आपको क्या करेगा, यहाँ से क्या, ठीक है ना, टर्बाइन घूमेगा, यहाँ से आपके फ्लक्स जनरेट होगा एंड इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाएगी आपकी, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। ये बस मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, प्री के लिए नहीं है। आगे बढ़ते हैं। फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल क्या होता है कि फ्लेक्सिबल फ्यूल व्हीकल है, ऐसा फ्यूल जो फ्लेक्सिबल हो, मतलब कि उसको हम एक से ज़्यादा फ्यूल यूज़ कर सकें, बस इतना ध्यान रखना है। अब और क्या ध्यान रखना है कि देखो ये सब जो मैं काट रहा हूँ इसको काट देना है, ठीक है, ओके। एक चीज़ और ध्यान रखना, एग्जाम में पूछ देगा आपसे, क्या पूछ देगा कि क्या आपसे कंफ्यूज करने के लिए आपसे क्या पूछेगा कि क्या जो फ्लेक्सिबल फ्यूल व्हीकल होता है it is hundred percent pollution free, ठीक है, it is not a green house gas release नहीं करता है, ऐसा कभी नहीं होगा। हमेशा याद रखना कि अगर एग्जाम में कहता है कि कंप्लीटली इसमें ग्रीन हाउस गैस रिलीज नहीं होगा, कंप्लीटली नेट जीरो जीरो है, या बोलेगा कंप्लीटली पोल्यूशन नहीं, ऐसा कभी नहीं हो सकता कि anything that you burn which is not completely क्या कहते हैं नेट जीरो, कभी नहीं है। इवन ईवी यूज़ करते हैं वो भी कंप्लीट नेट जीरो नहीं है, क्योंकि ईवी को बनाने के लिए भी जो प्रोसेस से गुजरते हैं उसको चार्जिंग करोगे तो कहाँ से, बिजली से ही करोगे, और बिजली कहाँ से प्रोड्यूस हो रही है वो भी आपके अभी तो फिलहाल के लिए आपके वहीं से कोल से प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है। अब देखो बी एस थ्री का मतलब क्या है कि जो इंजन है उसके जो पोल्यूशन का लेवल है उसके हिसाब से हम भारत बी एस लेवल बनाते हैं, ठीक है, कि जितना कम पोल्यूशन, ज़्यादा पोल्यूशन रेज करता है तो उसको हम क्या करते हैं, वी डिस्कार्ड इट। तो बी एस थ्री वाला था, ठीक है, ज़्यादा पोल्यूशन रेज करता था, फिर बी एस फोर आया, फिर बी एस सिक्स आ गया, बी एस फाइव को हमने स्किप कर दिया। बी एस सिक्स वाले में बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन होगा, ठीक है, कि जितना पोल्यूटेंट का सबका होगा कि एस ओ एक्स कितना रिलीज करे, पर्टिकुलेट मैटर कितना रिलीज करे, उसके हिसाब से कंपनी को रिस्ट्रिक्शन होते हैं कि ये इंजन आपको बनाना है, अगर इसको कंप्लायंस को फॉलो नहीं करोगे तो इंजन को हम चलने नहीं देंगे। क्लियर है। इंजन बनाने का बी एस छः इतना ध्यान रखना है। थ्री फोर के बाद सिक्स आ गया, अभी सिक्स चल रहा है, ठीक है, और फाइव भी आया ही नहीं था, ठीक है, नॉट इंपॉर्टेंट। अब देखो इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, नेचुरल गैस बताया मैंने, कंप्रेस कर दोगे सीएनजी बन जाएगा। एग्जाम में पूछेगा आपसे क्या natural gas complete net zero है, बिल्कुल नहीं है। क्या कंप्लीटली क्लीन है? Yes, it is completely clean. Natural gas is the only thing which is completely clean in terms of pollutant, only in terms of pollutant, in terms of pollution only, क्योंकि पोल्यूशन इससे कुछ खास रिलीज नहीं होता है। It is a green house gas, of course it's a green house gas, that is why it is, it is not net zero, ठीक है, क्लियर है, okay. Dimethyl ether not important, हाँ सिन गैस इज इंपॉर्टेंट, एक बार डाईमिथाइल ईथर देख लेना एक बार, ठीक है, स्किप कर सकते हो बट देख लेना एक बार, बाकी कुछ खास नहीं। हाँ ये सब नहीं देखना, नॉन टॉक्सिक फ्लेमेबल प्रॉपर्टीज याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। देखो क्योंकि अंडर रिसर्च है अभी भी, ठीक है, इसलिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सिन गैस क्या है, ये एक एवरग्रीन टॉपिक है, ध्यान रखना सिन गैस क्या होता है, ठीक है, स्टैटिक पार्ट है। सिन गैस मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन से बनता है, ठीक है, ओके, सब बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, स्किप करके आगे बढ़ो, स्किप स्किप स्किप। बताओ यही सबको याद रखने की जरूरत है हमें, क्या याद रखने की जरूरत है? What do we need to remember these things, these are trivial terms, right? Skip and आगे बढ़ो, स्मार्ट बनो यार, ठीक है, हटाओ हटाओ सब हटाओ, skip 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 skip, ठीक है। एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स, ठीक है, एग्जाम में याद रखना कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम देता है, ये रिपोर्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। अब जो प्रोग्रेस हुआ इंपॉर्टेंट हुआ, बस ना याद रखना, बाकी डिटेल याद रखने की जरूरत नहीं है। एनर्जी ट्रांजिशन कर रहे हैं, ट्रांजिशन किस चीज़ का होता है, कोल से रिन्यूएबल पे जा रहे हैं, थर्मल से रिन्यूएबल पे जा रहे हैं, ठीक है। कोल क्यों? कोल ग्रीन हाउस गैस इमिट करता है, ग्लोबल वार्मिंग करता है, ठीक है। अब देखो सस्टेनेबल एग्रीकल्चर आपके एग्रीकल्चर का टॉपिक है, एग्रीकल्चर के कोर्स में कवर होगा, बट ठीक है, फिर मैं ऊपर बताता हूँ वो क्या है। ऑर्गेनिक फार्मिंग और नेचुरल फार्मिंग में डिफरेंस क्या है। नेचुरल फार्मिंग और जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग इसी का पार्ट है, ठीक है, जो कि आप यहाँ नीचे आके पढ़ोगे अगले पेज में। तो उनमें डिफरेंस क्या है कि ऑर्गेनिक में थोड़ा बहुत हम लोग यूज़ कर लेते हैं फर्टिलाइजर वगैरह, ठीक है, नेचुरल फर्टिलाइजर यूज़ करते हैं बट यूज़ कर लेते हैं, ठीक है। इसमें एक्सटर्नली कुछ ऐड करते ही नहीं है हम लोग, जो नेचर के अंदर मिलता है उसी को यूज़, जो फार्म में पड़ा हुआ चीज़ है उसी को यूज़ कर लेंगे। जैसे कि हम वहाँ पे जो पड़ा हुआ आपका वर्मी कंपोस्ट है, फंजाई है, ठीक है, उन सबको यूज़ कर लेंगे हम लोग, खाने को सड़ा के यूज़ कर लेंगे, ठीक है, ये हो गया। भारत ऑर्गेनिक याद रखना कि क्या हुआ है, इट इज़ ऑर्गेनिक, हमारे ऑर्गेनिक फूड का एक भारत ऑर्गेनिक एक यहाँ पे लॉन्च हुआ है। किसने लॉन्च किया? एनसीओएल। अब एग्जाम में पूछ देगा आपसे statutory body है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं, लिमिटेड है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, ठीक है, but it's registered under state cooperative societies act, ठीक है। प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है नहीं है, बट कोऑपरेटिव सोसाइटी के अंदर में ये सोसाइटी है, ठीक है। जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग में ये याद रखना कि बीज अमृत, जीव अमृत और आपके मल्चिंग एंड वाप अमृत, एक बार इसको पढ़ लेना, कुछ खास बात नहीं। बीज में अमृत मतलब बीज को प्योरीफाई वगैरह करेंगे। अभी देखो इसका कुछ खास कॉन्क्रीट हमें पता नहीं चल पाया है साइंस एंड टेक के हिसाब से रिसर्च में कि ये सच में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है नहीं, बट ठीक है, नेचुरल है तो इफेक्टिव है। इसकी यील्ड उतनी ज़्यादा नहीं होती है, बट कुछ लोग कह रहे हैं कि यील्ड अभी रिसर्च चल रहा है इसके ऊपर, ठीक है। अब इस पर अब एग्रो फॉरेस्ट्री क्या होता है, agriculture plus forestry, right, agriculture plus forestry, right. अब देखो क्या करना है इसमें कि एक लैंड के ऊपर हम लोग क्या कर रहे हैं, एक लैंड के ऊपर हम एग्रीकल्चर भी कर रहे हैं and we are doing forestry also, ठीक है। फॉरेस्ट्री का मतलब क्या हुआ कि हम ट्रीज लगा रहे हैं, ठीक है, एंड एग्रीकल्चर का मतलब है कि हम क्रॉप्स लगा रहे हैं, ठीक है। क्रॉप में वीट लगाया, पैडी लगाया, व्हाट एवर, ठीक है। फॉरेस्ट्री में हमने जैसे मान लो कि टीक का, मैंगो का, साल का, ठीक है, लगा दिया हमने, पेड़ लगा दिया, राइट। अब एग्रीकल्चर फॉरेस्ट्री साथ में कर रहे हैं हम लोग। बाकी ये टेक्निकल डिटेल्स नहीं याद रखना कि नाम क्या है, एग्री सिविकल्चर, नाबार्ड के एग्जाम देने नहीं जा रहे हैं हम लोग, ठीक है, ये हो गया। अब देखो एग्रीकल्चर के साथ चैलेंजेस क्या क्या है एग्रो फॉरेस्ट्री के साथ, इसका पॉजिटिव क्या होगा पहले मेरे को बताओ। पॉजिटिव ये होगा कि सस्टेनेबल प्रैक्टिस है, ठीक है, पहला पॉजिटिव। सेकंड पॉजिटिव इसकी यील्ड ज़्यादा होगी क्योंकि हम एक ही लैंड से मल्टीपल प्रोडक्टिविटी कर रहे हैं। It is an example of what integrated farming system, कि हमने फार्मिंग को इंटीग्रेट कर दिया विद अदर एलाइड एक्टिविटीज, ठीक है, ये हो गया। देन देयर इज अनदर, इससे एक और टर्म जुड़ा हुआ है, उसको कहते हैं मिक्स्ड फार्मिंग, ठीक है। इसमें क्या करते हैं ना हम लोग मिक्स्ड फार्मिंग में इससे एक स्टेप आगे चले जाते हैं एंड व्हाट वी डू कि सेम पीस ऑफ लैंड में हम एलाइड एक्टिविटी भी करते हैं, मतलब डेयरी कर लिया, पोल्ट्री कर लिया, तो मिक्स्ड फार्मिंग कहते हैं। फार्मिंग के अलावा we doing allied activity, clear है, ओके। बाकी चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। चैलेंजेस एक बार देख लो क्या है, ठीक है, ऊपर ऊपर से एक बार just give a reading, nothing else, ठीक है, जस्ट एक रीड दे लो, ठीक है, जस्ट अ रीडिंग।
ओके, मूविंग अहेड, आगे बढ़ते हैं। D S R, this is important topic, इसको पढ़ेंगे। इलेक्ट्रॉनिक सॉइल कोई खास चीज़ नहीं। हाइड्रोपोनिक इंपॉर्टेंट है, देख लो। हाइड्रोपोनिक मतलब क्या होता है कि सॉइल फ्री प्लांट कल्टीवेशन, ठीक है। हमें प्लांट के लिए सॉइल चाहिए होता है, ठीक है। हम ENVIRONMENT में आगे पढ़ेंगे, मैं पढ़ाऊंगा आपको जब मैं इकोलॉजी पढ़ाऊंगा आपको, ठीक है। एग्रीकल्चर का कोर्स कवर कर रहा हूँ मैं, उसमें भी पढ़ा दूंगा आपको, ठीक है। सॉइल के बारे में जब पढ़ेंगे तो मैं बताऊंगा आपको सॉइल का काम क्या होता है, प्लांट को न्यूट्रिएंट देना, ठीक है, प्लांट को सपोर्ट देना, ठीक है, आपको प्लांट को क्या करना, वाटर देना, राइट, ये सब सॉइल का काम होता है। अगर ये सॉइल को हम रिप्लेस कर दें और ये सारा काम अगर पानी कर दे तो उसको हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं। पानी में ही हम न्यूट्रिएंट डिसॉल्व कर देंगे, केमिकल डाल देंगे, पानी से ही सपोर्ट दे देंगे, ठीक है। तो दैट्स वाई इसको हाइड्रोपोनिक्स, हाइड्रोपोनिक्स मतलब क्या है कि सॉइल को रिप्लेस कर दिया, सॉइललेस फार्मिंग है, सॉइल फ्री प्लांट कल्टीवेशन है। सॉइल की जगह हम केमिकल इंड्यूस पानी को यूज़ करते हैं। क्लियर है, बस इतना याद रखना। मियावाकी मेथड पीवाईक्यू में आ चुका है, दोबारा UPSC इस टर्म को नहीं पूछती है, ठीक है। अच्छा ठीक है, फिर भी एक बार देख लो आत्मिक शांति के लिए। महर्षि प्रोग्राम इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस, बस देखना कि इतना देखना है कि किस चीज़ के लिए है, तो ये मिलेट के लिए है। Maharshi programme is related to millet, बस इतना, और कुछ डिटेल याद रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। एक और ज़्यादा अगर लगे तो देखो, क्योंकि देखो इसको करने वाली बॉडी कोई बहुत बड़ी बॉडी नहीं है, ठीक है, तो सारी इतनी टेक्निकल इतनी माइन्यूट बॉडीज हम याद रख सकते नहीं है, नॉट पॉसिबल, तो इस पर ध्यान लगाना भी नहीं है, ठीक है। जो कर सकते हैं उसको करना है, ठीक है, जो हमारे हाथ में है, डूएबल है, उसको करना है। अनसर्टेनिटी के पीछे नहीं भागना है, रैंडमनेस के पीछे नहीं भागना है। Don't get mad about that, please please, okay. Global biofuel alliance, ठीक है, ये एक बार देख लेना बस, ठीक है। अब ये मेंबर कंट्रीज याद रखना बताओ, ये सब डोंट बॉदर प्लीज़ प्लीज़, ठीक है। पॉसिबल है क्या इतना रखना यार, नहीं पॉसिबल है, प्लीज़ स्किप करो, आगे बढ़ो। बस ध्यान रखना कि ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस किसने किया है, इंडिया ने लॉन्च किया है, कब लॉन्च किया है, जी ट्वेंटी में लॉन्च किया है, बस इतना याद रखना है और कुछ नहीं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, नॉट इंपॉर्टेंट, काटो, आगे बढ़ो, not important, not important, not important, not important. Mains के लिए इन्वायरमेंटल कॉस्ट ऑफ वॉर, वॉर होगा तो ENVIRONMENT पे इफेक्ट पड़ता है, ठीक है, बस इतना है, ठीक है। मेंस के लिए एक पर्सपेक्टिव डेवलप हो जाएगा और कुछ नहीं। केन बेतवा लिंक कंटेम्प्रेरी टॉपिक है, ऑलमोस्ट पिछले साल भी न्यूज़ में था। केन से बेटवा में हम लिंक करना चाह रहे हैं, ठीक है, ठीक है। केन रिवर बेटवा लिंक, केन दोनों के दोनों क्या है, यमुना के ट्रिब्यूटरी, पहली चीज़, पहला एमसीक्यू यहाँ से बनेगा आपका, ठीक है, कि दोनों यमुना के ट्रिब्यूटरी है, एक एमसीक्यू यहाँ से बन जाएगा। दूसरा बन जाएगा कि पानी की बेटवा से केन डाल रहे हैं, केन से बेटवा डाल रहे हैं, केन से बेटवा डाल, नाम में भी दिख रहा है, पहले केन है फिर बेटवा है, तो केन वाटर सरप्लस है, बेटवा में पानी कम है, तो केन से पानी बेटवा में लिंक कर देंगे, ठीक है। बट इसके नेगेटिव रिपरकशंस है कि बीच में जो पन्ना टाइगर रिजर्व होता है वो यहाँ पे फ्लडेड हो जाएगा, ठीक है, तो एक चीज़ ये ध्यान रखना, ठीक है। साउथ से नॉर्थ जाते हैं, ऐसे नीचे से ऊपर जाएंगे, पहले, पहले केन पड़ेगा फिर आपका बेटवा पड़ेगा, ठीक है। केन मध्य प्रदेश में है and Betwa is in UP, Uttar Pradesh, ठीक है। सैंड माइनिंग कॉन्टेम्प्रेरी टॉपिक पता है कि सैंड को माइनिंग करते हैं, उसके नेगेटिव इंपैक्ट्स होते हैं, ठीक है। वो नेगेटिव इंपैक्ट्स क्या, पहला कोस्टल इरोजन हो जाएगा सैंड निकालोगे तो, उसका जो वाटर लाइन है, जो उसका कोस्ट है रिवर का, वो इरोजन होगा उसमें निकालोगे तो, ठीक है।
वाटर फ्लो के पैटर्न को चेंज होगा ऑब्वियसली, ठीक है, वहाँ पे कैविटी क्रिएट हो जाएगी। Lowering of the water table कम हो जाएगा, पानी निका, निकालोगे तुम अगर सैंड निकाल दोगे तो वाटर टेबल कम हो जाता है, ठीक है। टेक्निकलिटी में जाने की जरूरत नहीं है, पर ग्राउंड वाटर का पोल्यूशन भी हो जाता है इससे, ठीक है। ऊपर पर देखो ज्योग्राफी का टॉपिक है बेसिकली ये, हो गया यहाँ तक, करना नहीं। एनजीटी जो है वो स्टैटिक का पार्ट है। मैं अपने वीडियो में जब मैं आपको एक्ट्स एंड बॉडीज पढ़ाऊंगा, ठीक है, थर्टी फोर्टी मिनट का वीडियो होगा, जितने भी एक्ट जितनी भी बॉडीज सब कुछ कवर कर दूंगा मैं इसमें, ठीक है। I will release it within, uh, ten days, सारे के सारे वीडियोस कर दूंगा, ठीक है। एनजीटी देख लेना, एमसीक्यू बन सकता है इससे, एक बार पीवाईक्यू में आया हुआ भी है, ठीक है। ये हो गया, इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, ये हो गया। अब देखो पेरोवोक्साइड क्या है, बस ध्यान रखना कि नेचुरली ओकरिंग मिनरल है, सोलर पैनल में यूज होता है, बस, और कुछ नहीं ध्यान रखना, ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ दो। हम्म, अब देखो, अ, ये स्वाति जी को, अ, कुछ अवार्ड मिल गया, ठीक है, तो ये एसएससी और जनरल अवेयरनेस का एग्जाम थोड़ी ना है यार कि सब याद रखेंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्या रखना है, देखो यहाँ ध्यान रखो, निकोबार का हम कर रहे हैं, इसकी मैपिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जब मैपिंग कवर करना तो इसको कवर कर लेना ज़रूर से, ठीक है। ग्रेट निकोबार क्या है, ठीक है, अ, उसका क्या क्या उसमें गलतियाँ बे है, नेशनल पार्क है, ये सब ध्यान रखना है, ठीक है। पूरा का पूरा निकोबार की मैपिंग कर लेनी है आपको, ठीक है। अ, यहाँ तक क्लियर है। अब देखो national board of wild life, यहाँ से हम लोग एक्टिव रिकॉल करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ये हमने कहाँ पढ़ा था, ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत इसको बनाया गया था, ठीक है। इसके हेड कौन है, इसके हेड प्राइम मिनिस्टर है। It is only environmental body जिसके हेड प्राइम मिनिस्टर है। इसका काम क्या है, तो national park, wild life sanctuaries, जो भी प्रोटेक्टेड एरियाज है उनकी बाउंड्रीज को अल्टर करना होता है, तो कौन काम करता है, डी नोटिफाई नोटिफाई करने का काम एन बी डब्ल्यू एल करता है, ठीक है। मुल्लाई, मुल्ला पेरियार डैम ध्यान रखना कहाँ पे है, केरला में, पेरियार टाइगर रिजर्व में, बस इतना याद रखना। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एमसीक्यू बनेगा। आपसे पूछ देंगे कि यूनाइटेड नेशन की एजेंसी है नहीं, जी ट्वेंटी की है नहीं, जी सेवन की है नहीं, तो किसकी है, ओ ई सी डी की है, बस ध्यान रखना है इतना, ठीक है, और कुछ नहीं। वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक रिलीज करता है, ये एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, इसको बस एक बार ध्यान रख लेना, ठीक है, बस, और बाकी ये सब कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ ये देखो, ये यू पी, पी वाई क्यू में आपका आया हुआ था, ठीक है, तो इतने माइन्यूट डिटेल्स आप याद नहीं रख सकते, ठीक है, किसी को याद होगा किसी को नहीं होगा, मो-, मेजरली लोग को नहीं याद होगा, ठीक है। अब आ गया है तो लोग इसको पढ़ने बैठ जाएंगे, इसने भी यहाँ पे लिख दिया है, बट पहले थोड़ी पता था कि ये आ जाएगा, ठीक है, तो मेजर चीज़ों को पढ़ेंगे। International renewable energy agency IRENA, ठीक है। अब पूछेगा आपसे कि ये क्या यूएन का है, नहीं, क्या जी सेवन का है, नहीं, क्या ओ ई सी डी का है, नहीं, किसी का नहीं है, तो किसका है, नॉर्मल इंटरगवर्नमेंटल है, मतलब कि सारी कंट्रीज आई इंडिपेंडेंटली बनाया। So it is what, it is independent, sorry let me write it अच्छे से, ठीक है, इंडिपेंडेंट है, ठीक है, ये क्या है, इंडिपेंडेंट है, ठीक है, ओके। अब देखो ये एक एनर्जी रिपोर्ट रिलीज करता है, वर्ल्ड एनर्जी ट्रांजिशन रिपोर्ट। जितनी भी रिन्यूएबल एनर्जी की रिपोर्ट होगी वही रिलीज करेगा, ट्रिक याद रखना, ठीक है, क्योंकि रिन्यूएबल एनर्जी की एक इकलौती बॉडी है दुनिया में आईरेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, F A O United Nation की स्पेशलाइज बॉडी है, एक एमसीक्यू आपका यहाँ से बन जाएगा, ठीक है। बाकी चीज़ ध्यान रखना, बाकी चीज़ों का ध्यान नहीं रखना है आपको, ठीक है। State of food agriculture report है, एक बार देख लेना बस इसको, ठीक है, और कुछ नहीं, ठीक है।
बस यहाँ से आके हम लोग ख़त्म करते हैं इसको। नाउ डिजास्टर मैनेजमेंट देखो, डिजास्टर मैनेजमेंट अब मैं बताऊँ एक चीज़ तो ध्यान रखना। देखो अब मैं इसको कवर नहीं कर रहा हूँ, क्यों, रीज़न देखो। डिजास्टर मैनेजमेंट जो आपका ये टॉपिक हुआ, एक सेकेंड ना, इंडेक्स कहाँ गया, या अब देखो हमने ये कवर कर लिया, ये कवर कर लिया, ये कवर कर लिया, मिसलेनियस ये सब कवर कर लिया, ठीक है, ये सब तो कवर कर लिया हमने, ठीक है, ये इंस्टीट्यूशन सब कर लिया कवर। नाउ डिजास्टर मैनेजमेंट क्यों नहीं कर रहे हैं, क्योंकि it is not a part of environment, ठीक है। इसको बस एक बार just give it a reading, मैं इसमें टॉपिक बता देता हूँ क्या पढ़ना है आपको, ठीक है। ये बेसिकली मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, जी एल ओ पी पढ़ लेना, ठीक है, ग्लेशियर लेक, ठीक है। उसके बाद आप अर्थक्वेक स्टॉर्म एक बार सिर्फ रीडिंग करना, ठीक है। लैंडस्लाइड होता है, ठीक है, इसमें प्री में क्वेश्चन नहीं आएंगे, मेंस में क्वेश्चन आते हैं। हीट वेव सब मेंस का क्वेश्चन है, डिजास्टर मैनेजमेंट का, जी एस थ्री का टॉपिक है, ठीक है। सिर्फ इन्होंने फालतू में यहाँ पे दे रखा है, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है। ऑयल, ऑयल स्पिल में ध्यान रखना कि ऑयल जैपर टेक्नोलॉजी आई थी, ऑयल जैपर आई थी, मैं कवर कराऊंगा इसको। ऑयल जैपर मतलब बायो रेमेडिएशन से क्या करता है, ऑयल को कैच करता है, ठीक है, बस और कुछ नहीं करना है, ठीक है। सब मेंस का टॉपिक है, ठीक है, these are topics for mains, mains G S three, ठीक है, यहाँ तक हो गया। ज्योग्राफी का टॉपिक है, इसमें इंपॉर्टेंट क्या बता देता हूँ मैं, क्या है, अल्नीनो। देखो ज्योग्राफी जिसने पढ़ा होगा उसको पता ही है, ठीक है। इंडियन ओशन डाइपोल कर लेना, ये देखो एक नया कुछ आया है ये, ठीक है, पैसिफिक डिकेडल ऑसिलेशन, ठीक है, देख लेना इसको। अभी देखो ये सब, ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है सब, ठीक है। अब जिसको स्टेटिक पढ़ना है उसके लिए तो ऑब्वियसली कवर करा होगा उसने। एटलांटिफिकेशन एक टर्म आया, इसको देख लेना एक बार, ठीक है, ये एक बार देख लेना। ऑरोरा पता है, स्टैटिक का टॉपिक है, सबको पता होता है, देख लेना एक बार, ठीक है। बाकी चीज़ें इंपॉर्टेंट एक बार रीडिंग देना, पढ़ने की जरूरत नहीं, दिमाग नहीं लगाना। But if you ask me, आप इसको स्किप कर सकते हो, यू कैन स्किप इट, ठीक है। अगर मेरे से पर्सनली पूछोगे तो यू कैन स्किप इट, अगर मैं हूँगा तो I just give it a reading, और कुछ दो चार लाइन मिला तो मिला, नहीं तो मैं छोड़ के चला जाऊंगा इसको, ठीक है। So we have to utilize our time very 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 carefully, and by this I have ended the PT का ENVIRONMENT। इसके अलावा मैं पीटी के कोर्सेज लॉन्च कर रहा हूँ, ठीक है, free of cost, it's on YouTube, and वो दस मॉड्यूल्स दूंगा मैं इसके, इकोलॉजी से लेके सारे मॉड्यूल्स मैं आपको यहाँ पे इकोलॉजी, बायोडाइवर्सिटी, पोल्यूशन कवर करूंगा, इससे दो तीन क्वेश्चन आते हैं, ENVIRONMENT पे कंजर्वेशन कवर करूंगा, एक्ट पॉलिसी करूंगा, इसमें जो बॉडीज हैं बॉडीज कवर करूंगा, स्पीशी कवर करूंगा, रामसर साइट करूंगा, बायोस्फीयर रिजर्व करूंगा, नेशनल पार्क लास्ट में देखेंगे क्योंकि इसका रिटर्न, रिटर्न इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा कम है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लगेगा आपका, ठीक है। So this is how will cover it. उसके अलावा पीटी आपकी ओवर हो चुकी है पूरी तरीके से, मैंने सारा कुछ कवर कर दिया है पीटी में, ठीक है। हमने देखो एक बार रिकॉल कर लेते हैं कहाँ से स्टार्ट किया था और कहाँ पहुंचे। हमने सी क्लाइमेट चेंज से स्टार्ट करा, ओजोन वगैरह देखा, ठीक है। फिर हमने, अ, क्लाइमेट मिटिगेशन देखा, एडेप्टेशन किस तरीके से करा हमने। फिर पोल्यूशन का हमने देखा, यार पोल्यूशन सी ए सी पी देखा, जी आर ए पी देखा, ठीक है। फिर हमने क्या क्लाउड सीडिंग देख लिया था, वाटर पोल्यूशन देखा हमने, वाटर ट्रेडिंग देखा, ठीक है। प्लास्टिक पे देखा हमने, अ, ये देखा था हमने, एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी देखी थी हमने। बायोडाइवर्सिटी पे हम लोग आए, इसमें देखा हमने कि G D B F F fund किसका है, ठीक है। कुनमिंग मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल देखा, ग्लोबल ENVIRONMENT फैसिलिटी देखा हमने कि वर्ल्ड बैंक का, यू एन डी पी का है, ठीक है।
ये protection of plant varieties farmers देखा कि ये लोग प्लांट की जेनेटिक मटेरियल मतलब कि सीड को प्रिजर्व करते हैं। फिर ये I T G P R F के अंदर में सीड ट्रीटी भी इसको बोलते हैं, ठीक है। ये सब देख लिया था हमने। वाइल्ड लाइफ में हम लोग आए, ये अमेंडमेंट एक्ट देखा, इंपॉर्टेंट है, लिबरलाइज करिए गवर्नमेंट, ठीक है। प्रोटेक्शन एक्ट में देखा हमने कि शेड्यूल जो है पहले छः से घट के चार हो चुके हैं, ठीक है। प्रोजेक्ट चीता एलिफेंट देख लिया था, टाइगर कंजर्वेशन देखा कि इसको करती कौन बॉडी है, एनटीसीए करती है। एनटीसीए को बनाया किसमें हमने, वर्ल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में बनाया था हमने, ठीक है। ये सब एक्टिव रिकॉल की टेक्निक है, ये इसको यूज़ कर सकते हो आप बहुत बहुत अच्छे तरीके से इंडेक्स को, ठीक है। एक्टिव रिकॉल करना सिखा रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। और देखो राइनो इंपॉर्टेंट नहीं था हमारे लिए। ड्रग देखा हमने, वल्चर का क्या ड्रग था, इसमें क्या देखा था, डाइक्लोफेनिक देखा था हमने, ठीक है। डाइक्लोफेनिक ऑलरेडी बैन हो चुका है। एसिक्लोफेनिक, नाइमोसोलाइड, एनएसएआईडी होता है, ठीक है। Non steroidal anti inflammatory drugs होते हैं, किडनी डैमेज कर देता है वल्चर का। वल्चर एक आपकी इंडिकेटर स्पीशी है, ठीक है। इनवेजिव एलियन स्पीशी देख लिया था हमने, ठीक है। और इस तरीके से हम आगे बढ़ते फन, फंजाई को फंगा कर दिया इन्होंने। इको सेंसिटिव जोन देखा हमने, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत बनाया गया था इसको, ठीक है। आ, इस तरीके से हमने चीज़ों को देखा, ठीक है। Now I am ending this video, it's already long and I hope that you will like it and I tried my best to simplify it as much as I could, ठीक है। इससे ज़्यादा सिंप्लीफाई नहीं किया जा सकता है, थोड़ा रिस्क लिया है मैंने, आपको भी लेना पड़ेगा, रिस्क का ही गेम है, okay. So I wish you all the best and uh, I'll see you in the next video. Till then, keep learning, keep hustling, bye bye, and uh, I wish you all the success in the exam. Okay, bye bye.